इस वीडियो में हम सामान्य हिंदी का संपूर्ण पाठ्यक्रम खत्म कराने वाला हूँ। हर चैप्टर के साथ आपके महत्वपूर्ण प्रश्न भी मिलने वाला है, जिसे आप टेस्ट के भांति ले सकते हैं। वहीं से डायरेक्ट प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपको जो सामान्य हिंदी है उसका पाठ्यक्रम मेंशन है। सभी सिलेबस आपको टेंथ पर आधारित है। इसमें आपको क्या क्या पढ़ना है चलिए मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि आपको ध्वनि, ध्वनि में आपको स्वर और व्यंजन पढ़ना है, जो कि फर्स्ट ही चैप्टर में वर्णमाला में आपको देखने को मिलेगा। फिर आपको शब्द के प्रकार पढ़ना है, शब्द पढ़ना है, ठीक। फिर आप देखिएगा संज्ञा, लिंग, वचन, कारक, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया विशेषण, क्रिया, ये सभी चैप्टर मैं आपको बहुत ही आसानी ट्रिकली बता दूंगा, जिससे आप बाद में कभी भी आपको प्रॉब्लम नहीं होने वाला है, ठीक। यहाँ पर उसके बाद आप देखिएगा क्या दिया है, अवयव दिया हुआ है, निपात दिया है, वाक्य रचना, शब्द रचना के आप देख सकते हैं। शब्द भेद में आप देखिए तत्सम, तद्भव, देशद, विदेशद, रूढ़, यौगिक, योगरूढ़ शब्द, उपसर्ग, प्रत्यय, ये सभी प्रश्न आपके डायरेक्ट एग्जाम में बनते हैं, ठीक है। फिर यहाँ पर आप अर्थ में देख लीजिए पर्यायवाची शब्द क्या होता है, विलोम शब्द क्या होता है, महत्वपूर्ण विलोम और पर्यायवाची शब्द देख लीजिएगा, मुहावरा, लोकोक्तियाँ, ये अर्थ में आपको पढ़ना है। और फिर देखिएगा महत्वपूर्ण चैप्टर जहाँ से पक्का क्वेश्चन आपके आता ही है हर बार, समास, समास के कार्य और भेद देख लीजिएगा, और लास्ट में आपको संधि मिलेगा, ठीक। मैक्सिमम से मैक्सिमम कोशिश करेंगे हम सभी चैप्टर आपको इस वीडियो में खत्म करने के लिए। कुछ इक्का दुक्का चैप्टर बच जा रहा है तो उसे टेस्ट के भांति भी मैं आपको खत्म कर दूंगा, क्योंकि ये आपको सभी खत्म आप वीडियो देख लीजिएगा जो भी मैं आपको बना रहा हूँ। उसके बाद आपको एक टेस्ट भी आएगा जिसमें ढाई सौ से तीन सौ प्रश्न होगा सामान्य हिंदी का, और आप सभी लोग जानते हैं कि सामान्य हिंदी से दस महत्वपूर्ण प्रश्न बनते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं पहले चैप्टर के साथ।
वर्णमाला। सबसे पहले हम देखेंगे कि वर्ण किसे कहते हैं। वर्ण किसे कहते हैं तो हिंदी भाषा की सबसे छोटी इकाई ध्वनि होती है। इसी ध्वनि को ही हम लोग क्या कहते हैं, वर्ण कहते हैं, ठीक है। और वर्ण को ही व्यवस्थित करने के जो समूह बनता है उसे वर्णमाला कहते हैं, या वर्ण को एक तरीका से सजा दिया जाए तो वो वर्णमाला बन जाता है, ठीक। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि ध्वनि आपको जो होती है भाषा की सबसे छोटी इकाई ध्वनि होती है, और ध्वनि को ही हम लोग क्या बोलते हैं, वर्ण बोलते हैं। आगे चलते हैं, यहाँ पर देखिए हिंदी में उच्चारण के आधार पर 45 वर्ण होते हैं। यहाँ देखिए 45 है, इनमें से आप देखिएगा 10 स्वर होते हैं और 35 व्यंजन होते हैं। तो कभी भी आपको देगा तो ध्यान से देखना होगा कि हिंदी में उच्चारण के आधार पर 45 होते हैं, जिसमें 10 स्वर होते हैं और 35 व्यंजन होते हैं। जबकि लेखन के आधार पर देखिएगा, मीन्स लिखावट के आधार पर तो बावन वर्ण होते हैं, जिसमें से 13 स्वर होते हैं और 35 व्यंजन होते हैं, तथा यहाँ पर देखिएगा 4 संयुक्त व्यंजन होते हैं। तो ये ध्यान में रखिएगा, 4 संयुक्त व्यंजन भी आ जाता है और 35 यहाँ पर व्यंजन आ जाते हैं, और स्वर जो हो जाते हैं इसमें से देखिएगा 13 हो जाते हैं, ठीक। देखिए वर्णमाला दो भागों में डिवाइड किया जाता है, इसकी बांटा जाता है वर्णमाला को। एक होता है स्वर और एक होता है व्यंजन, एक होता है स्वर वर्ण, एक होता है व्यंजन वर्ण, ठीक। ये वर्णमाला को दो भागों में बांटा जाता है। अब स्वर किसे कहते हैं, बहुत इंटरेस्टिंग है, देखते रहिएगा, सभी बेसिक से मैं आपको बता रहा हूँ।
जिन वर्ण को स्वतंत्र रूप से बोला जा सके उसे स्वर कहते हैं। जिन वर्ण का उच्चारण स्वतंत्र रूप से कीजिएगा, मीन्स कि किसी और आपको जो है वर्ण की सहायता नहीं लेना पड़े, उसे हम लोग स्वर वर्ण बोलते हैं। ठीक, परंपरागत रूप से स्वरों की संख्या तेरह मानी जाती है, लेकिन उच्चारण की दृष्टि से ये दस ही स्वर है। उच्चारण की दृष्टि से दस ही स्वर है, लेकिन ऐसे परंपरागत रूप से इसकी संख्या तेरह मानी जाती है। ठीक, उच्चारण के आधार पर स्वर, जो उच्चारण के आधार पर स्वर की संख्या है यहाँ पर देख सकते हैं, अ आ इ यू बड़ी यू छोटी यू, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये बड़ा हुआ, ये छोटा हुआ, ये बड़ी ई हुआ, ये छोटा ई हुआ, ए ऐ ओ औ, ये जो होता है उच्चारण के आधार पर स्वर की संख्या है। यहीं आप देखिएगा लेखन के आधार पर, तो लेखन के आधार पर अ और अंग यहाँ पर दो ये आपको बढ़ जाता है, यहाँ पर देख सकते हैं। तो लेखन के आधार पर और री भी यहाँ पर आ जाता है, तो लेखन के आधार पर ये हो गया आपको स्वर की संख्या। ठीक, तो इसको ध्यान में देखकर आपको चलना है, क्योंकि पूछ सकता है कुछ भी डिफ्रेंशिएट कर कर उसमें भिन्नता दिखाकर, तो आपको हैरान नहीं होना है, आराम से क्वेश्चन लगा लेना है। ठीक, अब देखिए स्वर जो होते हैं, स्वर के भी मुख्यतः दो भेद होते हैं। स्वर के भी क्या होते हैं, मुख्यतः दो भेद होते हैं, एक ह्रस्व स्वर होते हैं, एक दीर्घ स्वर होते हैं। बहुत ही आसान है याद करना। ह्रस्व स्वर किसे कहते हैं, तो यहाँ पर देखिए जिन स्वरों के उच्चारण में कम से कम समय लगता है उन्हें ह्रस्व स्वर कहते हैं। मीन्स कि जिन स्वर का उच्चारण किया जाए उसमें कम से कम समय लगे उसे ह्रस्व स्वर कहा जाता है। जैसे देखिए अ, छोटी ई, बड़ी उ, री, यहाँ पर जितना भी आप देखिएगा, जैसे अ हुआ, अ में देखिए बहुत कम समय लग रहा है उच्चारण के, बोल कर देखिए, वहीं आ, आ बोलिए देखिए डबल समय लग जा रहा है, अ से डबल समय लग जा रहा है। ठीक, तो जो कम समय लगता है, ठीक, यहाँ पर देख सकते हैं इकाई समय लगता है, उसे हम लोग ह्रस्व स्वर करते हैं। और ह्रस्व स्वर यहाँ पर आप देख सकते हैं उसके उदाहरण दिया हुआ है। वहीं देखिएगा दीर्घ स्वर, नाम से ही पता चल रहा है दीर्घ स्वर। ठीक, जिन स्वर के उच्चारण में ह्रस्व स्वर से दुगना समय लगता है उसे हम लोग क्या कहते हैं, दीर्घ समय, समय बोलते हैं। ह्रस्व समय से कभी भी ह्रस्व स्वर से दुगना समय लगेगा, ठीक, तो इसे दीर्घ स्वर बोला जाता है। जैसे आ, बड़ी ई, बड़ी उ, ए, आई, ओ, औ, यहाँ पर देखिएगा तो इसके उच्चारण कीजिए, उच्चारण कीजिएगा तो देखिएगा कि अ, छोटी ई, छोट, छोटा उ, ये सब आप देखिएगा छोटा उ, तो इससे आपको डबल समय किसमें लगते हैं, तो दीर्घ स्वर में, इसके, इसके उच्चारण में लगते हैं। ठीक, आ, आ बोलकर देखिए अ, अ मिलकर आ होता है, इसकी डबल आपको समय लगा है। वैसे भी आपको देखिएगा हर स्वर से तो, तो यहाँ पर दीर्घ स्वर में डबल समय लगता है, दुगना समय लगता है। ठीक, यहाँ पर देखिए उच्चारण की दृष्टि से, और ये इसका एग्जाम्पल रहा। तो अब स्वर आपको आराम से समझ में आ गया होगा। अब हम बढ़ते हैं व्यंजन की ओर। व्यंजन किसे कहते हैं, यहाँ पर देखिए जिन वर्ण स्वरों की सहायता से बोले जाते हैं, जो वर्ण, माफ कीजिएगा, जो वर्ण स्वरों की सहायता से बोले जाते हैं उन्हें हम लोग व्यंजन कहते हैं। मीन्स कि इनमें कम से कम स्वर की सहायता आपको लिया ही जाता है, नहीं तो व्यंजन का उच्चारण नहीं हो सकता है। ठीक, जो वर्ण स्वरों की सहायता से बोले जाते हैं उन्हें व्यंजन कहते हैं। जैसे हर व्यंजन के उच्चारण में अस्वर लगा होता है। ठीक, अब कोई भी व्यंजन बोलिए, जैसे क व्यंजन है ना, क अ आ रहा है, यहाँ पर देख सकते हैं ख आ रहा है, अ, तो अ आता है, देखिएगा उच्चारण में कम से कम अ, अ स्वर लगा रहता है। अ के बिना व्यंजन का उच्चारण नहीं हो सकता। यहाँ पर देखिए साफ साफ अ के बिना व्यंजन का उच्चारण नहीं हो सकता। तो अ क्या है, स्वर है, तो स्वर के बिना स्वर वर्ण में अ आता है ना, अ आ ई, तो ये सब स्वर वर्ण है, तो स्वर के बिना आपको व्यंजन का उच्चारण आपको नहीं हो सकता, ये भी याद रखिएगा। देखिए वर्णमाला में कुल पैंतीस व्यंजन होते हैं। यहाँ पर देखिए वर्णमाला में कुल पैंतीस व्यंजन होते हैं, जो कि इस प्रकार है।
व्यंजन निम्नलिखित आपको जो व्यंजन के भेद होते हैं, ये तीन भेद होते हैं, तीन भागों में इनको मुख्यतः बांटा गया है। ऐसे तो चार भेद होते हैं, लेकिन ये मुख्यतः देखिएगा तीन ही भेद भेद में इसमें बांटा गया है जो पैंतीस को है। एक आपको स्पर्श व्यंजन होता है, एक अंतस्थ व्यंजन होता है, एक उष्म व्यंजन होता है। तो सबसे पहले स्पर्श व्यंजन, नाम से ही पता चल रहा है स्पर्श व्यंजन। जैसे कि इन्हें पांच वर्गों में रखा गया है। इन्हें क्या रखा गया है? पांच वर्गों में रखा गया है। हर वर्ग में पांच पांच व्यंजन होते हैं। हर वर्ग के नाम पहले वर्ग के अनुसार रखा गया है जो स्पर्श व्यंजन है। जैसे कि कवर्ग, कवर्ग के अंदर क ख ग घ अंग। मैं ये भी बताऊंगा कि इसका कैसे उच्चारण होता है, क्योंकि वहां से भी क्वेश्चन पूछता है। वैसे चवर्ग में देखिएगा च च ज ञ, तो आपसे ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि कवर्ग में कौन सा व्यंजन नहीं आएगा और उसमें च दे देगा, तो च तक कवर्ग में नहीं आएगा, क ख ग घ अंग तक आएगा आपको। वैसे चवर्ग में च च ज ञ तक, टवर्ग में ट ठ ड ण तक, तवर्ग में त थ ध ध न तक, पवर्ग में प फ ब भ म तक, ये आपको जो होते हैं ये क्या कहलाते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं स्पर्श व्यंजन कहलाते हैं। फिर अंतस्थ व्यंजन देखिए, अंतस्थ व्यंजन कौन से होते हैं, इनकी संख्या चार होती है, य र ल व, य र ल व जो होते हैं ये अंतस्थ व्यंजन होते हैं, ये भी ध्यान रखिएगा। फिर उष्म व्यंजन होते हैं, व्यंजन का तीसरा प्रकार क्या है, उष्म व्यंजन होते हैं, इनकी संख्या चार होती है। देखिए तलाबी स, मुदन्नी स, दांती स और ह, ये उष्म व्यंजन में आते हैं, ये याद रखिएगा। तो तीनों व्यंजन मैंने बता दिया। एक आपको पूछ सकता है कि इसमें से कौन सा संयुक्त व्यंजन नहीं है, क्योंकि संयुक्त व्यंजन के भी अलग से भाग में एक किया गया है, ठीक। तो संयुक्त व्यंजन में छत्र ज्ञान आश्रय, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये चार जो होता है ये आपको संयुक्त व्यंजन के अंतर्गत आता है। और यहाँ से बहुत बीबीआई क्वेश्चन ये पूछे जाते हैं कि इनमें से कौन संयुक्त व्यंजन नहीं है, तो ये तो तीनों दिया रहेगा, और मान लीजिए ये तीन दे दिया और यहाँ पर फिर क दे दिया, तो वहाँ पर क नहीं होगा संयुक्त व्यंजन। तो ये जरूर आपको याद रखना है कि संयुक्त व्यंजन की जो संख्या ये चारों और चारों का नाम यहाँ पर दिया हुआ है, ठीक। अब देखिए यहाँ पर देखिए, किसी एक भाषा या अनेक भाषाओं को लिखने के लिए प्रयुक्त मानक तरीकों को क्रमबद्ध समूह को ही वर्णमाला कहता है, या वर्णों के समूह को वर्णमाला कहा जाता है। तो मैंने बताया वर्ण या वर्णमाला, तो ये आपको क्या होता है कि किसी एक भाषा या अनेक कोई भी भाषा हो, वो लिखने के जो प्रयुक्त मानक होते हैं उसमें प्रतीक का जो उपयोग किया जाता है, क भी क्या हुआ एक मानक या प्रतीक ही हुआ, तो वो इसका क्रमबद्ध मीन्स की एक सजावट के रूप में आपको जो सजाया जाता है, तो उसे ही उस आपको जो भी है जो भी भाषा उस भाषा का उसे वर्णमाला कहा जाता है, ठीक, ये ध्यान में रखिएगा। यहाँ पर उदाहरण के लिए दे सकते हैं कि देवनागरी, हम लोग हिंदी को किस में लिखते हैं, देवनागरी में लिखते हैं, और यहाँ पर उसका सभी वर्ण दिया हुआ है। देखिए ये सभी वर्ण यहाँ पर दिया हुआ है देवनागरी का, और यही देवनागरी को देखिए व्यवस्थित क्रम से लिख दिया गया है, तो यही कहलाता है क्या, तो देवनागरी का वर्णमाला। जैसे यहाँ से देखिए स्टार्ट किया गया है और सभी आपको व्यवस्थित रूप से क ख ग घ अंग च च ज इ ट ट ड ण त त द न प प प म य र ल व त ल ब स म द न स द स ह छ त्र ऐसे आपको जो लिखा होता है ये सजाकर एक तरफ से लिखा जाता है। तो यहाँ पर देखिए ये देवनागरी का वर्णमाला है, ठीक, क्योंकि वर्णों को समझा दिया है। और वैसे ही देखिएगा कि आपको रोमन वर्णमाला में कैसे, तो A B C D E F G H I J, ये जो रोमन अल्फ़ाबेट जो बोला जाता है, ठीक, ये आपको 26 अल्फ़ाबेट होते हैं ना, तो यही सजा कर जो लिखा जाता है ये रोमन वर्णमाला कहलाता है। इसी अलग अलग जो भाषा में लिखे जाते हैं, अलग अलग भाषा के जो वर्ण है व्यवस्थित रूप से वो उस भाषा का आपको वर्णमाला कहलाता होगा। जैसे देवनागरी लिपि में कौन कौन से लिखे जाते हैं, तो देवनागरी लिपि में संस्कृत हुआ, मराठी हुआ, कोंकणी हुआ, नेपाली हुआ, मैथिली भाषाएं लिखी जाती है। ये सभी भाषाएं देवनागरी लिपि में लिखी जाती है। यहाँ से क्वेश्चन पक्का पूछ सकता है कि कौन सी भाषाएं देवनागरी लिपि में लिखी जाती है, तो यहाँ पर दे देगा कौन कौन संस्कृत, मराठी, कोंकणी, नेपाली, मैथिली भाषाएं, ठीक, ये देवनागरी लिपि में लिखी जाती है।
अब देखिए वर्ण का और भी डिवीजन किया गया है। ये तो आप जनरली यहाँ से क्वेश्चन जितना बनता है बनता है। एक आपको बन सकता है घोष और घोष। काफी लड़के पूछ रहे थे सर घोष और अघोष क्या कहलाता है, ठीक। तो ये भी वर्ण का ही प्रकार बनाया गया है उच्चारण की दृष्टि से। यहाँ पर देखिए व्यंजन के वर्गीकरण में स्वर तंत्रियों की स्थिति भी महत्वपूर्ण मानी जाती है। मीन्स की जब भी आप बोलिएगा किसी भी वर्ण या व्यंजन को बोलिएगा उसमें स्वर तंत्रिया जो होती है, मीन्स की आप बोलते समय जो स्वतंत्रता आपके हिलती है या कंपन करती है, उसकी स्थिति महत्वपूर्ण मानी जाती है। इस दृष्टि से देखिएगा कि व्यंजन को दो वर्गों में विभक्त किया जाता है, घोष और अघोष। इस व्यंजन को देखिए साफ साफ दिया हुआ है, ये व्यंजन को डिवाइड किया जाता है घोष और अघोष में, ठीक। तो जिन व्यंजन के उच्चारण में स्वतंत्रियों में कंपन होता है उन्हें घोष या सघोष भी बोला जाता है, ठीक। घोष या सघोष, इसमें क्या होता है, स्वतंत्रियों का कंपन होता है, ये ध्यान में रखिएगा, स्वतंत्रियों का कंपन होता है जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, घोष कहता है। जिन व्यंजन के उच्चारण में स्वतंत्रतियों का कंपन होता है। और दूसरी ओर जो ध्वनि होती है इसके बाद जितना जिसमें कंपन नहीं होता है, इसकी स्वतंत्रियों का अघोष स्थिति में अर्थात जिनके उच्चारण में कंपन नहीं होता है उसे क्या कहा जाता है, अघोष व्यंजन कहा जाता है। तो घोष व्यंजन में स्वतंत्रतियों का कंपन होता है, अघोष व्यंजन में स्वतंत्रियों का कंपन नहीं होता है। उदाहरण के लिए यहाँ पर देख सकते हैं कि घोष में देखिए, यहाँ पर देखिए मान लीजिए ये ग घ अंग, ये आपको घोष हो गया। अघोष में क ख च छ ज इ क ख बोलिएगा तो देखिए इसमें स्वतंत्रियों का ध्यान से बोलिए तो कंपन नहीं हो रहा है। वहीं आपको देखिएगा घोष में आपको ग घ अंग यहाँ पर कुछ कंपन हो रहा है, ठीक, महसूस कीजिएगा बोलकर तो, ठीक। तो यही आपको डिवाइड कर दिया गया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं इधर आपको क्या हो जाता है, अघोष हो जाता है और इधर घोष हो जाता है। घोष में आपको स्वतंत्रियों का कंपन होता है, अघोष में स्वतंत्रियों का कंपन नहीं होता है। यहाँ पर देखिए प्राणता के आधार पर भी व्यंजन का वर्गीकरण किया गया है। प्राणता के आधार पर भी व्यंजन का वर्गीकरण किया गया है। प्राण का मतलब क्या होता है, तो प्राणता या प्राण का अर्थ जो है यहाँ पर देख सकते हैं, इसका होता है श्वास वायु। जो श्वास वायु हम लोग लेते हैं बाहर छोड़ते हैं, इसके अकॉर्डिंग कैसे आपको इफेक्ट करता है श्वास वायु को व्यंजन को बोलने में, उसके आधार पर भी आपको व्यंजन को डिवाइड किया गया है। तो यहाँ पर देख सकते हैं बहुत आसान है याद करना। जिन व्यंजन ध्वनियों के उच्चारण में श्वास बल अधिक लगता है उन्हें हम लोग महाप्राण, और जिनमें श्वास बल कम लगता है उन्हें हम लोग अल्प प्राण। नाम से ही पता चल रहा है महाप्राण और अल्प प्राण। अल्प प्राण में क्या होता है कि श्वास बल का प्रयोग कम होता है, और महाप्राण में जो महाप्राण की व्यंजन ध्वनिया का उच्चारण होता है उसमें श्वास बल क्या होता है, अधिक लगता है, ठीक। ये ध्यान में रखिएगा, इसे याद रखिएगा। जैसे कि पांच वर्ग में दूसरी और चौथी ध्वनियां महाप्राण होती है। जो पांच वर्ग डिवाइड किया, कवर्ग, चवर्ग, टवर्ग, पवर्ग ऐसे, तो इसमें देखिएगा कि पांचों वर्ग में जो आपको जैसे मान लीजिए कवर्ग है, कवर्ग में आप देखिएगा तो दूसरी कवर्ग में दूसरी कौन हुआ, ख हुआ, और चौथी कौन हुआ, घ हुआ, घ। तो ये महाप्राण में आते हैं क्योंकि इसमें क्या होता है ध्वनियों, यहाँ पर देख सकते हैं कि इसमें वायु ज़्यादा लगता है। देखिए जिन श्वास बल का प्रयोग कम होता है उन्हें अल्प प्राण, और जिसमें श्वास बल का अधिक होता है उसे महाप्राण कहते हैं, ठीक। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर क्या दिया हुआ है कि पांच वर्ग में दूसरी और चौथी ध्वनियाँ महाप्राण है, ये ध्यान में रखिएगा। हिंदी के जैसे कि आपको देख सकते हैं ख घ, ये च छ ज में छ झ, ट ठ ड में ठ ढ, ये देख सकते हैं, ये आप साफ साफ आपको दिया हुआ है, ये सभी क्या हो जाएंगे, महाप्राण हो जाएंगे, ठीक। और वहीं वर्गों के पहले, तीसरे और पांचवें वर्ण क्या होते हैं, अल्प प्राण होते हैं। इसके उच्चारण में बहुत कम समय लगता है और वायु भी कम लगता है। यहाँ पर देखिएगा कि आपको पहले, तीसरे और पांचवें अल्प प्राण है, जैसे क ख यहाँ पर देख सकते हैं क नहीं, क हुआ, ग हुआ, यहाँ पर देख सकते हैं, और अंग यहाँ पर हो जाएगा, ठीक। वैसे आप देख सकते हैं तो ये जो दिया हुआ ऐसे कर कर आपको एग्जाम में कभी भी क्वेश्चन पूछता है तो आपको याद करना होगा, नहीं तो आपको क्वेश्चन पूछ कर घुमा सकता है और आप भूल सकते हैं एग्जाम हॉल में। अब देखिए यहाँ पर जो दिया हुआ है कि अब उच्चारण के दृष्टि से देख लीजिए, उच्चारण की दृष्टि से जैसे पूछ सकता है ना कि कंठ वर्ण कौन है, तालव्य वर्ण कौन है, मूर्धन्य वर्ण कौन है, तो उच्चारण के दृष्टि से भी वर्ण को व्यवस्थित रूप से डिवाइड किया गया है। ये बहुत भी आई है क्योंकि उच्चारण की दृष्टि से आपसे पूछ देता है। तो यहाँ पर देख लीजिएगा, एक भी ऐसा पॉइंट नहीं होगा जो कि आपके छूटने वाला है सिलेबस के अकॉर्डिंग, ठीक। सभी मैं आपको पॉइंट टू पॉइंट करा दूंगा। यहाँ पर देखिए कंठवर्ण, कंठवर्ण किसे कहते हैं, यहाँ पर देखिए तो जिन वर्ण का उच्चारण स्थान कंठ होता है उन्हें कंठवर्ण कहा जाता है। जिन वर्ण का उच्चारण स्थान कंठ होता है उसे क्या कहा जाता है, कंठ वर्ण कहा जाता है। कंठ होता है मीन्स कि आप कंठ गर्दन के आपके नीचे देखिए कंठ होता है। जैसे अ आ, अ आ और कवर्ग, क ख ग घ अंग, ये इसका उच्चारण देख क ख ग घ अंग या अ आ या ह, ये सब देखिए, ये सब बोलिएगा तो इसमें कंठ का उपयोग किया जाता है, कंठ से ही आपका सारा ये ध्वनि निकलता है, इसलिए इसे कंठ वर्ण कहा जाता है, ठीक, ये ध्यान में रखिएगा। वैसे ताल्य वर्ण क्या होते हैं, यहाँ पर देखिए ताल्य वर्ण, ताल्य वर्ण जिन वर्ण का उच्चारण स्थान तालु है, तालु है उन्हें हम लोग ताल्य वर्ण कहते हैं। जिन जो उच्चारण का स्थान तालु है वो उसे ताल्य वर्ण कहा जाता है। जैसे कि छोटी ई और बड़ी ई, छोटी ई बड़ी ई बोल कर देखिए, या च छ ज झ, इसकी जीभ देखिएगा ऊपर जाकर टच कर रहा है, ठीक। तो ये देखिएगा ये सब ताल्य वर्ण कहलाते हैं, इसके तालु में आपको टच करता है। च छ ज झ इ या बड़ी ई छोटी ई य स, ये सभी क्या होते हैं, ताल्य वर्ण के अंतर्गत आते हैं, ठीक, ये ध्यान में रखिएगा। उसी के बाद एक होता है मूर्धन्य वर्ण, यहाँ पर देखिए मूर्धन्य वर्ण आता है। तो जिन वर्ण के उच्चारण स्थान मूर्धा होता है उन्हें हम लोग क्या बोलते हैं, मूर्धन्य वर्ण करते हैं। मूर्धा जो होता है इसे मूर्धन्य वर्ण बोला जाता है। जिसे टवर्ग में, टवर्ग में ट देखिएगा जीभ थोड़ा मुड़ कर और मूर्धा में टच कर ट ठ ड ढ ड़ र स, ये देखिए मूर्धन्य स ये दिया है, ये यहाँ पर ये जब भी आ जाते हैं ये सब क्या आ जाते हैं, मूर्धन्य वर्ण में आ जाते हैं, ठीक। तो ये आपसे पूछ सकता है कि इनमें से कौन मूर्धन्य वर्ण नहीं होगा, ठीक, और उसमें दिया रहेगा ट ठ ड और प दे देगा, तो इसमें से प जो हो जाएगा ये नहीं होगा क्योंकि मूर्धन्य वर्ण में ट ठ ड ढ ड़ आते हैं, टवर्ग आता है और ये आता है, र आता है, आपको ये आता है, स आता है, स में भी कौन आता है, मूर्धन्य स आता है, ठीक, ये ध्यान में रखिएगा। ये सब मूर्धन्य, मूर्धन्य स बोलने का मतलब ही है कि मूर्धन्य से उच्चारण हो रहा है, तभी तो मूर्धन्य स ये बोला जाता है, इसे मूर्धन्य स। दंत वर्ण देखिए, दंत वर्ण जिन उच्चारण का स्थान दांत होता है उसे दंत वर्ण बोला जाता है। जिन उच्चारण स्थान दांत का आप देखिएगा इसमें प्रयोग होता है दंत वर्ण। तो यहाँ पर देखिए लिरी, लिरी इसमें हो जाएगा तवर्ग बोल के, तवर्ग के कोई भी बोल के देखिए त थ द ध न, ये सब आपको क्या आ जाएंगे, दंत वर्ण के अंतर्गत आ जाते हैं। फिर ल हुआ, या यहाँ पर देखिएगा दांती सा हुआ, ये सब आपको क्या आ जाएंगे, दंत वर्ण के अंतर्गत आ जाएंगे, ठीक। तो ये सब याद रखना होगा आपको। ओष्ठ वर्ण, ओष्ठ वर्ण में देखिए तो जिन वर्ण का उच्चारण स्थान ओष्ठ है उन्हें हम लोग ओष्ठ वर्ण कहते हैं। ओष्ठ मीन्स ओठ, आप जानते हैं ना, ओठ उच्चारण, जैसे प फ ब भ बोलकर देखिए दोनों ओठ टच करता है, ठीक। तो ये प फ ब भ म ये जो हो जाएंगे ओष्ठ वर्ण में, और आपको उ आ, बड़ा उ, ये सभी आपको ओष्ठ वर्ण के उच्चारण आपको ओष्ठ, ओष्ठ का उपयोग किया जाता है, इसे, इसे बोला जाता है ओष्ठ वर्ण बोला जाता है, ठीक है, ये ध्यान में रखिएगा, ओष्ठ वर्ण के अंतर्गत आ जाते हैं। फिर नासिक्य वर्ण, देखिए नासिक्य वर्ण में जो आ जाएंगे, जिन वर्ण का उच्चारण स्थान नाक है उन्हें हम लोग नासिक्य वर्ण कहते हैं, नाक इसमें उपयोग किया जाता है। तो यहाँ पर देखिएगा कवर्ग हुआ, टवर्ग हुआ, चवर्ग हुआ, पवर्ग हुआ, इसके लास्ट वाला ध्वनि देखिए, जैसे अंग हुआ, य हुआ, यहाँ पर देखिए ड़ हुआ, न हुआ, म हुआ, ये सभी क्या हो जाते हैं, नासिक्य वर्ण के अंतर्गत आते हैं, इसमें नाक का उपयोग किया जाता है। वहीं कंठ तल्य वर्ण, इसमें कंठ भी आता है और तालु भी आता है। जिन वर्ण के उच्चारण स्थान में कंठ और तालु दोनों आते हैं उसे कंठल, कंठ तल्य वर्ण कहते हैं, जैसे ए और ऐ, ये देखिए इसमें कंठ और तालु दोनों आ जाते हैं, ए ऐ बोलकर देखिए कंठ और तालु दोनों का उपयोग किया जाता है, इसे हम लोग क्या बोलते हैं, कंठताल्य वर्ण बोलते हैं। वहीं आप देखिएगा कि कंठस्थ वर्ण, कंठस्थ वर्ण किसे कहा जाता है, तो जिन वर्ण के उच्चारण में स्थान आपको देख सकते हैं कंठ और ओष्ठ दोनों है, तभी तो कंठस्थ बना है, उन्हें कंठस्थ वर्ण बोला जाता है। जैसे कि ओ औ, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये दिया हुआ है कंठस्थ वर्ण में, ठीक। फिर दंतोष्ठ वर्ण, जिसमें दांत और ओठ दोनों का आता है, दांत और ओष्ठ दोनों का होता है, उन्हें दंतोष्ठ वर्ण कहा जाता है। और वह जो बोला जाता है वह तला आपको दिया या ल व व व वाला, वो ये आपको दंतोष्ठ वर्ण के अंतर्गत आता है, ठीक। तो ये सभी मैंने आपको कराया वर्णमाला से संबंधित, यहाँ पर खत्म होता है। चलिए अब टेस्ट लगाइए, ऐसे ही क्वेश्चन आपके एग्जाम हॉल में पूछे जाएंगे। सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने है कि भाषा के सबसे छोटी इकाई है, भाषा के सबसे छोटी इकाई को क्या बोला जाता है, वर्ण बोला जाता है। तो पहले के आंसर डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दूसरा देखिए, कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर दूसरा आपको पूछा हुआ क्वेश्चन है एग्जाम हॉल में, हिंदी में मूलतः कितने वर्ण हैं, हिंदी में मूलतः कितने वर्ण है दे रहा है, तो एक पैंतालीस में एक और वर्ण जुड़ जाएगा जो संस्कृत का आता है, संस्कृत वर्णमाला में से आया है री, और वो टोटल छियालीस वर्ण हो जाते हैं, ठीक। मैं आपको पढ़ाया हूँ थ्योरी में कि उच्चारण के दृष्टि से कितने स्वर वर्ण हैं, संयुक्त व्यंजन के भी बारे में मैंने बताया कि चार जो संयुक्त व्यंजन होते हैं, तो ये सभी मैंने बताया, तो उसमें कोई कन्फ्यूजन नहीं होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर तीसरा देखिए, हिंदी भाषा में वो कौन सी ध्वनियाँ है जो स्वतंत्र रूप से बोली या लिखी जाती है? हिंदी भाषा में वो कौन सी ध्वनियाँ है जो स्वतंत्र रूप से बोली और लिखी जाती है, वो आपको बताना है। वो ध्वनियाँ तो वो हो जाएगा स्वर। स्वर को स्वतंत्र रूप से लिखा जाता है, ये किसकी सहायता इसको नहीं चाहिए किसी भी का, ठीक है। लेकिन व्यंजन का आपको व्यंजन जो होते हैं उनको स्वर के साथ चाहिए होता है। तीसरे के आंसर हो जाएगा ए। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, संयुक्त को छोड़कर हिंदी में मूल वर्णों की संख्या कितनी है? संयुक्त वर्ण अगर छोड़ दिया जाए तो मूल वर्णों की संख्या कितनी हो जाएगी, तो यहाँ पर चौवालीस हो जाएगी, ठीक। देखिए ये जो भी क्वेश्चन मैं करा रहा हूँ ये क्वेश्चन पूछा हुआ है, तो इसमें कोई भी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, बस याद कर लीजिएगा, ऐसे क्वेश्चन पूछा जाता है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, स्वर कहते हैं, स्वर्ण वर्ण किसे कहते हैं, स्वर जो वर्ण है ये किसे कहते हैं ये आपको बताना है, ठीक। देखिए तो ये आपको सामने ऑप्शन है, ध्यानपूर्वक सभी ऑप्शन पढ़ लेना है आपको, तभी क्वेश्चन लगाना है।
तो जिन, जिनका उच्चारण बिना अवरोध या किसी विद्या बाधा के हो उसे ही हम लोग क्या कहते हैं, स्वर। किसी की सहायता नहीं चाहिए, ये खुद से उच्चारण होता है, लेकिन व्यंजन के लिए कम से कम स्वर की सहायता चाहिए। तो फाइव का आंसर आप आराम से यहाँ पर क्या लगा सकते हैं, फाइव का आंसर बी लगा लीजिएगा, ठीक। फाइव का आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, निम्नलिखित में से अग्र स्वर नहीं है, इसमें से बताना है कि कौन अग्र स्वर नहीं है, ठीक। इसमें से जो अ हो जाएगा ये अग्र स्वर नहीं होगा, बाकी ये तीनों हो जाएगा, ठीक। तो इसमें से ये जो अ है ये अग्र स्वर नहीं है, तो सिक्स के आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन है, हिंदी में स्वरों के कितने प्रकार हैं? हिंदी में स्वर के कितने प्रकार हैं ये आपको बताना है। तो हिंदी में जो स्वर देखिएगा, स्वर किसे कहते हैं? वे स्वर आपको स्वर उसे कहते हैं जिनके उच्चारण में कम से कम समय लगता है, अर्थात जिनके उच्चारण में अन्य स्वरों की सहायता नहीं लेनी पड़ती है, जैसे कि अ, आ, ई, ये सब हो गए। स्वर आपको होते हैं, ये आपको तीन प्रकार के होते हैं, ठीक। एक दीर्घ स्वर होते हैं, संयुक्त स्वर होते हैं और प्लुत स्वर होते हैं, ठीक। तो यही आपको तीन प्रकार के होते हैं हिंदी में स्वरों के, ठीक। हिंदी में अ और अ, अंग, देखिए ये अंग अ अ जो है ये क्या है, ये अ नहीं है, ये अंग और अ है, ये क्या है ये आपको बताना है हिंदी वर्णमाला में। तो ये है अयोगवाह, इसे बोला जाता है। क्या बोला जाता है? अयोगवाह, ठीक। तो एट के आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ देखिए, जिनके उच्चारण में दीर्घ स्वर से भी अधिक समय लगता है वे कहलाते हैं। जिनके उच्चारण में दीर्घ स्वर से भी अधिक समय लगता है वो क्या कहलाते हैं, ये आपको बताना है। तो आपको स्वर का मैंने बताया था कि कितने प्रकार के होते हैं, ठीक। तो एक दीर्घ होता है, एक संयुक्त स्वर होता है और एक आपको प्लुत स्वर होता है। और जिनके उच्चारण में दीर्घ स्वर से भी अधिक लगते हैं, ठीक, और उसे हम लोग बोलते हैं प्लुत स्वर। क्या बोलते हैं? प्लुत स्वर बोलते हैं। जैसे कि आप राम को उच्चारण कर कर देखिएगा तो बीच में एक आपको ये वाला चिन्ह लगाना पड़ता है, राम, बीच में काफी ज्यादा आपको समय लगता है उच्चारण में, ठीक। तो ये प्लुत स्वर हो जाएगा, ये याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर दस देखिए, निम्नलिखित में कौन स्वर नहीं है, ये आपको बताना है कि इसमें से कौन सा स्वर नहीं है, ठीक। ये आसान क्वेश्चन है, बताइए इसमें से कौन सा कोई स्वर नहीं होगा। तो ये अ, उ, ए, ये आपको स्वर होगा, ई ये जो होगा ये स्वर नहीं है, ठीक। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, ये व्यंजन है एक। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है कि उच्चारण के समय जीभ की स्थिति के अनुसार स्वरों को कितने भे-, भेद किए गए हैं। तो जीभ की स्थिति के अनुसार ही आपको स्वरों को बांटा गया है। ये कितने बाट बांटा गया है, तो दीर्घ स्वर हुआ, संयुक्त स्वर हुआ और प्लुत स्वर हुआ, ये तीन प्रकार के बांटे गए हैं, ठीक। तो ग्यारह के आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बारह देखिए, यहाँ पर वे ध्वनियाँ जो स्वरों की सहायता के बिना उच्चारित नहीं हो सकती क्या कहलाती है, ठीक। वे ध्वनियाँ जो स्वरों की सहायता के बिना उच्चारित नहीं हो सकती वो क्या कहलाती है, उनको स्वर कम से कम उच्चारण के लिए चाहिए, ये व्यंजन कहलाती है। क्या कहलाती है, व्यंजन ध्वनियाँ कहलाती है। बारह के आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, सी हो जाएगा। और आज का लास्ट क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर तेरह है कि निम्नलिखित में एक स्पर्श व्यंजन है, ये बताना है कि इसमें से कौन से एक स्पर्श व्यंजन है, निम्नलिखित में से कौन स्पर्श व्यंजन है। तो स्पर्श व्यंजन किसे कहते हैं, देखिए व्यंजन का भी छह प्रकार होते हैं। स्पर्श व्यंजन होता है, अनुवास, अनु, अनुनासिक व्यंजन होता है, अंतस्थ व्यंजन होता है, उष्म व्यंजन होता है, एक उच्छिप्त व्यंजन होता है, एक संयुक्त व्यंजन होता है। ये छह प्रकार के व्यंजन याद रखिएगा। जैसे स्पर्श व्यंजन में आपको जिह्वा का मीन्स की जीभ का कोई ना कोई भाग स्पर्श करता है और इसमें 25 व्यंजन आ जाते हैं स्पर्श व्यंजन में। जैसे क से लेके आपको अंग तक, च से लेके इ तक, ट से लेके ड़ तक, त से लेके न तक, प से लेके म तक, मीन्स की कवर्ग, टवर्ग, चवर्ग, पवर्ग, ये सब आ जाते हैं। कौन से? तो स्पर्श व्यंजन के अंतर्गत आ जाते हैं, ठीक। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, कौन सा स्पर्श नहीं होगा? तो ये आपको इसमें से आपको बताना है कि निम्नलिखित में स्पर्श है, माफ कीजिएगा, कौन सा स्पर्श है, तो ये छह हो जाएगा। च छ ज ञ ट ट ड ड प प ब म, ये सब स्पर्श व्यंजन के अंतर्गत आते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, तेरह के आंसर हो जाएगा बी। टोटल मैंने तेरह क्वेश्चन आपको कराया टेस्ट के अकॉर्डिंग। सबसे पहले हम लोग शब्द की परिभाषा देखते हैं। तो यहाँ देख लीजिए शब्द का मतलब क्या होता है, एक या अधिक वर्णों से बनी हुई स्वतंत्र सार्थक ध्वनि। यहाँ पर देखिए ध्यान रखिएगा, स्वतंत्र सार्थक ध्वनि होना चाहिए, सार्थक मतलब निकलना चाहिए उसका, शब्द कहलाता है। वो एक या एक से अधिक वर्णों से मिलकर बनता है। जैसे एक वर्ण से जो निर्मित शब्द हो जाएगा न, न में इसका होता है नहीं होता है, तो ये आपको सार्थक होता है, न मीन्स नहीं, ठीक, तो ये आपको न हो जाएगा एक वर्ण से। अनेक वर्णों से निर्मित शब्द जो हो जाएगा, जैसे कुत्ता हुआ, शेर, हाथी, कमल, प्रसाद, सर्वव्यापी, परमात्मा, ठीक, बहुत से ऐसे। एक बात ध्यान में रखिएगा, एक वर्ण से अधिक मीन्स आपको एक दो वर्ड हो सकता है, तीन वर्ड हो सकता है, चार वर्ड, जैसे कमल में तीन वर्ड मिलकर बना हुआ है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कमल। तो एक बात ध्यान में रखिएगा ये भी कि यहाँ पर सार्थक मीनिंग भी निकलना चाहिए, ठीक। व्युत्पत्ति या जिसे बनावट बोलते हैं उसके आधार पर शब्द के भेद आप देख लीजिए। तो व्युत्पत्ति या बनावट के आधार पर शब्द के तीन भेद होते हैं, पहला रूढ़ है, दूसरा यौगिक है और तीसरा योगरूढ़ है। बहुत साधारण तरीका से देख लीजिए रूढ़ शब्द किसे कहते हैं, यहाँ से क्वेश्चन बनता है रूढ़ शब्द किसे कहते हैं। देखिए ये लिखा हुआ भी छोटा है और अगर शॉर्ट में आपको याद करना होगा तो ये शॉर्ट में मैं आपको याद करा दूंगा आपको अच्छे से। जैसे जो शब्द किन्हीं अन्य शब्दों के योग्य से ना बने, सबसे पहले जो शब्द किसी अन्य शब्दों के योग्य से ना बने, और यहाँ पर देखिए किसी विशेष अर्थ को प्रकट करते हो तथा जिनके टुकड़े का कोई अर्थ नहीं होता हो वे रूढ़ कहलाते हैं। सबसे पहले कि वो छोटा होगा, मैंने बोला आपको, कहने का मतलब क्यों कि अन्य शब्दों के योग्य से ना बने, ठीक, यहाँ पर अन्य शब्दों के योग्य से ना बने, ये अपने आप में एक स्वतंत्र शब्द होता है और जिसका मतलब भी निकलता है, कोई सार्थक शब्द भी, सार्थक अर्थ भी निकले उसका, ठीक है, और जिसका टुकड़ा अगर करते हैं उसको दो भाग में या तीन भाग में तो उसका कोई अर्थ नहीं निकलता है, वो रूढ़ कहलाते हैं, ठीक। अब यहाँ पर देखिए जैसे कल, कल को टुकड़ा कीजिएगा तो क और ल मिलेगा, ठीक, इसका कोई सार्थक मीनिंग नहीं निकला टुकड़ा करने पर। और आप देखिएगा कि अनेक शब्द इसमें नहीं मिलकर बने हुए, एक ही शब्द से मिलकर बना हुआ है। पर हुआ, पर भी क्या होगा, रूढ़ शब्द होगा, ठीक। तो रूढ़ में ये सबसे महत्वपूर्ण याद रखिएगा कि टुकड़ा करने पर उसका सार्थक मीनिंग नहीं निकलता है, ठीक। जैसे यहाँ पर जैसे कल और पर में देखिए, कल पर टुकड़े करने पर कोई आपको अर्थ नहीं निकलता है, ये क्या हो जाते हैं, निरर्थक हो जाते हैं। वैसे उसके बाद आता है रूढ़ के बाद आता है यौगिक, महत्वपूर्ण है, यौगिक आता है रूढ़ के बाद। तो जो शब्द कई सार्थक शब्दों के मेल से बने हो वो यौगिक कहलाते हैं। जो शब्द कई सार्थक शब्दों के, कई सार्थक, यहाँ पर देखिए कई सार्थक शब्दों के मेल के बने हो वो क्या कहलाते हैं, वो यौगिक कहलाते हैं।
जैसे में देवालय, देवालय देव शब्द और आलय दोनों मिलकर बना है देवालय, यहाँ पर देख सकते हैं। और देवालय को आप तोड़िएगा भी तो उसका अलग अलग मतलब निकलेगा। देवधन आलय, देव का अलग हुआ और जहाँ पर देवता निवास करते हैं उसे देवालय आपको हो सकता है, ठीक। तो ये देवालय हुआ। जैसे राजपुरुष, राज धन पुरुष, हिमालय हिम धन आलय। देखिए इसको आपको क्या यौगिक में शब्दों के टुकड़ा करने पर देखिए दो भाग में कर रहे हैं तो यहाँ पर हिमालय यौगिक हो गया, यौगिक शब्द हो गया, हिम धन आलय, यहाँ पर देख सकते हैं ये निकल रहा है इसका अर्थ है, तो ये यौगिक हो गया है। देवदूत हुआ, देव और धनदूत आदि सभी शब्द दो सार्थक शब्दों के मेल से बने हुए हैं। जैसे हिमालय हो गया, हिम एक सार्थक हिम इस बर्फ जहां आपको होता है और आलय जहां पर होता है, ठीक। हिमालय हुआ, राजपुरुष, राज धनपुरुष, तो ऐसे आप कह सकते हैं कि यौगिक का होता है जो सार्थक शब्दों के मेल से बनता है। तीसरा में आता है योग रूढ़। सबसे ज्यादा क्वेश्चन यहीं से पूछे जाते हैं योग रूढ़ पहचानने के लिए, मैं क्वेश्चन भी आपको कराऊंगा। देखिए वे शब्द जो यौगिक तो हैं किंतु समान अर्थ में न प्रकट कर किसी विशेष अर्थ को प्रकट करते हैं। सबसे पहला बात कि जो आपको योग रूढ़ होगा वो एक प्रकार का यौगिक ही होगा, लेकिन वो यौगिक ना होकर कोई अन्य अर्थ प्रकट करता है। जैसे कोई यहाँ पर देखिए जो समान अर्थ ना आपको किसी विशेष अर्थ को प्रकट करते हो योगरूढ़ कहलाते हैं। जैसे यहाँ पर देखिए पंकज, पंकज, दशानन, ये आपको एक प्रकार के योगरूढ़ शब्द है, लेकिन ये आपको ये आपको योगरूढ़ शब्द है, लेकिन एक ये यौगिक शब्द भी है। योगरूढ़ इस मायने में है कि पंकज अगर हम बोलते हैं तो पंकज क्या हो जाता है, पंकज आपको पंक और धन आपको मिलकर दो दो शब्दों से मिला है, दशानन दस आनंद जिसका वो भी दो शब्दों से मिलकर बना है तो यौगिक हो गया, और इसका अलग अर्थ निकल रहा है। अब देखिए पंकज का अलग अर्थ क्या निकलता है, यहाँ पर देखिए पंक धन ज दो शब्दों के मिला है दो सार्थक शब्दों से, तो यहाँ से आप बोल सकते हैं यौगिक भी शब्द है। अब ये यहाँ पर सीधे योगरूढ़ कैसे हो जा रहा है, क्योंकि यहाँ पर कीचड़ में उत्पन्न होने वाला को हम लोग क्या बोलते हैं, पंकज बोलते हैं, ठीक। तो इसका एक अलग ही अर्थ निकलता है। जैसे दशानन, जैसे दशानन आपको यहाँ पर हो सकता है, दशानन दस सिरों वाला, दस सिरों वाला कौन होता है, जैसे कि रावण होता है, तो इसका अलग ही अर्थ निकल रहा है, तो ये क्या हो जाता है, योगरूढ़ शब्द हो जाता है, ठीक। तो रूढ़ मैंने बताया, यौगिक बताया और योगरूढ़ बताया, तीनों में बहुत साधारण अंतर है। देखिए यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर कि इसी प्रकार दशानन में देख लीजिए क्या है, दस धन आनंद, दस मुख वाला जैसे कि रावण, ये आपको अलग ही निकल रहा है अर्थ, इसलिए क्या हो जाएगा, ये योगरूढ़ हो जाएगा। वहीं पंकज में भी आपको अलग निकल रहा है अर्थ, आपको कीचड़ में उत्पन्न होने वाला को पंकज बोला जाता है, ठीक। तो ये आपको जैसे कमल हो जाएगा आपको पंकज के बोलिएगा तो। अब देखिए ये तो तीन मैंने बता दिया, क्या एक आपको रूढ़ बताया, एक यौगिक बताया, एक योगरूढ़ बताया, यहाँ से क्वेश्चन बनता है। फिर देखिए शब्दों को भी विकार के दृष्टि से दो भागों में बांटा गया है। विकार के दृष्टि से कितने भागों में, दो भागों में, एक विकारी शब्द और एक क्या होता है, अविकारी शब्द होता है। पहला विकारी शब्द होता है, दूसरा अविकारी। तो ये देख लीजिए किसके दृष्टि से भाग बांटा गया है, तो विकार के दृष्टि से दो भागों में। जैसे विकारी शब्द किसे कहते हैं, सबसे पहले महत्वपूर्ण यहाँ देख लीजिए, जिन शब्दों का रूप परिवर्तन होता रहता है वे विकारी शब्द कहलाते हैं। जिन शब्दों का क्या होता है, रूप परिवर्तन होते रहता है, वो विकारी शब्द कहलाते हैं। जैसे कि कुत्ता, कुत्ता से क्या बन गया, कुत्ते बन गया, कुत्ते से कुत्तों बन गया। मीन्स की आप देख सकते हैं एक से दो, दो से तीन, मैं, मुझे, हमें, अच्छा अच्छा से क्या बन गया, अच्छे बन गया, ठीक। मीन्स की खाता है, खाती है, खाते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं क्या होता है, शब्द क्या यहाँ पर परिवर्तन हो रहा है, शब्द के रूप में परिवर्तन हो जा रहा है, इसे क्या कहते हैं, विकारी शब्द कहलाता है, ठीक। यहाँ पर देख सकते हैं। और यहाँ पर देखिए कि संज्ञा हुआ या सर्वनाम हुआ या विशेषण हुआ, क्रिया हुआ, ये सभी विकारी शब्द में आ जाते हैं। अविकारी शब्द देखिए, अविकारी शब्द क्या होता है, जिन शब्दों के रूप में कोई परिवर्तन ना हो वो अविकारी शब्द कहलाते हैं। इनके आपको शब्दों के रूप में कोई परिवर्तन नहीं होता है, अविकारी शब्द। यहाँ, यहाँ आपको लिखिएगा तो यहाँ का कोई आपको परिवर्तन नहीं हो सकता, यहाँ के यहाँ ही बोल दीजिएगा। किंतु, किंतु को परिवर्तन कर कर देखिए, किंतु का किंतु ही बोलिएगा, ठीक। नित्य, नित्य का परिवर्तन कर कर देखिए, नित्यो नहीं हो जाएगा, नित्य ही होगा, ठीक। और का, और का भी देख सकते हैं, औरों नहीं हो जाएगा, और ही होगा। तो ऐसे देख सकते हैं ये आपको शब्द परिवर्तन नहीं होते हैं, इसलिए इनको अविकारी शब्द कहा जाता है, ठीक। यहाँ पर देखिए इसमें कौन कौन आता है, तो क्रिया विशेषण शब्द आते हैं और संबोधबोधक, संबंधबोधक शब्द आ जाते हैं, ठीक। और यहाँ पर समुच्चय बोधक भी शब्द आते हैं, विषय में बोधक शब्द भी यहाँ पर आ जाते हैं, किसमें, अविकारी शब्द में। देखिए अर्थ की दृष्टि से शब्द के भेद बहुत महत्वपूर्ण है। अर्थ की दृष्टि से दो होते हैं, एक सार्थक होते हैं और एक निरर्थक। और अर्थ की दृष्टि से शब्द के भेद दो होते हैं। सार्थक शब्द किसे कहते हैं, यहाँ पर देख लीजिए। सबसे पहले जिन शब्दों का कुछ ना कुछ अर्थ निकलता हो उसे हम लोग सार्थक शब्द कहते हैं। बहुत आसान भाषा में जिस शब्द आपको कुछ ना कुछ अर्थ निकले उसे सार्थक। जैसे रोटी हुआ, पानी हुआ, ममता हुआ, डंडा हुआ आदि, ये सभी क्या हो जाएंगे। देखिए रोटी का मतलब भी निकल रहा है, पानी का सार्थक मतलब निकल रहा है। एक होता है निरर्थक शब्द, नाम से ही पता चल निरर्थक। जिन शब्दों का कोई अर्थ नहीं होता हो वो निरर्थक शब्द कहलाते हैं। कोई अर्थ ना हो उसका निरर्थक शब्द कहलाता है। जैसे रोटी वोटी, रोटी का तो मतलब है लेकिन वोटी क्या है, वोटी मीन्स क्या होता है, इसका मतलब नहीं। पानी वानी नहीं लोग बोलते पानी वानी, तो इसका मतलब क्या, ये आपको निरर्थक शब्द में आ जाएगा। डंडा, डंडा तो होता है लेकिन वंडा क्या होता है, साथ में नहीं लोग बोल देते हैं, तो इसका मतलब ये निरर्थक शब्द में आ जाएगा, ठीक। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि वोटी वानी वंडा ये सब क्या हो जाते हैं, निरर्थक शब्द हो जाते हैं। अब देखिए निरर्थक शब्द, शब्दों पर व्याकरण में कोई विचार नहीं किया गया है। निरर्थक जो भी शब्द है उनको व्याकरण में कोई विचार नहीं किया गया है। अब यहाँ से मैं आपको क्वेश्चन देखता हूँ, आप कितने अच्छे तरीके से लगा लेते हैं, पढ़े हैं तो बहुत आसान तरीके से क्वेश्चन लगाइएगा, ठीक। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है यहाँ पर देखिए आपके सामने है कि निम्न में से रूढ़ शब्द कौन सा है। रूढ़ शब्द मैंने बताया आपको कि इसका अगर विखंडन करते हैं शब्द का अलग अलग तो मतलब नहीं निकलेगा, दो भागों में बांटिएगा या तीन भाग, भागों में तो ठीक। और ये छोटा दिखाई में भी छोटा देता है, जैसे पशु, पशु को विखंडन कर कर देख लीजिए कोई अर्थ नहीं निकलेगा, ठीक। तो ये क्या हो जाएगा, रूढ़ शब्द हो जाएगा। तो पहले के आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, आप पहले के आंसर क्या लगा लीजिएगा, देख लीजिए पहले के आंसर यहाँ पर लगा लीजिएगा आप डी। क्वेश्चन नंबर दूसरा देखिए, यौगिक शब्द कौन सा है इसमें, यौगिक शब्द कौन सा है। रोड के बाद मैंने यौगिक बताया था आपको, तो यौगिक शब्द कौन सा इसमें से ये आपको बताना है, ठीक। तो यौगिक इसमें हो जाएगा पाठशाला। पाठशाला को अब तोड़कर देखिए दो सार्थक शब्दों में टूट जाएगा, ठीक। ये पाठशाला क्या हो जाएगा, यौगिक शब्द हो जाएगा। फिर इसके बाद योगरूढ़ शब्द कौन सा है, क्वेश्चन नंबर तीसरा देखिए कि इनमें योगरूढ़ शब्द कौन सा है।
ठीक, योगरूढ़ शब्द में क्या होता है, वो तो यौगिक होगा ही होगा, लेकिन उसका अलग अर्थ जब निकल जाता है तो वही योगरूढ़ हो जाता है। यौगिक शब्द ही अलग अर्थ अगर प्रकट कर देते हैं, मेन अर्थ से अलग अर्थ, तो वो योगरूढ़ शब्द हो जाते हैं। तो इसमें से बताइए कौन सा हो जाएगा, लंबोदर। लंबोदर क्या हो जाएगा, ये योगरूढ़ शब्द हो जाएगा, जिसका लंबा है उदर मीन्स की जिसका लंबा है पेट, जैसे भगवान गणेश, ठीक। तो ये आपको लंबोदर, आपको ये अलग ही अर्थ निकल रहा है। तो तीसरे के आंसर सी हो जाएगा। समास आप पढ़े होंगे तो उसमें भी ऐसा आपको पढ़ने को मिला होगा तत्सम समाज में, समास में। शब्द रचना के आधार पर बताइए कि कौन सा शब्द योगरूढ़ है। ये आपको क्वेश्चन नंबर फोर है कि शब्द रचना के आधार पर बताना है इसमें से कि कौन सा शब्द योगरूढ़ है। योगरूढ़ वही मैंने बताया आपको कि अलग ही इसका मतलब निकलता हो, तो आप इसमें से क्या हो जाएगा, ठीक बताइए, ये हो जाएगा जलज, जो जल में है उसे जलज, आपको ये अलग अर्थ निकल रहा है, ठीक। निम्न सब, निम्न में रूढ़ शब्द कौन सा है, अब इसमें बताइए कि निम्न में से रूढ़ शब्द कौन सा है, रूढ़ कौन सा है ये आपको बताना है। निम्न में से रूढ़ शब्द कौन सा है, क्वेश्चन नंबर फाइव है, बताइए। तो वैभव, वैभव क्या हो जाएगा, एक आपको रूढ़ शब्द हो जाएगा, ठीक। क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि दशानन किस प्रकार का शब्द है, जो दशानन है ये किस प्रकार का शब्द है, दशानन दस सिरों वाला अर्थात, तो ये आपको क्या हो जाएगा, योगरूढ़ शब्द हो जाएगा। सिक्स के आंसर ए हो जाएगा। सेवन देखिए, वे शब्द जिन पर लिंग वचन कारक का प्रभाव पड़ता हो कहलाते हैं। जिन शब्दों पर लिंग वचन कारक का प्रभाव पड़ता हो वो कौन सा शब्द कहलाते हैं, तो विकारी शब्द कहलाते हैं। क्या, विकारी शब्द कहलाते हैं, ठीक। और जिन पर क्या यहाँ पर नहीं पड़ता हो वो अविकारी शब्द कहलाते हैं। क्वेश्चन नंबर एट देख लीजिए, तेज शब्द किस प्रकार के शब्दों के अंतर्गत आता है। यहाँ पर देखिए तेज जो है यहाँ पर ये किस प्रकार शब्दों के अंतर्गत आता है, देख लीजिए सारा ऑप्शन देख लीजिए यहाँ पर, ठीक। तो तेज किसके अंतर्गत आता है, तो ये एक प्रकार का आपको बताना है कि कौन सा शब्द है, तेज किस आपको प्रकार के शब्दों के अंतर्गत आता है ये आपको बताना है, ठीक। ये मैंने आपको एट के क्वेश्चन आप लोगों के लिए छोड़ दे रहा हूँ, एट के क्वेश्चन का आप लोगों को बताना है कि ये किसके अंतर्गत आता है। चारों ऑप्शन देख लीजिए यहाँ पर, विकारी आता है कि अविकारी हो आता है। तो चलिए मैं बता ही देता हूँ। देखिए तेज तेज ही होगा, उस पर लिंग वचन कारक का कोई प्रभाव नहीं होगा। तेज को तेज के तेजो नहीं लिख सकते हैं आप, ठीक, इस बात को ध्यान में रखिएगा। तो ये कभी भी क्या होगा, तो ये क्या होगा, अविकारी शब्द होगा। क्या होगा, अविकारी शब्द होगा, डी हो जाएगा इसका, ठीक। ये था टोटल आठ क्वेश्चन मैंने कराया। और उत्पत्ति के आधार पर शब्द भेद, आप देखिएगा उत्पत्ति के आधार पर भी शब्द को बांटा गया है मुख्यतः चार भागों में। सबसे पहला जो हो जाएगा ये तत्सम हो जाएगा। यहाँ से क्वेश्चन बनता है आखिर तत्सम शब्द किसे कहते हैं, तो जो शब्द संस्कृत भाषा से हिंदी भाषा में बिना किसी परिवर्तन के लिए गए हैं वो तत्सम कहलाते हैं। मीन्स कि ये डायरेक्ट संस्कृत भाषा से हिंदी में आ गए हैं, कोई इस शब्द में परिवर्तन नहीं हुआ है, वो तत्सम शब्द कहलाते हैं। जैसे अग्नि बोला जाता है हिंदी भाषा में, क्षेत्र बोला जाता है, वायु बोला जाता है, रात्रि बोला जाता है, सूर्य बोला जाता है, ये सभी संस्कृत शब्द है और डायरेक्ट हिंदी के बोलचाल में आपको उपयोग होते हैं, ठीक, ये आप जान रहे हैं। तो ये तत्सम शब्द कहलाते हैं जो संस्कृत से डायरेक्ट हिंदी में आ गए हैं।
ठीक, महत्वपूर्ण तत्सम शब्द आपके सामने स्क्रीन रोक कर देख लीजिए, जैसे चंद्र हुआ, मयूर हुआ, वधु हुआ, चर्म हुआ, ग्रीष्म हुआ, अकस्मात हुआ, आलस हुआ, कर्म हुआ, स्वर्ण, संगार, ये सभी जो है ये आपको महत्वपूर्ण तत्सम शब्द है। एक बार स्क्रीन आपको रोक कर देख लीजिए कौन कौन मुख्यतः है। यहाँ से क्वेश्चन बन जाता है, जैसे उज्जवल, उज्जवल भी क्या हो जाता है आपको संस्कृत शब्द है। अग्नि हुआ, अज्ञानी हुआ, गौ हुआ, नृत्य हुआ, ये सभी आपको तत्सम शब्द आते हैं, डायरेक्ट आपको संस्कृत से निकलकर हिंदी में आ गया है। ठीक, उसके बाद आता है तद्भव शब्द। अब यहाँ पर देख सकते हैं तद्भव शब्द किसे कहते हैं, तो जो शब्द रूप बदलने के बाद संस्कृत से हिंदी में आ गए हैं वो तद्भव कहलाते हैं। मीन्स कि ये भी संस्कृत से ही आए हैं लेकिन अपना रूप बदल दिए हैं और फिर ये हिंदी में आए हैं। ठीक, तो ये क्या कहलाते हैं, तद्भव शब्द। तो तत्सम और तद्भव में मात्र यही अंतर है कि तत्सम जो शब्द है वो डायरेक्ट संस्कृत से निकल कर आ गया है हिंदी में और वो शब्द भी संस्कृत जैसा लगता है, आप आराम से पहचान सकते हैं। और तद्भव में क्या होता है कि ये भी संस्कृत से ही आया है लेकिन ये अपना रूप बदल दिया है, ये अपना रूप बदल दिया है, जिसे हम लोग तद्भव शब्द कहते हैं। जैसे अग्नि से क्या बन गया है, अग्नि जो है ये संस्कृत शब्द है, जैसे ये तत्सम शब्द है और इसी से आग बन गया है, तो ये संस्कृत से बदल दिया है अपना रूप और हिंदी में उपयोग किया जाता है, तो आग क्या हो जाएगा, तद्भव हो जाएगा। ठीक, वैसे ही क्षेत्र से देखिए, क्षेत्र से क्या बन गया है, खेत बन गया है। रात्रि से क्या बन गया है, रात बन गया है। तो तत्सम से ही ये आपको क्या बन चुका है, तद्भव बना हुआ है। ये बात ध्यान में रखिएगा कि संस्कृत के ही अपना अपना रूप बदल दिया है तो वो तद्भव बन गया है, तो इसे याद रखिएगा। जैसे सूरज, सूरज क्या होगा, एक आपको तद्भव शब्द है। यही सूर्य, सूर्य क्या है, एक तत्सम शब्द है, ये याद रखिएगा। आगे देख लीजिए कुछ महत्वपूर्ण तद्भव शब्द, इसे स्क्रीन पर रोकिए और देख लीजिए यहाँ से। जैसे चांद हुआ, मोर हुआ, बहू, चमड़ा, आर्मी, अचानक, आलस, नकाम, सोना, सिंगार, कुआ, मौत, घी, ये सभी जो है इसमें आपको दिए हुए हैं। यहाँ पर रोक कर देख सकते हैं महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण तद्भव शब्द जहाँ से क्वेश्चन बने हुए हैं सभी मैंने यहाँ पर लिख दिया है। जैसे कोयल हुआ, सांप हुआ, सौ हुआ, नया हुआ, उजला, आग, अज्ञानी, गाय, नाच, बिजली, गाहक, ये सभी जो है ये आपको तद्भव शब्द कहलाते हैं। ये महत्वपूर्ण याद रखिएगा, तद्भव शब्द है और तत्सम वो कहलाते हैं जो संस्कृत से डायरेक्ट आ गए हैं। उसके बाद तीसरे पर आता है देशज शब्द। देशज, देशज मीन्स की देशीकरण होना ही होगा शब्द का। ठीक, तो ये आपको देशज आपको क्या होता है, जो शब्द क्षेत्रीय प्रभाव के कारण परिस्थिति और आवश्यकता अनुसार बनकर प्रचलित हो गए हों, यह देशज शब्द कहलाते हैं। ये परिस्थिति की आपको जो परिस्थिति है उस समय का और आवश्यकता अनुसार जो शब्द अपना रूप बदल लिए हैं आपको क्षेत्रीय प्रभाव के कारण, वही आपको देशज शब्द कहलाते हैं। ठीक, वो अपने देश में प्रचलित हुए हैं, बोलचाल में भी इस्तेमाल होते हैं। जैसे पगड़ी, पगड़ी आप देखिएगा नहीं आपको ये तद्भव है नहीं ये तत्सम शब्द है, ये क्या है, देशज शब्द है। गाड़ी हुआ, थैला हुआ, पेट हुआ, खटखटाना हुआ, आपको जलेबी हुआ, ये सभी क्या कहलाते हैं, ये आपको देशज शब्द कहलाते हैं। ठीक, वैसे जब देशज शब्द हो गया तो उसके बाद आता है विदेशज। विदेशी या विदेशज शब्द किसे कहते हैं, विदेशी जातियों के संपर्क से उनकी भाषा के बहुत से शब्द हिंदी भाषा में प्रचलित होने लगे हैं। ऐसे शब्द विदेशी या विदेशज शब्द कहलाते हैं, ठीक। इसकी विदेशी भाषी लोग जब आए संपर्क में देश के हमारे, तो उनके भी भाषा बहुत से हमारे हिंदी में मिल गया और वह भी भाषा आ गया जो कि विदेशी भाषा था, ठीक। और वैसे ही आपको जो शब्द होता है वो विदेशी शब्द कहलाते हैं, ठीक, जो आकर हिंदी में मिल गए। जैसे स्कूल, हम लोग बोलते हैं स्कूल, अनार बोलते हैं, आम बोलते हैं, कैंची बोलते हैं, अचार बोलते हैं, पुलिस बोलते हैं, टेलीफोन बोलते हैं, रिक्शा, ये सभी विदेशी शब्द हैं। अलग अलग जब विदेशी भारत के संपर्क में आए, ये सभी आपको बोलचाल भाषा आपको हिंदी में भी आपको देखने को मिल गया उनके संपर्क में आने के कारण ही। ऐसे ही कुछ विदेशी शब्द जो है अलग अलग विदेशी भाषा से जो आए हुए हैं उनका याद रखिएगा नाम, क्वेश्चन यहाँ से बन जाता है। जैसे अंग्रेजी, अंग्रेजी अंग्रेजी शब्द से क्या क्या आया है, तो कॉलेज हुआ, पेंसिल हुआ, रेडियो हुआ, टेलीविजन हुआ, डॉक्टर हुआ, लेटर बॉक्स हुआ, पेन हुआ, टिकट हुआ, मशीन हुआ, सिगरेट हुआ, साइकिल, बोतल आदि, ये सभी क्या होते हैं, अंग्रेजी शब्द के अंतर्गत आते हैं। फारसी शब्द, कुछ फारसी शब्द भी देख लीजिए यहाँ से। फारसी आपको पता है कि मुगल वंश की दरबारी भाषा फारसी था। अब यहाँ पर जो अनार हुआ, चश्मा, जमींदार, दुकान, दरबार, नमक, नमूना, बीमार, बर्फ, रुमाल, आदमी, चुगलखोर, गंदगी, चापलूसी, ये सभी जो शब्द है ये फारसी से हिंदी भाषा में आ गए हैं और आम देखिएगा बोलचाल भाषा में ये इस्तेमाल भी किए जाते हैं, ठीक। तो ये आपको फारसी हुए और फारसी भी एक विदेशी भाषा है और इसलिए इसे विदेशज के श्रेणी में रखा गया है। वैसे ही अरबी देखिए, अरबी में देख सकते हैं औलाद हुआ, अमीर हुआ, कत्ल, कलम, कानून, खत, फ़कीर, रिश्वत, औरत, कैदी, मालिक, गरीब, ये सभी अरबी भाषा से आए हुए हैं और ये आम चार आम आपको हिंदी भाषा में भी उपयोग किए जाते हैं, ठीक। वैसे तुर्की वाला देखिए, तुर्की से जो आया है कैंची हुआ, चाकू, तोप, बारूद, लाश, दरोगा, बहादुर आदि, ये सभी आपको तुर्की भाषा के अंतर्गत आते हैं और ये तुर्की से ही आपको देखिएगा ये जो आम बोलचाल हिंदी की भाषा है उसमें इस्तेमाल किया जाता है, ठीक। पुर्तगाली आप सभी लोगों को पता है कि सबसे पहला विदेशी था जो कि वास्को डिगामा था, चौदह सौ अंठानवे में आया था भारत कालीकट बंदरगाह केरल पर, और पुर्तगाली भी काफ़ी आए भारत के संपर्क में, तो उनका भाषा भी आया, आम जो बोलचाल भाषा था हिंदी में उनका भाषा घुल मिल गया और आज इस्तेमाल भी होता है। जैसे अचार हुआ, आलपिन हुआ, कारतूस हुआ, गमला, चाबी, तिजोरी, तौलिया, फीता, साबुन, तंबाकू, कॉफ़ी, कमीज आदि, ये सभी आपको देख सकते हैं। यहाँ पर कमीज़ होगा, यहाँ पर आदि में इसके और भी ऐसे बहुत से शब्द हैं। तो ये जब जो भी आए ये आपको जैसे आलपीन दे सकता है, आलपीन किस भाषा से शब्द है, तो ये पुर्तगाली से है। साबुन किसका है, तो पुर्तगाली का। तो ये आपको देख सकते हैं कि ये पुर्तगाली शब्द से हिंदी में आया हुआ है, ठीक। फ्रांसीसी देखिए, फ्रांसीसी भाषा से जैसे पुलिस हुआ, कार्टून हुआ, इंजीनियर, कर्फ्यू, बिगुल, ये सभी जो है ये फ्रांसीसी भाषा का शब्द हिंदी भाषा में आ गया है। वैसे चीनी का देखिए, चीनी जो चीनी चीनी लोग हैं चाइना वाला, उनका भी देखिए तूफान हुआ, लीची हुआ, चाय हुआ, पटाखा हुआ, ये सभी चीनी लोगों का है और ये आपको भारतीय भाषा में मिलेगा, ठीक। वैसे ही यूनानी देखिए, टेलीविज़न, टेलीग्राफ, एटम, डेल्टा आदि, ये यूनानी लोगों का है, ठीक। और जापानी से रिक्शा एक याद रखिएगा, यहाँ से क्वेश्चन बनता है। तो ये विदेशी भाषा जो भी था यह हमारे देश में आ गया और प्रचलित हो गया, ठीक। आप देख सकते हैं इसे। अब चलिए मैं आपको कुछ क्वेश्चन करा देता हूँ जो कि यहाँ से पूछा जाता है, ठीक। तो चलिए सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने है कि अपील शब्द है, अपील कैसा शब्द है आपको बताना है। तद्भव है, तत्सम है, देशज है, विदेशज है, ये कैसा शब्द है बताइए अपील। तो अभी मैंने बताया कि अपील एक कैसा शब्द है, तो बताइए। तो अपील जो है ये एक विदेशज शब्द है, क्या है, विदेशज। तो पहले के आंसर हो जाएगा ए। क्वेश्चन नंबर दूसरा है, मगही शब्द है, मगही कैसा शब्द है आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर दो है कि मगही कैसा शब्द है, तो मगही देशज शब्द है। मगही पान भी सुने होंगे, ठीक, तो ये देशज शब्द है। संधि शब्द बताइए, संधि कैसा शब्द है, जो संधि है ये कैसा शब्द है, तो संधि जो हो जाएगा ये तत्सम हो जाएगा, ये डायरेक्ट संस्कृत से निकल कर आया है, ये तत्सम शब्द हो जाएगा, ठीक, ये याद रखिएगा, तीसरे के सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौथा देखिए, लोटा शब्द, लोटा, जलेबी, ये सब कैसा शब्द है ये आपको बताना है। लोटा कैसा शब्द है, तो ये है आपको देशज शब्द, हमारे देश के अंदर ही क्षेत्रीय आपको जो बाउंड्री होता है उसके अंदर बोला जाता है ये, ठीक, तो ये देशज शब्द है और लोटा ये आंसर हो जाएगा। पांचवा देखिए कि फाइव देखिए क्वेश्चन, निम्न में से तत्सम शब्द छांट कर बताइए, इसमें से कौन सा तत्सम शब्द है ये बताइए। इसकी जो डायरेक्ट संस्कृत से आ गया है, हिंदी में इस्तेमाल हो रहा है, वो आपको बताना है। इसका आंसर क्या हो जाएगा, पढ़ कर देखिए, पढ़ कर देखिएगा तो जो घोटक है, घोटक यहाँ पर देख सकते हैं, ये एक क्या है, तो ये तत्सम शब्द है। वैसे क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, निम्न में कौन सा शब्द तुर्की भाषा का है, इसमें से बताना है कि कौन सा शब्द है जो कि तुर्की भाषा से है, ठीक, तो ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, तो ये आपको कैंची, कैंची देखिएगा, ये तुर्क लोगों का है, तुर्की भाषा से है और ये हिंदी में आ गया है, ठीक, ऊपर मैंने आपको बताया भी। सातवां देखिए, नीचे दिए गए विकल्प में से तत्सम शब्द का चयन कीजिए। तत्सम शब्द का आपको चयन करना है, नीचे विकल्प दिया हुआ है, इसमें से आपको बताना है तत्सम शब्द। ये देखिए, तो इसमें हो जाएगा सेवन के आंसर हो जाएगा बी, गोधूम। गोधूम क्या हो जाएगा, एक तत्सम शब्द है, ठीक, और ये याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर एट देखिए, नीचे दिए गए विकल्प में से तद्भव शब्द का चयन कीजिए। तद्भव शब्द कौन सा होगा, ठीक, तद्भव शब्द इसमें से कौन होगा ये बताना है आपको, तो ये हो जाएगा मुंह। बाकी मर्म, बैंक, प्रलाप, ये आपको तद्भव नहीं होंगे, तद्भव शब्द हो जाएंगे मुंह, ये याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ देखिए, कौन सा शब्द देशज देशज नहीं है, इसमें से बताना है कि कौन सा शब्द है जो देशज नहीं है, मीन्स कि हमारे देश का नहीं है, कौन सा, मीन्स कि विदेशज होना चाहिए, ये कौन सा शब्द है, यहाँ पर आपको बताना चाहिए कि ये कौन सा शब्द है देशज। देखिए चार भाग होता है, तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशज। तो देशज नहीं है तो वो तत्सम भी हो सकता है, विदेशज भी हो सकता है, ये याद रखिएगा। और यहाँ पर तद्भव भी हो सकता है। तो ढोर, डिबरी, पगड़ी, ये आपको तीनों क्या हो जाएंगे, देशज हो जाएंगे। बाकी पुष्कर जो हो जाएगा, पुष्कर जो है ये आपको तत्सम शब्द हो जाएगा, पुष्कर क्या हो जाएगा, तत्सम शब्द हो जाएगा, ठीक, ये याद रखिएगा। दसवां देखिए, वानर का तद्भव रूप है, वानर का तद्भव रूप क्या होगा ये आपको बताना है। क्वेश्चन दस है कि वानर का तद्भव रूप, तो वानर का तद्भव आपको हो जाएगा क्या बताइए, क्वेश्चन नंबर दस का हो जाएगा यहाँ पर बंदर। वानर जो है यह को तत्सम है और इसका तद्भव जो हो जाएगा ये बंदर हो जाएगा, तो दस का आंसर ए हो जाएगा। ये टोटल मैंने दस क्वेश्चन आपको इसमें से करा दिया और ये बहुत महत्वपूर्ण चैप्टर है, यहाँ से बार बार क्वेश्चन आते हैं। उपसर्ग किसे कहते हैं सबसे पहले ये हम देखते हैं, ठीक। उपसर्ग, इसका परिभाषा देख लीजिए, बहुत साधारण तरीके से मैं आपको बताऊंगा। उपसर्ग ऐसे शब्दांश जो किसी शब्द के पूर्व जुड़कर उसके अर्थ में परिवर्तन कर देते हैं या उसके अर्थ में विशेषता ला देते हैं। अर्थ में परिवर्तन कर देगा या अर्थ में विशेषता ला देगा। यहाँ पर सबसे महत्वपूर्ण जानने वाला ये बात है कि ये शब्द के पहले जुटता है, शब्द के पहले जुटता है, ये जरूर याद रखिएगा, आपसे पूछता है, ठीक। जैसे उप जोड़ गया है कार में, उप जोड़ गया है कार में तो क्या बन गया है, उपकार बन गया है, ठीक। यहाँ पर देख सकते हैं, तो यहाँ पर उप जो हो जाएगा ये क्या हो जाएगा, उपसर्ग हो जाएगा, ठीक। उपसर्ग जो शब्द के पहले जोड़कर शाब्दिक अर्थ में परिवर्तन कर देते हैं, जैसे कार में उप जुड़ गया है तो उपकार हो गया है, ठीक। हिंदी भाषा में प्रयुक्त होने वाला उपसर्ग मुख्य रूप से तीन भागों में, ये पूछ सकता है कि मुख्य रूप से कितने भागों में, तीन भागों में विभाजित किया जाता है, मात्र यही पूछ सकता है कौन कौन भाग का नाम पूछ सकता है, ठीक, ये याद रखिएगा। जैसे संस्कृत के कुछ उपसर्ग होते हैं, हिंदी के कुछ उपसर्ग होते हैं और आगत उपसर्ग, यहाँ पर देख सकते हैं कुछ आगत उपसर्ग होते हैं। तो ये आपको तीन भागों में मुख्यतः उपसर्ग का उपयोग किया जाता है हिंदी में, ये बात ध्यान में रखिएगा, ठीक। अब चलते हैं प्रत्यय की ओर। प्रत्यय यहाँ से भी बनता है प्रश्न। प्रत्यय देखिए, सीधे उपसर्ग के उल्टा प्रत्यय होता है। क्या होता है, परिभाषा देख लीजिए। वे शब्द जो दूसरे शब्द के अंत में जुड़कर अपनी प्रकृति के अनुसार शब्द के अर्थ में परिवर्तन कर देते हैं। तो प्रत्यय क्या करता है, शब्द के अंत में जुड़ता है, याद रखिएगा। उपसर्ग क्या करता है, शब्द के पहले जुड़ता है, और दोनों का काम क्या है, शब्द में अर्थ बदल देना, मीन्स कि शब्द का आर्थिक मतलब कि उसका मीनिंग जो है बदल देना, शब्द का अर्थ क्या कर देना, परिवर्तन कर देना, ये ध्यान में रखिएगा। अब यहाँ पर देखिए प्रत्यय का कैसे बना है, तो प्रत्यय जो शब्द है ये दो शब्दों से मिलकर बना है, प्रति धन अय, प्रति और अय से मिलकर बना है प्रत्यय। और यहाँ पर देखिएगा प्रति का मतलब क्या होता है, साथ में। प्रति का मतलब होता है साथ में लेकिन बाद में, साथ में तो होगा लेकिन बाद में होगा, ठीक। और अय का अर्थ होता है चलने वाला, इसका मतलब कि प्रत्यय का अर्थ होता है साथ में पर बाद में चलने वाला, साथ में चलेगा लेकिन बाद में चले, बाद में लगे मतलब चलने वाला, ठीक। ये होता है आपको प्रत्यय का अर्थ। बहुत साधारण तरीका से मैं आपको बताया, आप समझ गए होंगे। यहाँ पर देखिए, जिन शब्दों का स्वतंत्र अस्तित्व नहीं होता वे किसी शब्द के पीछे लगकर उसके अर्थ में परिवर्तन कर देते हैं, ठीक। जो कोई स्वतंत्र उसका अस्तित्व नहीं होता वो किसी शब्द के पीछे लग जाएंगे और उसके अर्थ में ही पूरी तरीके से परिवर्तन कर देंगे। प्रत्यय का अपना अर्थ नहीं होता है, ये ध्यान में रखिएगा। प्रत्यय का कोई अपना अर्थ हो, नहीं होता है और न ही इनका कोई स्वतंत्र अस्तित्व होता है प्रत्यय का। तो दो चीज़ मैंने आपको पढ़ाया यहाँ पर, ठीक। यहाँ पर प्रत्यय का उदाहरण देखिएगा, ये देख लीजिए, सामाजिक, सामाजिक शब्द में समाज में एक लग गया है तो ये सामाजिक शब्द बन गया है, तो एक यहाँ पर जो हो जाएगा ये क्या होगा, प्रत्यय होगा। वैसे आप देख सकते हैं सुगंधित, सुगंध में इत लग गया है तो ये हो गया है क्या, सुगंधित। इत का और इक का कोई अपना शाब्दिक अर्थ नहीं है, ये आपको शब्द के अंत में लगता है तो उसका अर्थ पूरा बदल दे रहा है, ठीक। भूलना, अक्कड़, अक्कड़ का कोई आपको शाब्दिक अर्थ नहीं होता, लेकिन भूलना के साथ आपको लग जाए मतलब कि उसके पीछे में तो भुलक्कड़ हो जाता है, जो भूलने वाला भुलक्कड़, ठीक। ये मीठा धन आस, मिठास हो जाएगा, ठीक। तो ये जो लोहा लोहा धन आर, लोहार, मतलब यह आपको क्या हो जाएगा, प्रत्यय हो जाएगा। तो दो चीज मैंने पढ़ाया आपको, उपसर्ग जो शब्द के पहले लगकर शाब्दिक अर्थ बदल दे, प्रत्यय जो शब्द के अंत में लगकर उसका शाब्दिक अर्थ बदल दे। चलिए अब टेस्ट दीजिए कि कितने अच्छे तरीका से आपने ध्यान से देखा वीडियो, ठीक। ये सभी क्वेश्चन आपको ध्यानपूर्वक देखना है और ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं एग्जाम हॉल में, ठीक। देखिए उपसर्ग का प्रयोग होता है, उपसर्ग का प्रयोग होता है ये आपको बताना है। तो उपसर्ग का प्रयोग कहाँ होता है, तो शब्द के शुरू में, शब्द के शुरू में लगता है उपसर्ग, ठीक। जो धातु या शब्द, जो धातु या शब्द के अंत में जोड़ा जाता है उसे क्या कहते हैं, जो धातु या शब्द के अंत में जोड़ा जाता है उसे क्या कहते हैं, जो अंत में लगता है शब्द के उसे प्रत्यय बोला जाता है। क्या बोला जाता है, प्रत्यय बोला जाता है, ठीक। शब्द के अंत में लगेगा तो प्रत्यय, और शब्द के पहले लगेगा और शाब्दिक अर्थ बदल देगा तो शब्द के जो पहले वाला शब्द लगता है वो आपको उपसर्ग होता है, और जो लास्ट वाला जो शब्द लगकर शाब्दिक अर्थ बदलेगा वो प्रत्यय होता है, ठीक। ये ध्यान में रखिएगा। प्रख्यात में प्रयुक्त उपसर्ग है, प्रख्यात जो है इसमें प्रयुक्त उपसर्ग कौन सा है ये आपको बताना है। तो इसमें है प्रख्यात, ख्यात में आपको प्र लगा हुआ है, उपसर्ग आपको प्रख्यात ये बन चुका है, ठीक, ये ध्यान में रखिएगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, लेखक शब्द में, लेखक शब्द के अंत में कौन सा प्रत्यय लगा है। प्रत्यय लगेगा तो ओबीसी सी बात है अंत ही में लगेगा। लेखक तो ये कौन लगा है ये आपको बताना है। तो लेख में आपको क्या लगा है, यहाँ पर देख सकते हैं ये लगा है अक, लेख में अक लगा है तो लेखक हो गया है, ठीक। तो फोर के आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, निम्न में से किस शब्द में प्रत्यय लगा हुआ है, इसमें से बताना है कि कौन सा शब्द है जिसमें प्रत्यय लगा हुआ है पहले से ही, ठीक। तो यहाँ पर देखिएगा इसका आंसर हो जाएगा डी। डी क्यों होगा, तो जादू में गर लगा हुआ है, लास्ट में लगा है प्रत्यय, जो गर लगा हुआ है ये जादू में, तो जादूगर बन गया है, ठीक, ये ध्यान में रखिएगा, ये पूछ सकता है। फाइव के आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, डी। क्वेश्चन नंबर सिक्स के अनुवाद में प्रयुक्त उपसर्ग है। उपसर्ग वही जो शब्द के पहले लगता है और शाब्दिक अर्थ बदल देता है। तो अनुवाद में प्रयुक्त उपसर्ग कौन सा है ये आपको बताना है। तो अनुवाद में जो प्रयुक्त उपसर्ग हो जाएगा ये आपको वाद में अनु लग गया है तो अनुवाद बन चुका है, ठीक, तो ये आपको अनु हो जाएगा, ये आपको उपसर्ग। और आज का लास्ट क्वेश्चन देख लीजिए यहाँ से, और आंसर भी मैं नीचे लिख दिया हूँ, वो मिला लीजिएगा। किस शब्द में उपसर्ग का प्रयोग हुआ है, ये तो आप आराम से बता देंगे, आंसर दिखा ही दे दिया। किस शब्द में उपसर्ग का प्रयोग हुआ है ये आपको बताना है। तो उपसर्ग जो शब्द के पहले लगता है तो कार में उप लग गया है तो उपकार हो गया है। ये एग्जाम्पल में भी मैंने आपको बताया था, कार में उप लग गया है तो आपको उपकार हो गया, ठीक। तो ये आपको सेवन के आंसर ए हो जाएगा। टोटल मैंने क्वेश्चन कराया जो इससे रिलेटेड था, और ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं आसान आसान उपसर्ग और प्रत्यय से। सबसे पहले हम संज्ञा देखते हैं। संज्ञा का परिभाषा देख लीजिए यहाँ से। किसी जाति, द्रव्य, गुण, भाव, व्यक्ति, स्थान और क्रिया आदि के नाम को ही क्या कहा जाता है, संज्ञा। एक तरफ से संज्ञा जो होता है नाम को ही अलग अलग, जैसे जाति हुआ, द्रव्य हुआ, गुण हुआ, भाव हुआ, व्यक्ति हुआ, क्रिया हुआ, के नाम को ही हम लोग संज्ञा कहते हैं। जैसे पशु, पशु ये जाति हो गया, यहाँ पर देख सकते हैं। सुंदरता, सुंदरता क्या हुआ, गुण हो गया। व्यथा, यहाँ पर देख सकते हैं ये भाव हो गया। मोहन, मोहन क्या हो गया, व्यक्ति हो गया।
दिल्ली, दिल्ली क्या स्थान हो गया। मारना, मारना क्या हो गया, क्रिया हो गया, ठीक। तो ये आप देख सकते हैं कि अलग अलग नाम ही मात्र आपको दिया हुआ है, जैसे कि मोहन क्या हुआ, व्यक्ति का किसी का नाम हुआ नाम, तो एक तरफ से संज्ञा नाम ही होता है। संज्ञा के जो भेद होते हैं, मुख्यतः संज्ञा को पांच भागों में बांटा गया है। ये देख सकते हैं कि संज्ञा के पांच भेद हो, भेद होते हैं। सबसे पहले व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा, समूहवाचक संज्ञा, द्रव्यवाचक संज्ञा और भाववाचक संज्ञा, ठीक। अब यहाँ से अलग अलग दे सकते हैं, आपको ये पांचों का डिफरेंट पता होना चाहिए, क्योंकि डिफरेंट ही पूछता है, पूछता है इसमें से कौन से भाववाचक संज्ञा हुआ, ऐसे पूछ देता है। तो सबसे पहले हम लोग भाववाचक संज्ञा देख लेते हैं कि भाववाचक संज्ञा किसे कहा जाता है। जिस संज्ञा शब्द से पदार्थ की अवस्था, यहाँ पर देखिए पदार्थ की अवस्था, गुण दोष, भाव, दशा, धर्म आदि का बोध हो, उसे हम लोग भाववाचक संज्ञा कहते हैं। इससे क्या पता चलता है, उसका गुण दोष पता चलता है, भाव, दशा, धर्म, अवस्था, ये सब पता चलता है, उसे भाववाचक संज्ञा कहते हैं, ठीक। जैसे बुढ़ापा, मिठास, बचपन, मोटापा, चढ़ाई, थकावट, ठीक। ये पता क्या चल रहा है, तो यहाँ पर देख सकते हैं कि गुण पता चल रहा है, दोष पता चल रहा है, भाव पता चल रहा है, ठीक, और पदार्थ की अवस्था पता चल रहा है। इसे हम लोग भाववाचक संज्ञा बोलते हैं। भाववाचक संज्ञा के एग्जाम्पल देख लीजिएगा, बुढ़ापा, मिठास, बचपन, मोटापा, चढ़ाई, थकावट आदि, ठीक। उसके बाद आता है समूहवाचक संज्ञा। समूहवाचक संज्ञा देख लीजिए किसे कहता है। जब किसी संज्ञा शब्द से व्यक्ति वस्तु का समूह का बोध हो, नाम से ही पता चल रहा है समूहवाचक संज्ञा में इसकी किसी व्यक्ति के वस्तु, व्यक्ति या वस्तु के समूह का बोध हो, उसे समूहवाचक संज्ञा कहते हैं, ठीक। इसमें समूह का बोध होता है, ग्रुप का बोध होता है। जैसे परिवार, परिवार पूरे समूह जो परिवार के सदस्य होते हैं मिलाकर आपको कक्षा, सेना, भीड़, पुलिस, ये क्या होते हैं, ये सभी आपको समूहवाचक संज्ञा के अंतर्गत आते हैं। फिर से देख लीजिए, परिवार हुआ, कक्षा, सेना, भीड़, पुलिस, ये सभी आपको समूहवाचक संज्ञा के अंतर्गत आते हैं। तीसरे के अंतर्गत आता है द्रव्यवाचक संज्ञा। द्रव्यवाचक संज्ञा किसे कहते हैं? जब किसी संज्ञा शब्द से किसी द्रव्य का बोध हो उसे द्रव्यवाचक संज्ञा कहते हैं। क्या? तो जब किसी संज्ञा संज्ञा शब्द से किसी द्रव्य का बोध हो उसे द्रव्यवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे पानी हुआ, लोहा हुआ, तेल हुआ, घी हुआ, दाल हुआ, मतलब कि माप तोल करने वाले जो भी सामान होते हैं वो द्रव्यवाचक आपको संज्ञा में आ जाते हैं, ठीक। तो आपको तीसरे के आप देख सकते हैं कि द्रव्यवाचक संज्ञा में कौन कौन आ जाएंगे, तो पानी, लोहा, तेल, घी, दाल इत्यादि, ठीक। फिर आपको जातिवाचक संज्ञा, नाम से ही पता चल रहा है जातिवाचक संज्ञा, तो इसमें क्या होगा, किसी जाति का बोध होता है। मीन्स की जातिवाचक संज्ञा उसे कहते हैं जिसका नाम लेने से उस व्यक्ति या पदार्थ की जाति भर का बोध हो, मीन्स की पूरे जाति का बोध हो जाता है उस व्यक्ति का अगर नाम लेते हैं तो, ठीक। जैसे घोड़ा, तो पूरे घोड़े जाति का बोध हो रहा है। फूल, मनुष्य, किसी धर्म जाति जैसे गुर्जर, ठीक, ये आपको जातिवाचक में आते हैं, ठीक।
जातिवाचक संज्ञा से पूरे जाति का बोध होता है। फिर आपको व्यक्तिवाचक संज्ञा देख लीजिए, यहाँ से व्यक्तिवाचक संज्ञा किसे कहते हैं, तो जिन शब्दों से किसी खास व्यक्ति, स्थान अथवा वस्तु का नाम का बोध हो उसे व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। फिर से देख लीजिए, ये तो बहुत आसान है व्यक्तिवाचक संज्ञा। जिन शब्दों से किसी खास व्यक्ति, स्थान, वस्तु के नाम का बोध हो उसे व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। आपको व्यक्तिगत रूप से किसी के नाम, आपको स्थान हुआ या वस्तु के नाम हुआ, इसका बोध होता है, उसे व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे जयपुर हुआ, दिल्ली हुआ, भारत हुआ, रामायण हुआ, अमेरिका हुआ इत्यादि, ये सभी क्या हो जाएंगे, व्यक्तिवाचक संज्ञा के अंतर्गत आ जाते हैं। ठीक, तो संज्ञा के पांचों भेद और उसका क्या डिफरेंट है मैंने आपको बताया। संज्ञा के बाद आता है सर्वनाम। संज्ञा के बाद क्या आता है, सर्वनाम आता है, और यहाँ से भी क्वेश्चन बनते हैं। जैसे जिन शब्दों का प्रयोग संज्ञा के स्थान पर डायरेक्ट दे सकता है कि संज्ञा के स्थान पर किसका प्रयोग होता है, तो जिन शब्दों का प्रयोग संज्ञा के स्थान पर होता है उसे हम लोग क्या कहते हैं, सर्वनाम कहते हैं। ठीक, सर्वनाम। सर्वनाम का अगर आपको तोड़िएगा अलग अलग शब्दों में तो यहाँ देखिए स्वर मीन्स होता है सब और नाम मीन्स संज्ञा है, मीन्स की संज्ञा की जगह पर जिन शब्द का उपयोग किया जाता है वो सर्वनाम कहलाते हैं। जैसे मैं, तू, वह, आप, कोई, यह, ये, वे, हम, तुम, कुछ, कौन, क्या, जो, सो आदि, ये सभी आपको सर्वनाम शब्द होते हैं। अब सर्वनाम के भेद देखिए, सर्वनाम को भी मुख्यतः छह भेद में बांटा गया है। सर्वनाम को मुख्यतः छह भेद में बांटा गया है। संज्ञा को पांच भेद में, सर्वनाम को छह भेद में, याद रखिएगा। जैसे कि पुरुषवाचक सर्वनाम हुआ, निजवाचक सर्वनाम हुआ, निश्चयवाचक सर्वनाम हुआ, अनिश्चयवाचक सर्वनाम हुआ, संबंधवाचक सर्वनाम हुआ और फिर प्रश्नवाचक सर्वनाम हुआ। चलिए अलग अलग कर कर मैं आपको बता देता हूँ, डिफरेंट दे देता है इसमें से कौन से आपको अलग हुए आपको सर्वनाम चूज करने के लिए दे सकता है, तो ये सब आपको याद रहना चाहिए। जैसे पुरुषवाचक सर्वनाम, यहाँ पर देखिए पुरुषवाचक, तो जिन सर्वनाम शब्दों से किसी व्यक्ति का बोध हो, किसी क्या हो, व्यक्ति का बोध हो, उन्हें पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं। पुरुषवाचक सर्वनाम पुरुषों, पुरुषों के जगह स्त्री पुरुष दोनों हो सकते हैं, के नाम के बदले आते हैं। ठीक, जैसे मैं आता हूँ, मैं आता हूँ, तुम जाते हो, ये सभी क्या हो जाएंगे, पुरुषवाचक सर्वनाम के अंतर्गत आ जाते हैं। मैं हुआ, तुम हुआ, ये सभी पुरुषवाचक सर्वनाम है। ठीक, अब पुरुषवाचक सर्वनाम भी तीन प्रकार के होते हैं और ये डिफरेंट पूछ देता है तीनों का। ठीक, पुरुषवाचक सर्वनाम भी तीन प्रकार के होते हैं, उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष और अन्य पुरुष, ये तीन आपको पुरुष है, ये याद रखिएगा। जैसे उत्तम पुरुष किसे कहते हैं, तो जिन सर्वनामों का प्रयोग बोलने वाला अपने लिए करता है उन्हें उत्तम पुरुष कहते हैं। जैसे मैं बोल रहा हूं, मैं अपने लिए जब उपयोग करूंगा तो मैं आपको उत्तम पुरुष में आऊंगा। जैसे कि मैं, मैं, मैं जो होता, मैं हुआ, हम हुआ, मुझको हुआ, हमारी, मैंने, मेरा, मुझे, ये सभी शब्द क्या हो जाते हैं, उत्तम पुरुष, क्योंकि मैं खुद अपने लिए इस्तेमाल कर रहा हूँ। ठीक, तो ये उत्तम पुरुष के अंतर्गत आते हैं। मध्यम पुरुष देख लीजिए, जिन सर्वनामों का प्रयोग सुनने वालों के लिए किया जाता है उन्हें मध्यम पुरुष कहा जाता है। जैसे कि मैं बना रहा हूं तो मैं तो हो गया आपको उत्तम पुरुष, आप सुन रहे हैं ना, जैसे जो वीडियो देख रहे हैं आप सुन रहे हैं तो आप हो गए मध्यम पुरुष। जैसे तुम, तुम्हें, आप, तुम्हारे, तुमने, आपने, ये सभी क्या हो जाएंगे, मध्यम पुरुष के अंतर्गत आ जाते हैं, क्योंकि जब सुनने वाले के लिए कोई आपको शब्द का इस्तेमाल किया जाता है संज्ञा की जगह पर जो सर्वनाम होता है तो वो मध्यम पुरुष के अंतर्गत आता है। ठीक, अन अन पुरुष देखिए, अन्य पुरुष में क्या होगा, जिन सर्वनाम शब्दों का प्रयोग किसी अन्य व्यक्ति के लिए किया जाता है उन्हें अन्य पुरुष कहा जाता है। अन्य व्यक्ति के लिए किया जाता है, जैसे वे, यह, वह, इनका, इन्हें, उसे, उन्होंने, इनसे, उनसे, ये सब आपको किसके अंतर्गत आ जाता है, अन्य पुरुष के अंतर्गत आता है, ठीक। तो याद रखिएगा तीन भाग, उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष और अन्य पुरुष, ठीक। ये किसका है आपको, तो पुरुषवाचक सर्वनाम का आपको अलग अलग भाग दिया है तीन भाग में, ठीक। फिर आपको आता है दूसरे पर निजवाचक सर्वनाम। निजवाचक, देखिए निज मतलब निजी से ही आपको निकला हुआ है, तो देखिए निजवाचक सर्वनाम में क्या क्या हो जाएगा, आप, स्वयं, खुद होता है, ठीक। निजी तो आप निज में इसकी खुद हुआ या स्वयं हुआ या आप हुए, ठीक। इसका प्रयोग हम अपने आप के लिए करते हैं, किसके लिए, अपने आप के लिए, ठीक। जैसे यहाँ पर देख सकते हैं राम वहां स्वयं चला गया, राम वहां क्या चला गया, स्वयं, स्वयं यहाँ पर क्या हो गया, खुद के लिए कर रहा है, ठीक। तो ये चला गया, ये आपको ईश्वर भी उन्हीं के साथ देते हैं जो अपनी मदद करते हैं, क्या, जो अपनी, तो ये भी क्या होगा, अपनी, स्वयं, ये सब आपको किस क्या हो जाता है, निजवाचक सर्वनाम के अंतर्गत आ जाता है। फिर आपको तीसरे पर होता है निश्चयवाचक सर्वनाम। निश्चयवाचक सर्वनाम में क्या होता है, निश्चयवाचक सर्वनाम का प्रयोग किसी संज्ञा को निश्चित करने के लिए किया जाता है। किसी संज्ञा को निश्चित करने के लिए आपको कि डेफिनेट, ये डेफिनेट यही ही होगा संज्ञा, आपको उस, उस संज्ञा की जगह पर जो शब्द का इस्तेमाल किया जाता है वो सर्वनाम होता है निश्चित करने के लिए, ठीक। तो जैसे ये मेरी पुस्तक है, मेरी मीन्स कि अब मैं निश्चित कर रहा हूँ कि नहीं ये मेरा है, ठीक, मेरी पुस्तक। वह मंदिर है, वो निश्चित कर रहा है कि क्या वह क्या है, एक मंदिर है, ठीक। तो ये आपको निजवाचक सर्वनाम में आ जाएंगे। जैसे यहाँ पर कौन हो जाएगा, या मेरी, वह, ये आपको कौन से निजवाचक सर्वनाम में आ जाएंगे। अनिश्चयवाचक, देखिए निश्चयवाचक के सर्वनाम के बाद अनिश्चयवाचक आपको सर्वनाम देख लीजिए। निश्चय का देखिए ये माफ कीजिएगा, ये निश्चयवाचक सर्वनाम के अंतर्गत आ जाएंगे। जैसे कि मेरी, मेरा, मैं बता रहा हूँ कि मेरा पुस्तक है, ठीक, वह मंदिर है, तो बताया जा रहा है कि नहीं वो मंदिर है, ये निश्चय निश्चित होगा। अनिश्चय, ठीक, सीधे निश्चित को उल्टा हो जाता है। अनिश्चयवाचक सर्वनाम, जिस सर्वनाम शब्द से किसी निश्चित व्यक्ति या वस्तु का बोध ना हो उन्हें अनिश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। इसमें क्या होता है, किसी निश्चित व्यक्ति या वस्तु का बोध ना होता है उसे अनिश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे कोई, कुछ, किसी आदि, ये कोई आपको क्या हो जाता है अनिश्चयवाचक। जैसे कुछ खा लेना, कुछ खा लेना मतलब पता नहीं चल रहा है कितना खाना है, ठीक। कुछ काम करो, इसके कितना काम करना है पता नहीं चल रहा है, ठीक। तो ये अनिश्चयवाचक सर्वनाम के अंतर्गत आ जाता है। फिर उसके बाद आता है संबंधवाचक सर्वनाम। संबंधवाचक सर्वनाम में क्या है, तो यहाँ पर देखिए संबंधवाचक सर्वनाम में जो, सो, जैसा, वैसा होता है। ये आपको कौन से जो हुआ, सो हुआ, जैसा हुआ, वैसा हुआ, ये होते हैं। इसका प्रयोग वाक्य में संबंध स्थापित करने के लिए होता है, इसलिए इसका नाम क्या है, संबंधवाचक सर्वनाम है, ठीक। जैसे जो सोएगा सो खोएगा, जो सोएगा, यहाँ पर देखिए सो क्या कर देगा, खोएगा, तो यहाँ पर संबंध स्थापित किया जा रहा है कि जो सोगा वो खो जाएगा, ठीक। जो करेगा सो भरेगा, जो करेगा वही भरेगा, ठीक, ये आपको संबंध बता रहा है। जो जागेगा सो पा, पाओगा, ठीक, तो ये आपको संबंधवाचक सर्वनाम है।
ये याद रखिएगा। जो परिश्रम करते हैं वही सुखी होते हैं, तो ये आपको संबंध बता रहा है, जो परिश्रम करेंगे वो सुखी होंगे। फिर आपको लास्ट में देखिए प्रश्नवाचक सर्वनाम, नाम से ही पता चल रहा है प्रश्नवाचक सर्वनाम। जिस सर्वनाम का प्रयोग प्रश्न करने के लिए किया जाता है वो प्रश्नवाचक सर्वनाम होता है, ठीक। जैसे कि आपने क्या खाया, क्या यहाँ पर प्रश्न आ रहा है, तो ये प्रश्नवाचक सर्वनाम हुआ। बाहर कौन खड़ा है, तो कौन आया, तो यहाँ पर आपको प्रश्नवाचक। टोकरी में क्या रखा है, तो टोकरी में क्या रखा है, तो यहाँ पर क्या ये हो गया, ये प्रश्नवाचक सर्वनाम के अंतर्गत आ गया। तो ये मैंने आपको संज्ञा सर्वनाम कराया। अब आपसे क्वेश्चन में जल्दी जल्दी करा देता हूँ कि क्वेश्चन कैसा आता है। जैसे निम्न में से भाववाचक संज्ञा कौन सी है, जो भाव प्रकट करे, निम्न में से भाववाचक संज्ञा कौन सा होगा, ये शत्रुता, मित्रता, बंधुता, ये सभी क्या हो जाते हैं, भाववाचक संज्ञा के अंतर्गत आता है। तो पहले के आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दूसरा देखिए, अर्थ के विचार से संज्ञा कितने प्रकार के होते हैं, अर्थ के विचार से संज्ञा कितने प्रकार के होते हैं ये आपको बताना है, ठीक। देखिए कुछ ढोलक बजने लगा तो मैं रोकता हूँ वीडियो अभी। चलिए हम लोग क्वेश्चन दो देख रहे थे कि अर्थ के विचार से संज्ञा कितने प्रकार के होते हैं। तो अर्थ के विचार से संज्ञा जो होते हैं ये पांच प्रकार के होते हैं। संज्ञा कितने प्रकार के होते हैं, पांच प्रकार के होते हैं। और सर्वनाम कितने प्रकार के होते हैं, छह प्रकार के होते हैं, ठीक। अब देखिए यहाँ पर संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होने वाले शब्द को क्या कहते हैं, तो संज्ञा के स्थान पर जब प्रयुक्त होने वाला शब्द क्या कहलाता है, यहाँ पर देख लीजिएगा, ऑप्शन सभी देख लीजिए, यहाँ पर सर्वनाम कहलाता है। संज्ञा के जगह पर जो प्रयुक्त होता है वो सर्वनाम कहलाता है, ठीक। मुझे किस प्रकार का सर्वनाम है, ये मुझे जो है ये किस प्रकार का सर्वनाम है ये आपको बताना है। तो पुरुषवाचक सर्वनाम में मैंने बताया था कि उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष और अन्य पुरुष, तीन प्रकार के आपको पुरुषवाचक सर्वनाम को बांटा गया है, ठीक। तो ये उत्तम पुरुष के अंतर्गत मैं, मुझे, ये क्या आ जाते हैं, उत्तम पुरुष के अंतर्गत आ जाते हैं, ठीक। तो इसके आंसर फोर के आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। क्वेश्चन फाइव देखिए, निश्चयवाचक सर्वनाम कौन सा है, इसमें से बताना है कि निश्चयवाचक सर्वनाम कौन सा है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, तो निश्चय जो निश्चित बताता है, यह यह मेरा घर है, तो ये आपको क्या हुआ, यह जो होगा ये निश्चयवाचक सर्वनाम के अंतर्गत आएगा, ठीक। तो फाइव के आंसर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, इनमें अनिश्चयवाचक सर्वनाम कौन सा है, तो किसी निश्चित वस्तु या स्थान का बोध नहीं होता हो, ठीक, वो अनिश्चयवाचक सर्वनाम कहलाता है कि निश्चितता का बोध नहीं होता हो। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, कोई, कोई हुआ, कुछ हुआ, ये सब जो हो जाता है ये अनिश्चयवाचक सर्वनाम के अंतर्गत आ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर सात देखिए, जातिवाचक संज्ञा बताइए, इसमें से कौन सी जातिवाचक संज्ञा है ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर सेवन है, तो जातिवाचक संज्ञा क्या हो जाएगा, लड़का, लड़का पूरे लड़के जाति का बोध करा है, लड़की पूरे लड़की जाति का बोध कराता है, ठीक। तो लड़का आपको जातिवाचक संज्ञा हो गया, ठीक। समूहवाचक संज्ञा के अंतर्गत सेना आ जाएगा, ये याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर एट है और आज का लास्ट क्वेश्चन कि भाववाचक संज्ञा इनमें से बना, भाववाचक संज्ञा बनाइए, ठीक। इसमें से कौन से भाववाचक संज्ञा बनेगा ये आपको बताना है, ठीक। तो जो लड़कपन हो जाएगा, लड़का से लड़कपन जो हो जाएगा ये आपको भाववाचक संज्ञा होगा, ठीक। तो एट के आंसर सी हो जाएगा। टोटल मैंने आठ क्वेश्चन कराया, ठीक। क्रिया से हम लोग शुरुआत करते हैं। हिंदी व्याकरण में क्रिया किसे कहते हैं, इंग्लिश में इसे वर्ब बोला जाता है। परिभाषा देख लीजिए, जिस शब्द से किसी काम का करना या होना समझा जाए उसे क्रिया कहा जाता है। किसी का किसी काम करना या होना समझा जाए उसे क्रिया कहा जाता है। जैसे हुआ पढ़ना, खाना, पीना, जाना इत्यादि, ये सभी क्या हो जाएंगे, ये क्रिया हो जाएंगे। क्रिया जो होता है ये मूल धातु में अगर प्रत्यय लग जाता है तो वो क्रिया बनता है। मूल धातु है उसमें अगर प्रत्यय, प्रत्यय मैंने आपको पढ़ा रखा है कि जो शब्द के अंत में लगे तो मूल धातु के शब्द में अगर प्रत्यय लग जाता है तो वो क्रिया हो जाता है। ठीक, मूल धातुओं में कुछ प्रत्ययों का प्रयोग कर कर क्रिया बताई जाती है, इसलिए मूल धातु को क्रिया का मूल अंश कहा जाता है या मूल रूप कहा जाता है। ठीक है, क्रिया का मूल अंश कहा जाता है मूल धातु को, यह ध्यान में रखिएगा। जैसे यहाँ पर देख सकते हैं कि मूल धातु चल हुआ, उसमें आपको प्रत्यय लग गया आना, तो चलना हो गया। मूल धातु फिर हुआ, उसमें प्रत्यय लग गया आना, तो फिरना हो गया। ओट प्लस आना, उठना, ये देख सकते हैं। ये क्रिया दो, क्रिया के जो भेद होते हैं दो भेद होते हैं। क्रिया के जो भेद होते हैं दो भेद होते हैं सामान्य हिंदी व्याकरण में। एक आपको देखिएगा सकर्मक क्रिया होता है, एक अकर्मक क्रिया। और यहाँ से बार बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो सकर्मक क्रिया किसे कहते हैं? जो क्रिया कर्म के साथ आती हो, अर्थात जिस क्रिया का फल कर्ता को छोड़कर कर्म पर पड़ता हो उसे सकर्मक क्रिया कहा जाता है। इसमें कर्म जरूर होगा, सकर्मक क्रिया में कर्म जरूर होगा। कर्म को क्या बोला जाता है? ऑब्जेक्ट बोला जाता है। ठीक है, ये ध्यान में रखिएगा। तो ये सकर्मक क्रिया में क्या होता है, कोई भी क्रिया का फल क्या पड़ता है, कर्म पर पड़ता है, ये ध्यान में रखिएगा। जैसे फिर से देख लीजिए, जो क्रिया कर्म के साथ आती हो, इसकी ऑब्जेक्ट के साथ ये तो आएगी ही, और जिस क्रिया का फल कर्ता को छोड़कर, मीन्स कि सब्जेक्ट पर नहीं, कर्ता को छोड़कर कर्म पर पड़ता हो उसे सकर्मक क्रिया कहते हैं। जैसे राम पानी पीता है, राम पानी पीता है, पानी क्रिया के साथ कर्म क्या आया है, यहाँ पर देख सकते हैं पीना, पीना क्रिया के साथ पानी आया है। जैसे कि क्या पीता है, यहाँ पर अगर क्या आप लगाते हैं ना तो आपको समझ में आ जाता है आपको ऑब्जेक्ट क्या है मीन्स की। ठीक, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये कर्म आपको क्या है, क्रिया तो है पीना पानी, और आपको क्या पीता है पूछ सकता है, क्या पीता है तो पानी। ठीक, तो पानी क्या हो जाएगा यहाँ पर आपको ऑब्जेक्ट हो जाएगा मीन्स की कर्म हो जाएगा। और कभी भी आएगा क्रिया कर्म के साथ तो वो सकर्मक क्रिया के साथ आएगा। बस चलाई जाती है, क्या चलाई जाती है, बस चलाई जाती है। सीता गीत गाती है, क्या गाती है, यहाँ गाती जो हुआ आपको तो हो गया कर्म, और यहाँ पर क्या जोड़ दीजिएगा तो गीत निकल कर आ जाएगा, मीन्स की ऑब्जेक्ट निकल कर आ जाएगा, मीन्स की यहाँ पर कर्म निकल कर आ जाएगा। ठीक, और कर्म के साथ जब क्रिया आता है और कर्म पर ही क्रिया का प्रभाव पड़ता है तो उसे सकर्मक क्रिया बोला जाता है। ठीक, सकर्मक क्रिया देखिए, सकर्मक मीन्स की कर्म पर क्रिया का प्रभाव पड़ रहा है। अकर्मक, अब अकर्मक मीन्स की कहाँ पर आता है, अकर्मक किसे कहा जाता है, अकर्मक क्रिया के साथ कर्म नहीं आता है, क्या नहीं आता है, कर्म नहीं। अकर्मक यहाँ पर देख सकते हैं अ शुरू में ही जुट गया है तो कर्म नहीं आता है, तथा उसका फल कर्ता पर पड़ता है। किस पर, जब कर्म नहीं आएगा तो फल किस पर पड़ेगा, कर्ता पर करेगा। कब भाई की क्रिया करने के लिए कोई तो कोई होगा ना, तो ये आपको कर्ता पर पड़ेगा, अकर्मक क्रिया कहलाता है। ठीक, मैंने आपको सकर्मक पर क्या बताया कि क्रिया का फल किस पर पड़ता है, कर्म पर, और अकर्मक पर क्या पड़ता है, कर्ता पर पड़ता है। जैसे सोहन हंसता है, सोहन हंसता है, कौन हंसता है, सोहन हंसता है, तो ये आप सब्जेक्ट यहाँ पर निकल कर आ गया सोहन। राम कुर्सी पर बैठा है, कौन बैठा है, बैठना तो आपको क्रिया हुआ ना, तो कौन बैठा है, राम बैठा है कुर्सी पर। ठीक, राम गाता है, कौन गाता है? राम गाता है। तो कर्म का अभाव है तथा गाता है क्रिया के साथ फल किसका पड़ रहा है? क्रिया जो है आपको गाता, इस पर आपको राम पर पड़ रहा है। राम क्या सब्जेक्ट है, ठीक। तो ये आपको कभी भी आप देखिएगा अकर्मक क्रिया में, अकर्मक नाम से ही पता चल रहा है कि कर्म का प्रभाव सब्जेक्ट पर पड़ता है। सकर्मक क्रिया में कर्म जो है वो आपका प्रभाव किस पर पड़ेगा? ऑब्जेक्ट पर पड़ेगा। मीन्स की आपको याद रखिएगा सब्जेक्ट को क्या बोला जाता है, यहाँ पर देख सकते हैं ये फल देखिए कर्म का अभाव है यहाँ पर, यहाँ पर क्या है, राम गाता है तो यहाँ पर कर्म नहीं है ना, ऑब्जेक्ट नहीं है यहाँ पर, ठीक। लेकिन क्रिया है, क्रिया क्या है, गाता है, और सब्जेक्ट भी है, सब्जेक्ट भी है जो कि राम है, ठीक, ये ध्यान रखिएगा। तो फिर से मैं आपको शॉर्ट तरीका से बता दूं, सकर्मक क्रिया, सकर्मक से ही पता चल रहा है कि क्रिया का जो प्रभाव है ये किस पर पड़ता है, तो कर्म पर, सकर्मक, कर्मक थोड़ा धीरे से बोल कर देखिए अच्छे से समझ में आ जाएगा। अकर्मक, अकर्मक मीन्स की क्रिया का जो प्रभाव होगा ये सब्जेक्ट पर पड़ता है, ठीक, ये ध्यान में रखिएगा। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर पहला देख लीजिए। अब यहाँ से इससे रिलेटेड जो क्वेश्चन है वो भी मैं जल्दी से लगवा देता हूँ, फिर उसके बाद हम लोग विशेषण देखेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन है, निशांत दौड़ रहा है, इस वाक्य में कौन सी क्रिया है? निशांत दौड़ रहा है, ठीक, इस वाक्य में आपको कौन सी क्रिया है आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर पहला है, ठीक। तो ये देखिए मैं आपको क्या बताया था, अकर्मक बताया था और सकर्मक बताया था, दो के आपको बताया था, और इसी में से आंसर हो जाएगा अकर्मक और सकर्मक में, ठीक। तो कौन दौड़ रहा है? राम, निशांत दौड़ रहा है, तो इसमें पूछ सकता है कि कौन दौड़ रहा है, ठीक। तो ये आपको कौन से जहां पर आंसर निकलता है तो कौन से सब्जेक्ट का आंसर निकलता है, मीन्स की निशांत दौड़ रहा है, मीन्स की अकर्मक क्रिया, क्रिया का प्रभाव किस पर पड़ रहा है, निशांत पर पड़ रहा है, ठीक। नेहा कपड़े धोती है, नेहा कपड़े धोती है, सबसे पहले इसमें देखिएगा ऑब्जेक्ट भी है कपड़ा। अब यहाँ पर दिमाग आपका एक्टिव हो गया होगा, या तो सकर्मक होगा या अकर्मक होगा, क्योंकि सकर्मक यहाँ पर आप नहीं सोचिए कि सकर्मक होगा, यहाँ पर निशांत दौड़ रहा है, यहाँ पर नहीं सोचिए कि आपको सकर्मक होगा, क्योंकि यहाँ पर सीधे आपको सब्जेक्ट है और आपको क्रिया दे दिया है, ठीक। लेकिन यहाँ पर जरूर आपके दिमाग में आया होगा नेहा कपड़े धोती है, तो नेहा कपड़े धोती है तो कपड़ा भी आया, मीन्स की क्या धोती है यहाँ पर, नेहा क्या धोती है तो कपड़े। जब क्या आप लगा दीजिएगा ना, अब वहां पर आंसर निकल कर आ जाएगा अगर, तो वो कर्म आपको क्या होगा, वो ऑब्जेक्ट होता है, ठीक, वो ऑब्जेक्ट होता है, और ऑब्जेक्ट जब भी आपको निकल कर आएगा समझिएगा वो सकर्मक क्रिया है, ठीक। तो यहाँ पर नेहा क्या धोती है, कपड़े धोती है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, सकर्मक क्रिया हो जाएगा। दूसरे के आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। तीसरा हम देखिए, मोहनी ने निबंध लिखा, यह वाक्य है, मोह आपको इसमें कौन सी क्रिया है, मोहनी ने निबंध लिखा, ठीक। तो मोहनी ने निबंध लिखा, इसमें क्या है, तो मोहनी ने क्या लिखा, यहाँ पर जुड़िएगा, मोहनी ने क्या लिखा तो निबंध लिखा, क्या लिखा तो ठीक, ये आपको याद होना चाहिए, ये हो जाएगा यहाँ पर क्या, सकर्मक क्रिया। लाता सोती है, लाता सोती है, ये आपको बताना है, लाता सोती है तो इसमें कौन सी क्रिया हो जाएगा, तो लाता सोती है, ठीक, ये आपको कौन सोता है तो यहाँ पर समझ सकते हैं कि लता सोती है। और यहाँ पर अगर क्या लगाया जाता है तो यहाँ पर सकर्मक किया। अब यहाँ पर देखिए क्या अगर लगाते हैं, जैसे ऊपर वाला मैंने बताया मोहनी ने निबंध लिखा, मोहनी ने क्या लिखा, निबंध लिखा, तो यहाँ पर आपको कर्म साफ साफ लिख लिया। या यहाँ पर पूछिए क्या लिखा तो यहाँ पर निबंध लिखा, ठीक। अब यहाँ पर, यहाँ पर आप कभी नहीं, चौथे में कभी नहीं पूछ सकते क्या सोती है, कौन यहाँ पर आएगा, कौन सोती है, तो यहाँ पर आपको सब्जेक्ट मिल जाएगा, लता सोती है। यहाँ पर क्या लगाने से आपको कोई नहीं मिल रहा है, ठीक। जब क्या लगाने से कोई आंसर नहीं मिलता है तो समझिए वो सीधे अकर्मक में डाल दीजिएगा, ठीक। तो ये आपको लता सोती है, ये कौन सा हो गया, अकर्मक हो गया, ये ध्यान में रखिएगा, लता सोती है कौन सा हो गया, अकर्मक। फोर के आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पर सी हो जाएगा। अब देखिए लास्ट क्वेश्चन क्रिया से रिलेटेड, शैली ने कहानी लिखी, यह वाक्य है, शैली ने कहानी लिखी, इसमें कौन सी क्रिया है ये आपको बताना है। तो शैली ने क्या लिखा पूछ सकता है ना, या क्या लिखा ये भी पूछ सकता है। तो यहाँ पर शैली ने कहानी लिखा या बोलिएगा, या कहानी लिखा या लिखी, ये जो आएगा जब आप बोलने पर क्या बोलने पर जब आंसर मिल जाता है मीन्स की वो क्या हो जाता है, ऑब्जेक्ट हो जाता है। और कौन बोलने पर अगर आंसर मिल जाता है तो वो क्या हो जाता है, सब्जेक्ट हो जाता है। कौन बोलने पर अगर मिलेगा तो वो हो जाएगा अकर्मक क्रिया, और जो क्या बोलने पर मिलेगा आंसर तो वह हो जाएगा सकर्मक क्रिया। ये शॉर्ट फॉर्म में आपको बता रहा हूँ, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, ठीक। तो ऐसे कर कर क्रिया का मैं जो भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनता था वो करा दिया आपको। अब चलते हैं अगले विशेषण की तरफ। यहाँ पर देख सकते हैं विशेषण, क्योंकि यहाँ से भी बारह बार क्वेश्चन बनते हैं। तो विशेषण देखिए, अब यहाँ पर परिभाषा इसका देख लीजिए, हिंदी व्याकरण में विशेषण किसे कहते हैं। संज्ञा अथवा सर्वनाम की विशेषता बताने वाले शब्द को विशेषण कहा जाता है। जो संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताए वो विशेषण कहलाता है, ठीक। इंग्लिश में भी आप देखिएगा जस के तस ऐसा आपको परिभाषा मिलेगा। जैसे यहाँ पर देख सकते हैं, अच्छा लड़का, तीन पुस्तकें, नई कलम इत्यादि। इनमें से अच्छा या तीन या नई शब्द, ये सब आपको क्या हो जाएंगे, विशेषण हो जाएंगे, ठीक। ये विशेष की विशेषता बताने बतलाते हैं, वो भी विशेषण कहलाते हैं, ठीक। अब हिंदी में विशेषण कितने प्रकार के होते हैं, पांच प्रकार के होते हैं। यहाँ पर देख लीजिए, गुणवाचक विशेषण, परिणामवाचक विशेषण, संख्यावाचक विशेषण, सर्वनामिक विशेषण और व्यक्तिवाचक विशेषण। ये ऊपर से नीचे आप कर सकते हैं, रैंक इधर उधर कर सकते हैं आप, लेकिन ये पांच ही प्रकार का होता है, ठीक। अब चलिए मैं बता देता हूँ गुणवाचक विशेषण किसे कहते हैं। सबसे पहला में ये नाम से ही पता चल रहा है, गुण का बोध होता होगा, गुण जरूर इसमें प्रकट होता होगा। तो जिस विशेषण से किसी संज्ञा सर्वनाम का गुण प्रकट हो उसे गुणवाचक विशेषण कहते हैं। संज्ञा और सर्वनाम का किसी गुण प्रकट हो जाता है, ये गुणवाचक विशेषण कहलाता है, ठीक। इसके अंतर्गत देखिए, जैसे गुण में क्या हो जाएगा, अच्छा, चालक, बुद्धिमान, ये सब क्या हो जाएंगे, चालाक, ये आपको क्या हो जाएंगे, गुण हो जाएगा। दोष में क्या होगा, गुण के साथ दोष भी आता है ना, मतलब गुण उसका बता रहा है, तो गुण का ये मत सोचिए कि दोष भी एक प्रकार का गुण ही है, ठीक, लेकिन वो उसका निगेटिव सेंस हो जाता है। अब दोष में हुआ बुरा, गंदा, दुष्ट आदि, ठीक। वहीं रंग में देखिएगा क्या हो जाएगा, काला, लाल, ठीक। आकार में देखिएगा लंबा, छोटा, गोल। अवस्था में देखिएगा बीमार, घायल, और स्थान में पंजाबी, भारतीय, बंगाली, ये सभी क्या हो जाएंगे, गुणवाचक विशेषण कहलाते हैं, क्योंकि ये गुण बता रहे हैं ना। दूसरा देखिए परिमाणवाचक विशेषण, नाम से ही पता चल रहा है इसमें परिमाण का आपका पता चलता होगा, जिससे किसी किसी चीज का परिमाण का बोध होता है उसे परिमाणवाचक विशेषण कहा जाता है। परिमाण का यहाँ पर बोध होता है, जैसे थोड़ा पानी, बहुत दूध, यहाँ पर क्या पता चल रहा है, इसमें परिमाण कितना है, इससे विशेषण का पता चल रहा है, ठीक। यहाँ पर थोड़ा और बहुत ये दोनों क्या है, विशेषण है, जो कि क्रमानुसार पानी और दूध की क्या बता रहे हैं, परिमाण कितना है पानी, थोड़ा पानी है, कितना है दूध, ज़्यादा दूध है, ऐसे कर कर आप जान सकते हैं कि इसे परिमाणवाचक, जो परिमाण बता। फिर आपको बहुत महत्वपूर्ण संख्यावाचक विशेषण, नाम से ही पता चल रहा है कि विशेषण की ये विशेषता है ना कि नाम से ही आप उसको पता कर सकते हैं, ठीक। तो जिससे संख्या का बोध होता है उसे संख्यावाचक विशेषण कहा जाता है, जिससे संख्या का बोध हो, जिससे संख्यावाचक विशेषण, जैसे एक किताब, दो मनुष्य, तीन लड़के इत्यादि। यहाँ पर एक दो तीन जो भी है ये आपको संख्या बता रहा है, संख्यावाचक विशेषण है, जिससे आपको क्रमानुसार किताब, मनुष्य और लड़के की संख्या का बोध हो रहा है कि एक किताब, दो मनुष्य, तीन लड़के, तो ये संख्यावाचक। फिर एक होता है स्वरनामिक विशेषण, नाम से ही पता चलता है कि इसमें स्वरनाम का भी हाथ कहीं ना कहीं होगा, ठीक। तो स्वरनामिक विशेषण होता भी वैसा है। ऐसे स्वरनाम शब्द जो संज्ञा से पहले लगकर उस संज्ञा शब्द का की विशेषण की तरह विशेषता बताता है। ये स्वरनामिक शब्द ही लगते हैं, शब्द हैं जो कि संज्ञा से पहले लग जाएंगे और उसका क्या कर देंगे, संज्ञा शब्द का विशेषण की तरह विशेषता बताने लगते हैं, उसे स्वरनामिक विशेषण कहते हैं। ये स्वरनामिक विशेषण कहलाता है। यह शब्द संज्ञा के लिए विशेषण का काम करता है, ठीक, ये ध्यान में रखिएगा। जैसे मेरी पुस्तक, कोई बालक, किसी का महल, वह लड़का, वह बालक, वह पुस्तक, वह आदमी, वह लड़की इत्यादि, ये सभी क्या हो जाएंगे, स्वरनामिक विशेषण, क्योंकि वह देखिएगा, आ, कोई देखिएगा, किसी देखिएगा, यह प्रकार का आपका स्वरनाम है जो कि संज्ञा के पहले लगकर उसका विशेषता बताने शुरू कर दिया है, स्वरनामिक विशेषण। तो स्वरनामिक विशेषण को संख्यावाचक विशेषण भी कहा जाता है, मैं इसकी संख्या नहीं, माफ कीजिएगा, संकेतवाचक विशेषण, संख्यावाचक नहीं, संकेतवाचक विशेषण भी कहा जाता है, ठीक, आपको स्वरनामिक विशेषण को ये ध्यान में रखिएगा, क्वेश्चन पूछ सकता है। एक लास्ट होता है व्यक्तिवाचक विशेषण, व्यक्तिवाचक संज्ञा भी होता है और वैसे ही व्यक्तिवाचक आपको विशेषण भी होता है, ठीक। अब यहाँ पर देखिए, व्यक्तिवाचक संज्ञा शब्दों से बने विशेषण को व्यक्तिवाचक विशेषण कहते हैं। जो व्यक्तिवाचक संज्ञा से बनता है ना उसे व्यक्तिवाचक विशेषण, आपको संज्ञा पहले मैं करा चुका हूँ, सर्वनाम भी करा चुका हूँ, ठीक, आज क्रिया और विशेषण मैं करा रहा हूँ। तो आप देखिएगा पूरा सिलेबस लगभग लगभग मैं आपको जल्द ही एक दो दिन में खत्म कर दूंगा, ठीक, और भी बहुत से लेक्चर मैं ले चुका हूँ। वह राम है जो कल वहाँ खड़ा था, वह राम है, कौन है, वह राम है जो कल वहाँ खड़ा था। तो व्यक्तिवाचक संज्ञा से बने अब विशेषण को व्यक्तिवाचक विशेषण कहा जाता है। भरत जोधपुरी जूती पहनता है, भरत क्या पहनता है, जोधपुरी। यहाँ पर देखिए भरत क्या पहनता है, जोधपुरी, जोधपुर में जो बनता है उसे जोधपुरी जूती कहा जाता है। तो इस वाक्य में जोधपुर क्या हो गया, व्यक्तिवाचक संज्ञा है, ठीक, जो जोधपुरी में बदल गया है और ये क्या हो गया है, व्यक्तिवाचक विशेषण हो गया है, ठीक। तो यहाँ पर जो जूती जन जातिवाचक संज्ञा की विशेषता बता रहा है, ठीक। यहाँ पर आप देख सकते हैं सभी मैं विशेषण आपको बताया। अब इससे रिलेटेड कैसा क्वेश्चन बनता है आप आसान से कर सकते हैं अगर ध्यान से भी लेक्चर देखे होंगे तो। चलिए मैं बता देता हूँ कैसा कैसा क्वेश्चन बनता है। इनमें से गुणवाचक विशेषण कौन सा है, ये पहला क्वेश्चन आपका दे रहा है कि इनमें से कौन से गुणवाचक विशेषण है, ठीक। तो ये हो जाएगा आपका नया, नया जो हो जाएगा ये क्या हो जाएगा, गुण बता रहा है, नया पुराना ये सब, ये गुणवाचक विशेषण हो जाएगा, ठीक, ये ध्यान में रखिएगा। दूसरा है उत्कर्ष का विशेषण क्या होगा, उत्कर्ष का विशेषण क्या होगा ये आपको बताना है, ठीक। तो उत्कर्ष का विशेषण उत्कृष्ट हो जाएगा, इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। तीसरा है आज दो छात्र अनुपस्थित थे, कौन सा विशेषण है, आज दो छात्र, यहाँ पर कौन कितने छात्र, दो छात्र अनुपस्थित थे, तो दो कौन सा हो जाता है, ये संख्यावाचक विशेषण हो जाता है, ठीक।
कुछ बहुत शब्द संख्यावाचक विशेषण के जिस भेद के अंतर्गत आते हैं, कुछ बहुत लोग बोलते हैं ना कुछ बहुत, ये शब्द संख्यावाचक विशेषण के किसके अंतर्गत आते हैं, तो ये आते हैं आपको एक तो संख्यावाचक के अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण के अंतर्गत, क्योंकि कुछ बहुत बोल रहा है ये बता नहीं रहा है कि कितना, कुछ बहुत, ठीक। तो यहाँ पर आपको फोर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। मानव शब्द से विशेषण बनेगा, मानव शब्द से जो विशेषण बनेगा वो कौन सा बनेगा, तो मानव शब्द से आपको बनेगा मानवीय, मानव शब्द से विशेषण मानवीय बनता है, ठीक। सिक्स आंसर है कि निम्न में विशेषण की दृष्टि से अशुद्ध वाक्य कौन सा है। विशेषण की दृष्टि से अशुद्ध वाक्य ये पूछ रहा है, ध्यान रखिएगा, विशेषण की दृष्टि से अशुद्ध वाक्य। तो यहाँ पर देखिए कमरा खाली है, ये आप खाली नहीं है, श्याम का रूप है, गुड़िया तेज ना, नाचती है, ये प्राची बहुत चंचला है। इसमें से आपको बताना है कि इसमें से कौन सा अशुद्ध वाक्य है, ठीक, ये आपको बताना है। मैं ये क्वेश्चन आपके ऊपर छोड़ देता हूँ, ये आपको अशुद्ध वाक्य छांटने के लिए अभी आ जाता है और विशेषण भी आपको समझ पढ़े होंगे अच्छे से तो बताएंगे। सिक्स का आंसर आपको बताना है कि क्या होगा, ठीक। ऐसे क्वेश्चन सिक्स लीजिए, लिखिएगा कमेंट बॉक्स में सभी लोग और इसका आंसर जरूर बताइएगा। अगर आप यहाँ तक देखे हैं तो जरूर आप बता सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए कि यहाँ पर देखिए विशेषण के कितने भेद हैं, विशेषण के कितने भेद होते हैं ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर सेवन है, तो विशेषण के मैंने आपको बताया पांच भेद होते हैं। संस्कृति का विशेषण है, आपको बताना है संस्कृति का क्या विशेषण होता है, ये आप बताइए। तो संस्कृति का विशेषण होता है सांस्कृतिक, सांस्कृतिक। एट के आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। तो मैं देखिए विशेषण से रिलेटेड क्वेश्चन करा दी। सबसे पहले वचन हम लोग देखते हैं कि वचन कहते किसे हैं, ठीक। तो यहाँ परिभाषा देख लीजिए दिया हुआ है, शब्द के जिस रूप से एक या एक से अधिक का बोध हो उसे हिंदी व्याकरण में वचन कहा जाता है। एक या एक से अधिक का बोध होता है शब्द का, उसे हिंदी व्याकरण में वचन कहा जाता है। दूसरे शब्दों में आप देख सकते हैं संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया के जिस रूप से संख्या का बोध हो उसे भी वचन कहा जाता है, ठीक। ये ध्यान में रखिएगा, अलग अलग परिभाषा दिया रहता है। यहाँ पर देखिए जैसे लड़की खेलती है तो यहाँ पर लड़की क्या हो गया, एक वचन। लड़कियाँ खेलती है, यहाँ पर लड़कियाँ क्या हुआ, बहुवचन में हो गया, ठीक। ये ध्यान में रखिएगा। फ्रिज में सब्जियां है, सब्जियां यहाँ पर होगा बहुवचन में हो जाएगा, ठीक। पौधे क्या हो जाएंगे, बहुवचन में हो जाएंगे, ठीक। ऐसे याद रखिएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं कि लकड़ी हुआ, फ्रिज हुआ, तालाब हुआ, बच्चे हुए, माली हुआ, कछुआ, शब्द एक होने का बोध होता है इसलिए ये एक वचन में होते हैं। और यहाँ पर लड़कियाँ हुआ, सब्जियाँ हुआ, मछलियाँ हुआ, पौधे हुए, खरगोश हुए, शब्द के एक से अधिक होने का बोध होता है इसलिए ये आपको क्या हो गए, बहुवचन में हो गए, ठीक। यहाँ पर देख सकते हैं ये साफ साफ दिया हुआ है। वचन का शाब्दिक अर्थ जानते हैं क्या होता है, संख्यावाचन होता है। वचन का शाब्दिक अर्थ संख्यावाचन होता है और संख्यावाचन को ही संक्षेप में क्या हम लोग बोल देते हैं, वचन कह देते हैं। हिंदी में वचन दो प्रकार के होते हैं, यह ध्यान में रखिएगा, एक वचन और बहुवचन। हिंदी में दो प्रकार के होते हैं वचन, एक वचन और बहुवचन। अब एक वचन देख लेते हैं सबसे पहले, एक वचन किसे कहते हैं, तो संज्ञा के जिस रूप से एक या एक व्यक्ति या वस्तु का होने का ज्ञान हो उसे एक वचन बोला जाता है। यहाँ पर किसी वस्तु का एक होने का ज्ञान होता है उसे एक वचन कहा जाता है। अर्थात यहाँ पर देख सकते हैं, जिस शब्द के कारण हमें किसी व्यक्ति, वस्तु, प्राणी आदि के एक होने का पता चलता है उसे एक वचन कहा जाता है। इसमें एक होने का पता चलता है, ठीक। जैसे यहाँ पर देख सकते हैं, दिया है लड़का, दिया है लड़की, गाय, सिपाही, बच्चा, कपड़ा, माता पिता, माला, पुस्तक, स्त्री, टोपी, बंदर, मोर, बेटी, घोड़ा, नदी, कमरा, घड़ी, घर, ये सब आपको सभी एक वचन में दिए हुए हैं, ठीक। बहुवचन किसे कहते हैं? तो शब्द के जिस रूप से एक से अधिक व्यक्ति या वस्तु के होने का ज्ञान हो उसे बहुवचन कहा जाता है। इसमें एक से अधिक वस्तु या बस आपको व्यक्ति के होने के ज्ञान होता है तो बहुवचन कहा जाता है। एक वचन में एक और बहुवचन में एक से अधिक, ठीक। अर्थात जिस शब्द के कारण हमें किसी व्यक्ति, वस्तु, प्राणी, पदार्थ आदि के एक से अधिक होने का आपको पता चलता है उसे बहुवचन कहा जाता है। जैसे यहाँ पर लड़के हुए, लड़कियां हुआ, गाय, कपड़े, टोपियां, मलाए, मताए, पुस्तकें, वधुएं, ये सब क्या हो गए, सभी आपको बहुवचन में आ जाएंगे, क्योंकि एक से अधिक होने का यहाँ पर बोध चलता है, ठीक। यहाँ पर वचन खत्म होता है, टेस्ट भी हम इंक्लूड कर रखे हैं, टेस्ट जरूर देखिएगा। दूसरा पर आपको लिंग देख लेते हैं, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछता है लिंग से। तो यहाँ पर देखिए, संज्ञा के जिस रूप से किसी व्यक्ति या वस्तु के पुरुष अथवा स्त्री जाति का बोध होता है उसे लिंग बोला जाता है। इसमें लिंग से क्या होता है, पुरुष जाति या स्त्री जाति का बोध होता है उसे लिंग बोला जाता है, ठीक। यहाँ पर देख सकते हैं उदाहरण के लिए, जैसे माता, पिता, यमुना, शेर, शेरनी, दादा, दादी, बकरा, बकरी। अब लिंग कितने प्रकार के होते हैं? लिंग दो प्रकार के होते हैं, ठीक, पुल्लिंग और स्त्रीलिंग। मैंने वचन पढ़ा है, वचन भी दो प्रकार के होते हैं, एक वचन और आपको बहुवचन। एक के लिए एक वचन होता है, एक से अधिक लिए बहुवचन आपको हिंदी में। वैसे अब लिंग देखिएगा तो दो प्रकार का होता है, स्त्रीलिंग और नहीं तो पुल्लिंग होता है, ठीक। सबसे पहले पुल्लिंग देख लेते हैं हम लोग, ठीक। जिन शब्दों से पुरुष जाति का बोध होता है उन्हें पुल्लिंग शब्द कहते हैं, यह ध्यान में रखिएगा। जैसे हो गए पिता हुआ, भाई हुआ, लड़का, पेड़, सिंह, शिव, हनुमान, बैल, ये सब आपको इसमें क्या हो रहा है, पुरुष जाति का बोध हो रहा है, इसलिए ये सब पुल्लिंग हो जाएंगे। स्त्रीलिंग किसे कहते हैं? तो जिन शब्दों से स्त्री जाति का बोध होता है उन्हें स्त्रीलिंग शब्द कहा जाता है। स्त्री जाति के होने का बोध होता है स्त्रीलिंग कहा जाता है। जैसे यहाँ पर देख सकते हैं, माता, बहन, यमुना, गंगा, कुर्सी, छड़ी, नारी, बुआ, लड़, लड़की हुई, लक्ष्मी, गाय, ये सब आपको क्या हो जाएंगे, स्त्रीलिंग में हो जाता है, ठीक। अब देखिए कुछ आपको दिया हुआ है जो स्त्रीलिंग और पुल्लिंग हमेशा होते हैं। जैसे कुछ पर, जो प्राणीवाचक शब्द हमेशा पुल्लिंग और स्त्रीलिंग होते हैं वो नीचे दिया हुए हैं। जैसे पुल्लिंग ऑलवेज ये पुल्लिंग हो गया, जैसे खटमल हो गया, कौवा हो गया, मच्छर, चीता, ये हमेशा क्या होता है, पुल्लिंग, पुल्लिंग ही होते हैं, ठीक, पुल्लिंग में ही इस्तेमाल किया जाता है। स्त्रीलिंग में हो गए गंगा, यमुना, सवारी, ये सब हमेशा क्या होता है, स्त्रीलिंग में ही उपयोग किया जाता है, ठीक।
पर्वतों के नाम पुल्लिंग होते हैं। क्या होते हैं? पर्वतों के जो नाम होते हैं वो पुल्लिंग होते हैं, जैसे हिमालय हुआ, सतपुड़ा हुआ, विंध्याचल हुआ, ये सभी क्या हो जाएंगे? पुल्लिंग हो जाएंगे, ठीक। महीनों के नाम भी पुल्लिंग होते हैं, जो महीना होता है उसका नाम, जैसे जनवरी हुआ, फरवरी हुआ, चैत्र हुआ, बैसाख हुआ, ठीक। ये सब आपको जैसे कि आपको ग्रेगोरियन कैलेंडर के अनुसार जनवरी, फरवरी, मार्च आता है, और आपको हमारा हिंदी जो कैलेंडर है जो कि 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन का अपनाया गया था, ठीक, वो यहाँ पर चैत्र आपको बैसाख जो महीना, फागुन, ये सब आता है, ठीक। नदियों के नाम हमेशा स्त्रीलिंग होते हैं। नदियों के नाम क्या होते हैं? हमेशा क्या होते हैं? स्त्रीलिंग होते हैं, जैसे कि गंगा हुआ, यमुना हुआ, नर्मदा, ये सब नदी के नाम है जो कि हमेशा स्त्रीलिंग होते हैं, ठीक। बोलियों के नाम भी हमेशा क्या होते हैं? स्त्रीलिंग होते हैं। जो अलग अलग बोली बोला जाता है वो भी हमेशा स्त्रीलिंग, जैसे हिंदी, गुजराती, पंजाबी, राजस्थानी, अरबी, ये सब आपको क्या होते हैं? बोलियों के नाम भी आपको स्त्रीलिंग होते हैं। चलिए अब टेस्ट हम लगाते हैं। सबसे पहले हम टेस्ट लगाते हैं वचन से। सबसे पहले वचन से हम लोग टेस्ट लगाते हैं। सभी क्वेश्चन आपके सामने है, ध्यानपूर्वक देखना है और जो जो आप अच्छे से पढ़े होंगे आराम से टेस्ट लगा लेंगे। इसमें पूछ रहा है कि चिड़िया का बहुवचन होगा। चिड़िया का बहुवचन क्या होगा? चिड़िया का होता है चिड़िया, यहाँ पर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा, ठीक। तो पहले के आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दूसरा देखिए, इनमें से कौन सा शब्द सदा एक वचन में ही प्रयोग होता है? ये सदा एक वचन में ही प्रयोग होता है, इनमें से कौन सा शब्द है हमेशा एक ही वचन में? तो ये आपको हो जाएगा धन और सोना, ये हमेशा क्या होता है? एक वचन में ही। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? दो के आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीन देखिए, इनमें से कौन सा शब्द बहुवचन में प्रयुक्त होता है? इनमें से कौन सा शब्द है जो कि हमेशा बहुवचन में प्रयुक्त होता है, ये आपको बताना है। तो ये शब्द आपको कौन हो जाएंगे? ये हो जाएंगे प्राण। प्राण क्या होता है? हमेशा बहुवचन में प्रयुक्त होता है, ठीक, ये ध्यान में रखिएगा। आगे चलते हैं, घर का बहुवचन है, घर का बहुवचन क्या होता है ये आपको बताना है। घर का बहुवचन क्या हो जाएगा? घर ही होगा। घर का बहुवचन क्या होता है? घर ही होता है, ये ध्यान में रखिएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव है कि निम्न में से बहुवचन है। अब देख लीजिए ऑप्शन, निम्न में से बहुवचन कौन सा है, ये आंसर भी आप देख लीजिए। तो ये आपको देखिए दिया, हस्ताक्षर दिया है, लोग दिए हैं, बाल दिए हैं, तो इसमें से क्या हो जाएगा? ये सभी आपको बहुवचन में हो जाएंगे, ठीक। तो फाइव के आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? डी हो जाएगा। अब चलिए लिंग से संबंधित प्रश्न देख लेते हैं हम लोग, ठीक। धैर्यवान का स्त्रीलिंग शब्द है, धैर्यवान के स्त्रीलिंग शब्द क्या होगा ये आपको बताना है। ये बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो इसका होगा धैर्यवती। धैर्यवती जो हो जाएगा ये धैर्यवान का स्त्रीलिंग शब्द हो जाएगा, ठीक। जिसमें स्त्री जाति का बोध होता है स्त्रीलिंग, जिसमें पुरुष जाति का बोध होता है उसे पुल्लिंग कहा जाता है। लिंग दो प्रकार के होते हैं हिंदी में, और वचन मैंने बताया कि एक होने का, जब एक का बोध हो तो एक वचन और एक से अधिक होने का बोध हो तो बहुवचन हो जाता है। इसके वचन भी पढ़ा दिए। अब लिंग से टेस्ट है, कौन सा शब्द पुल्लिंग है, इसमें से बताना है कि कौन सा शब्द पुल्लिंग है। तो ये आपको पुलिंदा जो हो जाएगा ये एक प्रकार का पुल्लिंग शब्द है, ठीक, ये याद रखिएगा। दाता शब्द का स्त्रीलिंग क्या होता है? दाता जो शब्द है इसका स्त्रीलिंग शब्द क्या होगा ये आपको बताना है। तो इसका दात्री होगा। दाता शब्द का पुल्लिंग आपको स्त्रीलिंग क्या होगा? दात्री होगा। फोर देखिए, निम्न में से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग और पुल्लिंग दोनों है, यह बताना है कि इनमें से कौन सा शब्द है जो कि स्त्रीलिंग और पुल्लिंग दो, पुल्लिंग दोनों है। फोर का आपको बताना है, तो ये आपको देख सकते हैं।
स्त्रीलिंग पुल्लिंग दोनों होगा, इसमें से हार, हार जो होगा ये स्त्रीलिंग पुल्लिंग दोनों में इस्तेमाल किया जाता है, ठीक। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए कि निम्न में से पुल्लिंग है, इसमें से कौन सा शब्द पुल्लिंग है, ये आपके सामने आप आंसर भी आप देख ही लिए, अब आराम से ये लगा सकते हैं। तो ये हो जाएंगे पुल्लिंग में हो जाएगा फल, गांव, मनुष्य, ये सभी आपको पुल्लिंग हो जाएंगे। तो मैंने आपको क्वेश्चन भी जो था वो करा दिया, पूरा कॉन्सेप्ट भी समझा दिया, और ये जो भी क्वेश्चन यहाँ से बनेगा मुझे होप है कि आप अच्छे से क्वेश्चन कर लीजिएगा। पूरा सिलेबस मैं हिंदी का खत्म आपका करा रहा हूँ, ठीक।
कारक, कारक से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन बनता है ये आप वीडियो देखने के बाद आराम से क्वेश्चन कर पाएंगे, ठीक। तो कारक के सबसे पहले हम लोग परिभाषा देख लेते हैं। संज्ञा सर्वनाम पहले ही मैं आपको करा चुका हूँ। तो यहाँ पर देखिए, संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से वाक्य के अन्य शब्दों के साथ संबंध सूचित हो उसे कारक कहते हैं। मीन्स कि संज्ञा सर्वनाम के किसी और वाक्य के साथ जब संबंध सूचित किया जाता है, मीन्स कि संबंध स्थापित करने के लिए ही कारक के चिन्ह का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक। इसका अन्य परिभाषा यहाँ देख सकते हैं कि संज्ञा या, या सर्वनाम के आगे जब ने, को, से आदि विभक्तियाँ लगती है तब उनका रूप ही कारक कहलाता है, ठीक। ये अलग अलग जो जो विभक्ति लगती है मैं आपको आगे बताऊंगा कि कौन कौन विभक्ति है, कहाँ कहाँ पर लगता है। जैसे मैं देख लीजिए, राम ने रावण को बाण से मारा, तो इस वाक्य में प्रत्येक शब्द एक दूसरे से बंधा हुआ है और प्रत्येक शब्द का संबंध किसी ना किसी रूप से क्रिया के साथ है, ठीक। यहाँ पर और विभक्ति चिन्ह में यहाँ पर देख सकते हैं ने भी है, को भी है और से भी है, और एक दूसरे से सभी बंधा हुआ है, ठीक, संबंध स्थापित कर रहा है। यहाँ देख सकते हैं कि ने, को, से शब्दों ने वाक्य में आए अनेक शब्दों का संबंध क्रिया के साथ जोड़ दिया है, ठीक। जो शब्दों का संबंध है वो क्रिया के साथ जोड़ दिया है, अलग अलग जो भी विभक्ति का उपयोग किया गया है। यहाँ पर देख सकते हैं, यदि ये शब्द ना हो तो शब्दों का क्रिया के साथ तथा आपस में कोई संबंध नहीं होगा, ठीक। शब्दों के क्रिया के साथ या आपस में कोई भी संबंध स्थापित नहीं हो सकता है जब तक कारक के कोई भी विभक्ति चिन्ह ना हो तो। अब यहाँ पर देखिए, संज्ञा या सर्वनाम, संज्ञा या सर्वनाम का क्रिया के साथ संबंध स्थापित करने वाला रूप कारक कहलाता है। बहुत ही साधारण भाषा में इसे याद कर सकते हैं, ठीक। संज्ञा या सर्वनाम का क्रिया के साथ संबंध स्थापित करने वाला रूप कारक कहलाता है, ठीक। कारक के भेद देख लीजिए, बार बार पूछा जाता है कि डायरेक्ट पूछ देता है कि कारक के कितने भेद होते हैं, तो कारक के आठ भेद होते हैं, ठीक। कारक की संख्या आठ है। कौन कौन है यहाँ पर देख सकते हैं, कर्ता कारक, कर्म कारक, करण कारक, संप्रदान कारक, अपादान कारक, संबंध कारक, अधिकरण कारक और संबोधन कारक। तो टोटल आठ कारक मैंने आपको बताया, ठीक। और इनसे रिलेटेड विभक्ति चिन्ह पूछ देता है, तो चलिए विभक्ति चिन्ह भी मैं आपको करा देता हूँ, ठीक। जब भी पूछेगा आप आराम से क्वेश्चन कर सकते हैं। तो कारक और उनके विभक्ति चिन्ह, इसी से आपको आपको जो भी रिलेशन है या संबंध स्थापित किए जाते हैं।
विभक्ति चिन्ह द्वारा ही, ठीक, अलग अलग शब्दों के क्रिया के साथ। अब यहाँ पर कारक दिया हुआ है, यहाँ पर विभक्ति चिन्ह। कर्ता, कर्ता के साथ कौन विभक्ति चिन्ह आता है, ने आता है, ठीक। कर्म, कर्म कारक के साथ कौन सा विभक्ति चिन्ह आता है, को आता है, ठीक। करण, करण कारक के साथ कौन सा विभक्ति चिन्ह आता है, तो से आता है। और इसमें से जो आएगा के द्वारा, किसी के द्वारा अगर वहां पर होता है और वहां पर से आता है तभी ये आपको करण कारक होगा। फिर संप्रदान के लिए के लिए आता है, संप्रदान के लिए, ठीक, ऐसे याद कर सकते हैं। अपदान से आता है, यहाँ पर देखिए अपदान से, ठीक। संबंध, संबंध स्थापित करने के लिए संबंध के लिए का, की, के ये आता है, ठीक। फिर अधिकरण में पर, में पर जो आता है ये अधिकरण में आता है और संबोधन में आता है। अरे जी, ओ जी, ओ जी, ये सब आपको संबोधन में आता है। तो टोटल मैंने आठ कारक बताया, उसके विभक्ति चिन्ह भी बताया। अब इससे बनने वाले क्वेश्चन देख लीजिए, बहुत ही छोटा चैप्टर है, आराम से क्वेश्चन भी आप देख लीजिएगा। और यहाँ से एक से दो क्वेश्चन जो भी आते हैं इसे आराम से आप हल कर सकते हैं। एक क्वेश्चन तो पक्का आपका एग्जाम में आता है, इसे हल कर सकते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने है, गीता हाथ से मारती है, इनमें से इनमें कौन सा कारक है? गीता हाथ से मारती है, इनमें कौन सा कारक है? ये आपके सामने सभी ऑप्शन पहले देख लेना होगा, तभी क्वेश्चन लगाना होगा, ठीक। तो गीता हाथ से मारती है, किससे मारती है? हाथ से मारती है, ठीक। तो इसमें करण कारक कि के साथ आपको से जब आएगा तो उसमें करण कारक हो जाता है, तो हाथ से मारती है, अपने हाथ से, ठीक। तो ये आपको याद रखिएगा, इसमें करण कारक हो जाएगा, ठीक। फिर आपको देखिएगा दूसरा है, कबूतर डाली पर बैठा है, वाक्य में कारक है। कबूतर कहाँ बैठा है? डाली पर। तो मे पे पर कब आता है? तो मे पे पर आता है अधिकरण में, अधिकरण कारक में मे पे पर आता है, ठीक। तो ये टू के आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पर सी हो जाएगा, इसकी दूसरे के आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीसरा देखिए, पेड़ से फल गिरा, वाक्य में प्रयुक्त कारक है। वाक्य में जो प्रयुक्त कारक है पेड़ से फल गिरा, इसकी पेड़ से फल का बिलगाव हो रहा है, ठीक। क्या हो रहा है? बिलगाव हो रहा है। तो ये जो यहाँ पर जो से है ना, जहाँ बिलगाव की स्थिति आता है, यहाँ पर से वाला, यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर क्या हो जाएगा, तो बिलगाव की स्थिति में अपदान हो जाएगा, अपदान से। यहाँ पर करण आपको से नहीं होगा, करण कारक जो होता है उससे आपको से नहीं स्थापित करना, क्योंकि वो के द्वारा होता है, ठीक, से के द्वारा, ठीक। यहाँ पर आपको अपदान होगा क्योंकि यहाँ पर बिलगाव हो रहा है, ठीक, पेड़ से आपको फल गिर रहा है, अलग हो रहा है। तो तीसरे के आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, अमित चाकू से काटता है। अमित क्या करता है? चाकू से काटता है। किससे काटता है? चाकू से काटता है। एक वा, इस वाक्य में कौन सा कारक है ये आपको बताना है, ठीक। तो अमित चाकू से काट, काटता है, इसमें है करण कारक, क्योंकि चाकू के द्वारा, चाकू से मीन्स की चाकू के द्वारा काटता है ना, तो से जहां आएगा और के द्वारा वाला आपका रूप आएगा, ठीक, संबंध स्थापित करने के लिए, तो वहां पर आपको क्या हो जाएगा, करण कारक हो जाएगा, ठीक। तो चाकू से, तो यहाँ पर हो जाएगा करण कारक। का की के विभक्ति चिन्ह किस कारक का है? का की के विभक्ति जो चिन्ह है ये किस कारक का है, ये आपको बताना है। तो यह है संबंध कारक का, संबंध कारक का की के ये विभक्ति चिन्ह होता है, ठीक। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, कारक कितने प्रकार के होते हैं ये तो आसानी से आप लगा सकते हैं, अभी मैंने ऊपर बताया आपको कि कारक कितने प्रकार के होते हैं, और बहुत भी बीआई क्वेश्चन है, रिपीटेड क्वेश्चन बार बार आता है। तो कारक 8 प्रकार के होते हैं। कौन कौन होते हैं पूछ सकता है आपको, तो होता है कारक जो होते हैं ये आपको 8 प्रकार के होते हैं, कर्ता कारक, कर्म कारक, करण कारक, संप्रदान कारक, अप, सम, अपदान कारक, संबंध कारक, अधिकरण कारक और संबोधन। इसे जल्दी से याद करने के लिए आपको याद ऐसे कर सकते हैं, कर्ता ने कर्म को करण से के द्वारा, यहाँ देख लीजिएगा कि के द्वारा, किसी के द्वारा वहाँ अगर इस्तेमाल होता है तभी से लगेगा। संप्रदान के लिए अपदान से, संबंध का की के, अधिकरण में पे पर, संबोधन अरे जी, ओ जी, हो जी, ये याद रखिएगा। ऐसे आप शॉर्ट में याद रख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 7 देखिए, क्वेश्चन नंबर 7 यहाँ पर दिया हुआ है, सेब टेबल पर रखा है, वाक्य में कौन सा कारक है। सेब टेबल पर रखा है, इसमें वाक्य में कौन सा कारक है ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 7 है, इसका आंसर हो जाएगा अधिकरण, क्योंकि पर पर कहाँ पर आएगा तो मैंने आपको बताया अधिकरण में मे पे पर आता है, तो ये आपको सेब कहाँ है टेबल पर, तो यहाँ पर जो हो जाएगा ये अधिकरण कारक हो जाएगा। ठीक, तो टोटल मैंने 7 क्वेश्चन कराया, ये सातों का आंसर भी यहाँ पर मैं दे रखा हूँ, ये देख लीजिएगा अगर कोई भी कंफ्यूजन होता है तो।
ऐसा आपको ट्रिक भी बताऊंगा कि समास आप आसानी से पहचान सकते हैं कि आखिर समास किसे कहते हैं और ये कौन सा समास है। सबसे पहले समास किसे कहते हैं तो एक ब्रॉड वे में देखते हैं समास किसे कहते हैं, इसकी एक आपको परिभाषा के थ्रू पहले हम आपको बताते हैं। देखिए, समास के नियमों से निर्मित शब्द ही समासिक शब्द कहलाते हैं, ये याद रखिएगा, और समस्त पद भी कहलाते हैं। ठीक, समास होने के बाद विभक्तियों के चिन्ह क्या हो जाते हैं, लुप्त हो जाते हैं, जो उनके बीच में विभक्ति के चिन्ह है वो लुप्त हो जाते हैं। जैसे राजकुमार, राजकुमार क्या हुआ, राजा के बेटा को ही हम तो राजकुमार बोलते हैं ना, तो राजकुमार हुआ तो राजकुमार राजा के बेटा के यहाँ पर विभक्ति चिन्ह क्या हुआ, लुप्त हो जाता है, उसे ही हम राजकुमार, राज राज मिलकर कुमार मिलकर मीन्स की राजकुमार, राजपुत्र, राजा के पुत्र, ऐसे कर कर बनता है। ठीक, समास है और विभक्ति चिन्ह लुप्त हो जाता है। लेकिन मैं जो ट्रिक बता रहा हूँ, मैं जो बता रहा हूँ कि आपको समास कैसे याद रखना है, बहुत ही साधारणतः आपको समास ऐसे याद रख लेना है। दो या दो से अधिक, दो या दो से अधिक शब्दों के मिलने से एक अलग ही शाब्दिक अर्थ बनता है, मीन्स कि उसका जो अर्थ भी निकलेगा, जो शब्द बनेगा उसका अर्थ निकलेगा। ठीक, तो वो ये आपको समास कहलाता है। दो या दो से अधिक शब्द मिलकर एक अलग ही आपको शब्द बनाते हैं जिसका शाब्दिक अर्थ निकले, उसे हम लोग समास कहते हैं। बस इतना आप याद कर लीजिए। और समास कभी भी आएगा तो दोनों शब्दों के बीच के जो विभक्ति चिन्ह हो जाएंगे वो लुप्त हो जाएंगे। जैसे राजपुत्र, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये क्या है, एक समास है। अब समास है तो समास का विग्रह भी होता होगा, संधि है तो संधि का विच्छेद भी होता है, तो समास है समास का विग्रह भी होता है। तो यहाँ पर देखिए, समासिक शब्दों के बीच के संबंधों को स्पष्ट करना समास विग्रह कहलाता है। मीन्स कि समासिक शब्दों के बीच में जो है वो संबंध जो है उसे हम स्पष्ट कर देते हैं तो समासिक विग्रह कहलाता है। विग्रह के पश्चात समासिक शब्दों का लोप हो जाता है, जो समासिक शब्द है उसे लोप हो जाता है। जैसे राजपुत्र, राजा का पुत्र, यहाँ पर आप देख सकते हैं राजपुत्र को अगर विग्रह करते हैं तो राजा धनपुत्र, यहाँ पर विग्रह हो रहा है। ठीक, और समासिक शब्दों का लोप यहाँ पर जो ये वाला सब ये है का, जैसे राजा का पुत्र, ये जो होता है ये खुद ही आपको जो समास बनेगा तो ये लुप्त हो जाता है। ठीक, राजा का पुत्र के लिए हम क्या राजपुत्र लिखते हैं तो ये का जो है ये विलुप्त हो जाता है।
पूर्व पद और उत्तर पद, बार बार पढ़ते हैं कि किताब में कि पूर्व पद प्रधान होना चाहिए, उत्तर पद प्रधान होना चाहिए। आज ये सब का झंझट ही खत्म कर देते हैं, ठीक। देखिए यहाँ पर क्या होता है पूर्व पद, समास में दो पद होते हैं, एक पूर्व होता है, एक आपको उत्तर होते हैं, ठीक। तो आपको पूर्व जो कहलाते हैं जो पहले आते हैं, उत्तर जो कहलाते हैं बाद में आते हैं। बस बहुत आसान है याद करना। पहले पद को पूर्व पद और दूसरे वाले पद को आपको उत्तर पद कहा जाता है, ठीक। जैसे गंगा जल, यहाँ पर गंगा क्या हो गया, गंगा सबसे पहले हुआ, फिर जल बाद में आया। यहाँ पर गंगा जल, तो गंगा यहाँ पर आपको पूर्व पद हुआ, जल जो हुआ उत्तर पद हुआ। बस यही आपको तो याद करना है, बस हो गया। उत्तर पद पूर्व पद में जो भी कंफ्यूजन दूर हो गया, ठीक। में इसकी पूर्व पद गंगा हो गया और जल उत्तर पद हो गया। पूर्व पद में इसके पहले आएगा और उसके बाद जो आएगा वो आपको उत्तर पद कहलाएगा, ये याद रखिएगा। समास के भेद, देखिए समास के आपको साधारणतः छह भेद होते हैं, ये याद रखिएगा समास के, ठीक। समास के भेद याद रखने के लिए आप किसी भी तरीका से याद कर सकते हैं। अब छः जो भी आपको याद होगा आप याद कर सकते हैं, ठीक। जिसका जन्म तिथि छः तारीख को पड़ता होगा वो ऐसे भी याद रख सकता है कि समास छः होता है। जिसका छः छठवां महीना में जन्म तिथि जन्म होगा वो ऐसे भी याद कर सकते हैं। इसका उन्नीस सौ छियानवे दो हज़ार छः या ऐसे कर कर जन्म होगा उसे, तो वो ऐसे भी याद कर सकता है। तो आपको जैसे भी ट्रिकली याद करना है आप याद कर सकते हैं। जिसके घर में छः सदस्य हो वो भी ऐसे याद कर सकता है। हमारे घर में छः सदस्य, इसलिए समासों की संख्या छः है, तो यहाँ पर आप याद कर सकते हैं। देखिए पहला है अव्ययीभाव समास है, फिर तत्पुरुष समास है, फिर द्विगु समास है, फिर द्वंद्व समास है, फिर बहुव्रीहि समास है और फिर कर्मधारय समास है। तो ये समास के आपके प्रकार हुए। अब अव्ययीभाव, अब देखिए अव्ययीभाव जो समास है इसे किसे कहते हैं? अव्ययीभाव समास जो है ये क्या कहलाता है? यहाँ पर अवयव, अवयव यहाँ पर ध्यान से रखिएगा, इसी से बना है अव्ययीभाव समास, ठीक। तो जिस समास का पूर्व पद प्रधान हो, ये इसकी यहाँ पर पूर्व पद प्रधान हो और वो अवयव हो, यहाँ पर खुद ही पूर्व पद देखिए अवयव जो भाव में जुड़ा है तो ये अवयवभाव समास बना है। तो यहाँ पर अवयव जो है वो खुद एक जो पूर्व पद होगा वो क्या होगा, एक अवयव होगा, उसे अवयव भाव समास कहते हैं। अगर अवयवभाव समास भी बना है तो एक आपको अवयव में ही भाव जुड़ गया है तो अव्ययीभाव समास बना है, ठीक। यहाँ पर देख सकते हैं जैसे यथामति, यथामति मति के अनुसार, ठीक, आमरण मृत्यु तक, ठीक। इनमें से यथा या आ ये जो भी है ये क्या है, अवयव है। ये जो भी है ये क्या है, अवयव है। तो जिस समास का पहला पद अवयव हो तथा वो प्रधान हो वो अवयवभाव समास कहलाता है। अब ये इसका बहुत याद करना, ट्रिकली याद कर सकते हैं कि इसका जब भी पहला पद होगा वो छोटा होगा। पहला पद जो होगा ये प्रधान तो होगा ही होगा, ये पहला पद छोटा भी होगा। देखिए यहाँ पर यथा, देखिए यथा छोटा है यहाँ पर, ठीक। यहाँ पर देखिए ये जो हुआ आमरण हुआ, आ यहाँ पर देखिए आज हुआ ये एक छोटा है यहाँ पर आ, तो ये आमरण हुआ तो ये छोटा है, ठीक। और यहाँ पर यह भी याद रखिएगा कि हमने पढ़ाया था आपको उपसर्ग और प्रत्यय, उपसर्ग जो शब्द के पहले लगता है तो ये आप देखिएगा ये आमरण में तो अ जो है, आ जो है ये क्या है, एक प्रकार का आपको उपसर्ग है। तो इसमें देखिएगा अव्ययीभाव समास को अगर जांचना है आपको तो जहां एक क्या आता है, अव्ययीभाव समास में एक क्या आता है, आपको उपसर्ग आता है। शुरू में क्या आता है, उपसर्ग आता है, वो अव्ययीभाव समास हो जाता है। जैसे आमरण में यहाँ पर यथा जो हो, यथा एक उपसर्ग है, ठीक, ये मिति में बना है तो यथा मिति बन गया है, ठीक। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। और दूसरा ट्रिक याद ये भी रखिएगा, जहाँ एक ही शब्द बार बार आवृत्ति हो वो अव्ययीभाव समास। मीन्स कि एक ही शब्द दो बार अगर आते हैं या उससे भी ज़्यादा बार, तो वो भी अव्ययीभाव समास आता है। दो हम बताएं आपको कि पहला तो आपको देखिएगा कि उसमें एक आपको पक्का मिलेगा उपसर्ग, उपसर्ग जो शब्द के पहले लगता है, ठीक, और वो छोटा होगा, ठीक, अवयव के रूप में होगा, उसे अव्ययीभाव समास कहते हैं। और एक बार बार दो शब्दों का रिपीटेशन होगा, ठीक। यहाँ पर आप देख सकते हैं दिनों दिन, दिन बार दो बार मिला है तो यहाँ पर दिनों दिन बना है, ठीक। रातों रात, रात दो बार मिला है तो रातों रात, घर घर, हाथों हाथ, यहाँ पर दो बार हो रहा है ना, रिपीटेड हो रहा है ना, तो ये अव्ययीभाव समास कहलाते हैं। कुछ अन्य उदाहरण भी यहाँ पर मैंने आपको सम्मिलित कर लिया है। आजीवन, जीवन भर, यहाँ पर आ जो है, आ आ क्या है यहाँ पर, आ देखिए जीवन में लगा है, आ आ एक क्या है, उपसर्ग है। उपसर्ग में मैंने आपको पढ़ाया था, ठीक। यथा समर्थ, यथा क्या है, एक उपसर्ग है। यथाशक्ति, यथा क्या है, एक आपको उपसर्ग है और शक्ति में जुड़ा है। और ज़्यादातर देखिएगा उपसर्ग जो होता है ये छोटा ही होता है, आकार की दृष्टि से छोटा होता है ना शब्द की दृष्टि से, तो ये आपको आसानी से याद हो गया होगा। अब अव्ययीभाव की पहचान के लिए भी मैंने बताया गया, यहाँ पर भी कुछ ट्रिक लिखा हूँ। इसमें समस्त पद अवयव बन जाता है, जो समस्त पद है ये खुद ही एक अवयव बन जाता है, अर्थात समास लगने के बाद उसका रूप कभी नहीं बदलता, ठीक, समास लगने के बाद उसका रूप नहीं बदलता। इसके साथ विभक्ति चिन्ह भी नहीं लगता है, विभक्ति चिन्ह भी लोप हो जाता है, नहीं लगता है, ठीक। अव्ययीभाव समास जिस समास का पहला पद पूर्व पद प्रधान हो और वो अवयव हो उसे अव्ययीभाव समास कहते हैं। ये तो मैंने आपको बताया ऊपर ही, ठीक, कि निडर, डर के बिना, नी आपको देखिए निडर में मैं पूछूंगा कि कौन सा उपसर्ग है, यहाँ पर क्वेश्चन बन सकता है तो नी हो जाएगा। और ये मैंने बताया कि आपको अव्ययीभाव समास में पक्का जो सब पहले वाला होगा वो क्या होगा, एक प्रकार का उपसर्ग होगा, ठीक, या वो छोटा होगा। देखिए नी जो है यहाँ पर छोटा है, डर में लगा है, छोटा तो होगा ही होगा, या रिपीटेशन वाला जो आएगा वो भी आपको अव्ययीभाव समास हो जाएगा, ठीक। जो अव्ययीभाव समास ये तीन प्रकार के होते हैं, यहाँ पर देख लीजिए, ठीक, तीन प्रकार के आते हैं इसके अव्ययीभाव समास में। अब यहाँ पर देखिए उपसर्गों से बने पद, पहला मैंने उपसर्ग वाला बताया जिनमें उपसर्ग विशेषण, उपसर्ग विशेषण ना हो, जैसे आ, नीर, प्रति, नीस, भर, खुश, बे, ला, यथा, उपसर्गों से बने शब्द ही क्या कहलाते हैं, अव्ययीभाव समास कहलाते हैं, ठीक। तो इसमें क्या होते हैं, जो ये ये आपको शब्द दिया है, आ दिया है, निर दिया है, प्रति दिया है, निस दिया है, <clears throat> भर दिया है, खुश दिया है, बे, ये शुरू में लगेंगे क्योंकि उपसर्ग जो होते हैं ये शुरू में लगते हैं और जो बनते हैं शब्द वो अव्ययीभाव समास कहलाएंगे। उदाहरण के लिए आजीवन, देखिए आ लगा है, ये एक प्रकार का उपसर्ग है जो कि आजीवन बना है, ठीक, आजीवन बन गया। ये निर्दोष, नी आपको क्या है, एक प्रकार का उपसर्ग है जो कि आपको लगा है दोष में, तो निर्दोष बन गया है। प्रतिदिन, प्रति आपको क्या है, एक प्रकार का उपसर्ग है जो प्रतिदिन, तो ऐसे कर आप देखिएगा तो बनता है, ठीक। ख में क्या है कि एक ही शब्द दो बार आते हैं, एक ही शब्द दो बार आएंगे, जैसे घर घर, घर के बाद घर, नगर नगर नगर, नगर के बाद नगर, ये भी आपको क्या हो जाएंगे अव्ययीभाव, जो एक ही शब्द बार बार आते हैं। ग में देख लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, एक जैसे दो शब्दों के मध्य बिना संधि नियम का कोई मात्रा या व्यंजन है, बिना संधि नियम का कोई मात्रा या व्यंजन है, एक शब्द आपको एक जैसे दो शब्दों के बीच, जैसे हाथों हाथ, हाथ ही हाथ, इसमें जो है ये है जो आपको संधि के नियम विलुप्त हो जाते हैं, ठीक। दिनों दिन, दिन दिन ही दिन में, हाथों हाथ में, हाथ ही हाथ में, बागो बाग, बाग ही बाग में, ठीक। ये जो आता है ये भी आपको रिपीटेशन हो रहा है दो दो बार, और इसमें क्या हो रहा है कि संधि के नियम लुप्त हो जा रहा है, ठीक। अव्ययीभाव समास समझने के लिए मैंने आपको बता दिया बहुत से तरीका, जो भी आपको एक तरीका अपनाना हो अपना कर समझ सकते हैं, ठीक। तत्पुरुष समास देखिए, इसके बाद आता है दूसरे नंबर पर तत्पुरुष। ये जो तीन समास है ना ऊपर के तीन समास, अव्ययीभाव, तत्पुरुष और कर्मधारय समास, इसी में लोग कंफ्यूजन हो जाते हैं, जो कि इसे याद करना और भी आसान होता है। तत्पुरुष समास क्या है, तो जिस समास का उत्तर पद प्रधान होता है, आपको अव्ययीभाव में पूर्व पद प्रधान था, इसमें उत्तर पद प्रधान हो और पूर्व पद क्या हो जाता है, गौण हो जाता है, साइलेंट हो जाता है, उसे तत्पुरुष समास कहते हैं। जैसे कि तुलसीदास कृत, तुलसीदास द्वारा कृत, यहाँ कृत जो है ये मेन आपको उत्तर पद है ना, ये आपको उत्तर पद यही सबसे ज्यादा अपना भूमिका निभा रहा है, इसकी तुलसीदास द्वारा, तुलसीदास द्वारा रचित। सराहत, शरीर से आहत, हत में आहत, जो शरीर से आहत, ये आपको जो है उत्तर पद है, हत जो है। तो तत्पुरुष समास के छह भेद होते हैं और इसे पहचानने के लिए सबसे आसान तरीका मैं आपको बता दूं तो दूसरा पद इसका सबसे पहले प्रधान हो, और दूसरा पद जब प्रधान होगा तो वो छोटा होना चाहिए, ठीक। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने आपको अव्ययीभाव में बनाया बताया कि पहला पद प्रधान होता है और पहला पद अक्सर देखिएगा उपसर्ग होता है और उपसर्ग अक्सर देखिएगा छोटा होता है। वैसे इसका आपका जो उत्तर पद होता है या दूसरा पद प्रधान होता है और वो जो होता है वो छोटा होता है, जिसमें आपको ये कौन सा तत्पुरुष समास में, ठीक। अब यहाँ पर मैं आपको एग्जाम्पल तहत बना दे, देखिए ये तुलसीदास कृत, तुलसीदास कितना बड़ा है और उत्तर पद यही ना हुआ, कृत देखिए कितना छोटा है, तो दूसरा पद एकदम छोटा होता है। देखिए यहाँ पर सराहत, देखिए सार से आहत, यहाँ पर हत देखिए कितना छोटा है यहाँ पर, ठीक। तो ये जो होता है, और एक और इसको पहचानने का नियम है कि कारक चिन्ह लोप हो जाते हैं। इसमें क्या हो जाता है, कारक चिन्ह लोप हो जाते हैं। कर्ता कारक, कारक मैंने आपको कल ही बताया था कल ही के वीडियो में। तो ये द्वारा जो है अपने पढ़े ना, कर्ता ने कर्म को करण से, ये द्वारा यहाँ पर ये जो पढ़े हैं इससे आपको जैसे सराहत, सराहत से यहाँ देखिए से जो है ये लुप्त हो जाता है, ठीक। तो कभी भी बोल कर देखिए और इसका प्रकार भी देखिएगा तत्पुरुष का, तो तत्पुरुष समास के आपको छह भेद होते हैं, समास का भी छह भेद होता है, तत्पुरुष का भी छह भेद होता है। जैसे कर्म तत्पुरुष, करण तत्पुरुष, संप्रदान तत्पुरुष, अप्रदान तत्पुरुष, संबंध तत्पुरुष और अधिकरण। मैंने ये इसमें से सभी का मैंने आपको बताया है कारक चिन्ह, और जो जो उसमें कारक चिन्ह था वही इसमें लोप हो जाता है। तो बस कारक चिन्ह से आप याद रख लीजिए किसमें आता है, तत्पुरुष समास में आता है। छह प्रकार के होते हैं और वो कारक चिन्ह पर ही डिपेंड करते हैं, ठीक, ये याद रखिएगा। तो ये आपको तत्पुरुष समास को याद रखने का सबसे अच्छा है कि कारक चिन्ह उसमें लोप हो जाता है और उसका छह भेद होता है जो कि कारक चिन्ह के अकॉर्डिंग ही उसको बनाया गया है, ठीक। अब यहाँ पर कर्मधारय समास, कर्मधारय समास भी देखिए बहुत ट्रिकली मैं बता दूंगा आपको। परिभाषा देखिए, जिस समास का उत्तर पद प्रधान हो और पूर्व पद और उत्तर पद में विशेषण और विशेष्य का, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर पूर्व पद में और उत्तर पद में देखिए इसमें प्रधान तो होगा उत्तर पद ही, ठीक, लेकिन यहाँ पूर्व पद और उत्तर पद में विशेषण और विशेष्य अथवा अपमान, अपमान और उपमेय का संबंध हो उसे कर्मधारय समास कहते हैं। अपमान उपमेय का जिसमें संबंध होता है या विशेषण विशेषण का संबंध, विशेषण विशेषण का जिसमें संबंध होता है वो कौन सा समास कहलाता है, कर्मधारय समास, ठीक। अब यहाँ पर भवसागर, भव सागर, संसार रूपी सागर, यहाँ पर आप देख सकते हैं भव सागर का क्या हुआ, यहाँ पर संसार रूपी सागर, ठीक। तो यहाँ पर आप इसमें क्या ट्रिक मिला सकते हैं कि सबसे पहला पद जो होगा वो विशेषण होगा। दिया हुआ है कि यहाँ पर साफ साफ दिया है कि जो आपको पूर्व पद है विशेषण और उत्तर पद जो होगा ये आपको विशेष होगा, ठीक। तो यहाँ पर जो पहला पद होगा ये आपको सबसे पहले क्या होगा, विशेषण होगा। तो भव देखिए, भव यहाँ पर, ठीक है, संसार रूपी सागर भव, ये विशेषण बता रहा है। घन श्याम, ठीक, यहाँ पर घन इसकी बादल जैसा, बादल घन जो होता है ये विशेषण ही न बताता है, ठीक। तो ये आपको पहला पद जो हुआ ये विशेषण हुआ, ठीक। फिर क्या हुआ इसमें याद करने का कि दूसरे पद से तुलना की जाती है इसमें, दूसरे पद में इसकी भव सागर में किस संसार रूपी सागर, किसके रूपी सागर की तुलना किससे की जाती है, संसार रूपी सागर। घन श्याम इसकी बादल जैसा काला, बादल जैसा काला, ठीक, घन श्याम, श्याम में काला होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये दिया हुआ है और ये एक दूसरे से क्या कर रहे हैं, तुलना कर रहे हैं, ठीक। और विग्रह करने पर इनके बीच में एक चिन्ह आता है, है जो या के समान, है जो या के समान आता है। जैसे भव सागर इसकी संसार रूपी है जो सागर, ठीक, इसे भी ऐसे बोल सकते हैं ना, संसार रूपी है जो सागर, उसे हम भावसागर कहते हैं। या आप ऐसे बोल सकते हैं कि घनश्याम, ठीक। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बादल के जैसे, बादल के जैसे, इसे भी वैसे तो बोल सकते हैं बादल के जैसे जो काला है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, घनश्याम। तो इसके बीच में देखिएगा दो शब्द आता है, है जो या के समान, ठीक, ये भी आपको पहचानने का नियम है। अब यहाँ पर देखिए, ये यहाँ पर कुछ मैं बता दिया हूँ, समास विग्रह दिया, समास पद दिया, चंद्रमुख, चंद्र जैसा मुख या चंद्र, चंद्र जैसा है जिसका या है जो मुख, यहाँ पर है जो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। देह लता, देह जैसे या देह के समान है जो लता, देह रूपी लता या देह के समान है जो रूप है, देह के समान है लता, उसे देह लता भी बोला जाता है। रूपी को है, है जैसे के समान आप आराम से बोल सकते हैं। तो ऐसे कह सकते हैं नील कमल, यहाँ पर नीला है जो कमल, यहाँ पर देखिए नीला है जो कमल। तो इसके बीच में विग्रह कीजिएगा तो दो शब्द आता है, जो आपको है जो आएगा या के समान होगा, नीला कमल या नील कमल हो जाएगा, ठीक। पीताम्बर, पीला अंबर, पीला अंबर यहाँ पर दिया है, वस्त्र जिसे बोला जाता है पीताम्बर, इसे ऐसे भी बोल सकते हैं पीला है जो अंबर, मतलब वस्त्र या अंबर, पीला है जो अंबर, ठीक। ये आपको आराम से विग्रह कीजिएगा तो आपको समझ में आ जाएगा और ये आराम से आप लगा सकते हैं कर्मधारय समास में, ठीक, ये याद रखिएगा। तो आगे चलते हैं, देखिए कर्मधारय जो समास है इसके बाद आता है द्विगु समास। अब यहाँ पर द्विगु समास में बहुत आसान है, द्विगु, द्विगु समास को पहचानना कैसे आसान है? द्विगु समास को पहचानना ऐसे स्थान है कि जिस समास के पूर्व पद संख्यावाचक है, द्विगु से है ना, द्विगु से दो भी बना सकता है आपको, द्विगु से द्विगु जो भी आता है संख्या में आता है, तो ये संख्यावाचक विशेषण होता है। सबसे जो पहला पद होता है पूर्व पद जो होता है ये संख्यावाचक विशेषण होता है, इसे द्विगु समास कहते हैं, ठीक। और ये कभी भी जब संख्या आएगा तो वो तो समूह को ही इंगित करेगा, समूह को इंगित करेगा, समाहार को इंगित करेगा कि मिस बहुत चीज़ को जब इकट्ठा हम कर देते हैं, मान लीजिए चार पाँच बुक रख देते हैं तो नहीं ना बोलते हैं कि चार बुक यहाँ पर है, ठीक, तो पांच बुक, तो चार जो आ रहा है संख्या आ रहा है तो समूह को दिखाने के लिए ही आ रहा है, ठीक। तो ये है आपको द्विगु समास समझने का सबसे कि सबसे पहले संख्यावाचक विशेषण आएगा पहला, जैसे नौ ग्रह, नौ यहाँ पर आ रहा है, ठीक, त्रिफला त्रि आ रहा है यहाँ पर, तीन जो है नौ ग्रहों का समूह यहाँ पर देख सकते हैं।
त्रि है तीन, यहाँ पर देखिए नौ रात्रि, नौ रात्रों का समूह, अठन्नी आठ अनों का, यहाँ पर आप देख सकते हैं जो दो आ रहा है, तीन आ रहा है, चार आ रहा है, चौमासा चार मासों का समूह। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये सबसे पहले संख्यावाचक विशेषण आता है, ठीक। तो इसे याद करना बहुत ही आसानी है। अब यहाँ पर द्वंद्व समास, द्वंद्व समास बड़ा कंफ्यूजन कर देता है। इसके शब्द याद रखिए, द्वंद्व क्या बोल रहा है, ये द्वंद्व बोल रहा है। मीन्स कि अब जो आदमी बोला जाता है ना कि अपने मन में ही द्वंद्व चल रहा है, मीन्स कि विचार से एक दूसरे के, जैसे एक गलत विचार और एक सही वाला विचार, दोनों अपने में युद्ध कर रहे हैं, ठीक। द्वंद्वात्मक आप पढ़े होंगे, थ्योरी भी पढ़े होंगे पॉलिटिकल साइंस में, द्वंद्वात्मक थ्योरी। तो यहाँ पर द्वंद्व समास जो होता है इसमें क्या होता है, जिस समास के दोनों पद यहाँ पर प्रधान होते हैं, दोनों बोलते हैं कि हम प्रधान हैं, हम प्रधान हैं, ठीक। तथा विग्रह करने पर और या एवं योजक चिन्ह लगते हैं, उसे द्वंद्व समास कहते हैं। इसमें क्या लग सकता है, और लग सकता है, या लग सकते हैं, या योजक चिन्ह एवं लग सकते हैं, ठीक। ये जब भी चिन्ह आते हैं तो वो द्वंद्व है। द्वंद्व में यही सब तीनों चिन्ह आता है। द्वंद्वात्मक कोई भी बात आप सोचिए तो सोचिए, हम या तो बोलेंगे ना एग्जाम पास हो सकते हैं या फेल हो सकते हैं, यही ना मन में सोचिएगा, हम फॉरेस्ट गार्ड के एग्जाम पास हो सकते हैं या फेल हो सकते हैं। द्वंद्व तो यही चल रहा है, पास होने के लिए क्या ट्रिक अपनाया जाए और फेल होने के लिए क्या ट्रिक अपनाया जाए, तो फेल तो ऐसे ही हो जाइएगा, नहीं पढ़िएगा तो। तो ये जो होता है ये द्वंद्वात्मक चलता है, तो इसमें कभी भी और आएगा या आएगा या आपको एवं आएगा, ठीक, ये आपको चिन्ह आएंगे तो आप समझ जाइएगा ये द्वंद्व समास है। और कभी भी द्वंद्वात्मक विचारों के बीच युद्ध चलते रहता है, वैसे ही आपको शब्दों के बीच भी चलते रहता है। जैसे माता पिता, माता पिता को हम क्या बोल सकते हैं, माता और पिता, ठीक, भाई बहन, भाई और बहन, यहाँ पर राजा रानी, बीच में देखिएगा और की जगह हम लोग हाइफन का चिन्ह यहाँ पर देखिए, यहाँ पर अब जो है इसका उपयोग करते हैं, ठीक। दुख सुख, दुख और सुख, और यहाँ पर दो बात ध्यान में रखिएगा कि यहाँ पर उल्टा भी आता है, ठीक। जैसे कि माता और पिता एक दूसरे से एकदम मतलब मुख्तलिफ उल्टे हो गए, कैसे आपको हो गए, जैसे माता तो आपको फीमेल है आपको, और मेल में आपको पिता हो गए, ठीक। तो ये आप देख सकते हैं भाई बहन, ठीक, राजा रानी, दुख और सुख, दुख सुख एक दूसरे के विपरीत है, ये दूसरे के नेचर के विपरीत है। दुख आपको आएगा, सुख आएगा, तो एक दूसरे के क्या होगा, विपरीत होगा। दिन रात आप देख सकते हैं, राजा प्रजा, यहाँ पर ये जो है बीच में आपको ये वाला चिन्ह जो आएगा ये समझ लीजिएगा, जब भी, भी चिन्ह आएगा आप आंख मूंद कर लगा दीजिएगा, द्वंद्व समास। यहाँ पर देखिए और का प्रयोग समान प्रकृति के लिए होता है, जो और होता है ये समान प्रकृति के लिए होता है पदों के मध्य में, और या जो प्रयोग होता है ये असमान प्रकृति के लिए होता है, इसके विपरीत के लिए होता है, ठीक, ये याद रखिएगा। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं उदाहरण, माता पिता, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, माता और पिता, माता और पिता, ये समान प्रकृति के शब्द हैं, ठीक, ये याद रखिएगा। गाय भैंस, गाय और भैंस ये समान प्रकृति के हैं। धर्माधर्म, धर्माधर्म जो है ये आपको विपरीत प्रकृति के, क्योंकि एक धर्म है और एक क्या है, अधर्म है, ठीक। धर्म के सीधे विपरीत में क्या हो जाता है, अधर्म हो जाता है। शूरासुर, शूर एक है एक असुर है, ये भी विपरीत प्रकृति का है, इसलिए इसमें या लगा हुआ है। तो इनके देखिएगा, विग्रह कीजिएगा तो इनके बीच में या एवं और आते हैं, तीन आपको शब्द आते हैं, तो ये क्या हो जाएंगे, द्वंद्व समास हो जाएंगे। फिर आज का लास्ट समास जो होता है बहुव्रीहि समास।
बहुव्रीहि समास किसे कहते हैं। लास्ट है और इसे याद भी करना बहुत ही आसान है। जैसे जिस समास के दोनों पद अप्रधान हो, मीन्स कि दोनों पद अप्रधान नहीं अप्रधान हो और समस्त पद का अर्थ एक अतिरिक्त कोई सांकेतिक अर्थ प्रधान हो। मीन्स कि इसमें क्या होता है कि आप कोई भी पद इसमें मत याद कीजिए, इसका मतलब ही होता है कि कोई अलग मीनिंग निकलेगा, ठीक। हम बोलेंगे कुछ और लेकिन मीनिंग उसका निकलेगा कुछ और, ठीक। तो बस इतना आप समझ लीजिए, ये जो समास कहलाता है इसका मतलब यही होता है बहुव्रीहि समास। जैसे कि इसको बोलिएगा दशानन, तो दशानन हम बोलते हैं कि दस सिरों वाला को हम बोलेंगे, दस सिरों वाला को क्या बोलेंगे, दशानन, जो कि एक तरफ से देखा जाए तो ये द्विगु समास है, दशानन दस सिर वाला, क्योंकि द्विगु में आपको संख्यावाचक विशेषण शुरू में आता है, लेकिन इसका मतलब ही सीधे निकल जाता है क्या, दस सिरों वाला बोलेंगे दशानन, जैसे ही हम बोलेंगे हम लोग को मन में रावण आएगा, मीन्स कि एक तीसरा व्यक्ति आ जा रहा है, रावण आ जा रहा है, ठीक। तो वो, वो क्या हो जा रहा है, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो समास कहलाएगा ये बहुव्रीहि समास कहलाएगा, ठीक। दस सिखो आनंद मिस की जिसका दस मुख है, जिसे हम लोग रावण बोलते हैं, ठीक। ये आपके दिमाग में आ जाएगा कि मिस की एक अलग ही मीनिंग निकल कर आ रहा है जो कि सबसे अलग है। यहाँ पर देखिए नीलकंठ, नीलकंठ बोलेंगे जिसका नीला है कंठ, जिसका नीला कंठ होगा उसके लिए हम बोलेंगे, लेकिन यहाँ पर क्या आ जाएगा, यहाँ पर निकल कर शिव जी आ जाएंगे, ठीक। मिस की जिनका नीला कंठ नीलकंठ उन्हीं को तो बोला जाता है। सुलोचना, सुंदर है लोचन, जिसके अर्थात मेघनाथ की पत्नी, मेघनाथ की पत्नी सुलोचना उनसे बोला जाता था, सुंदर है लोचन जिसके, ठीक। यहाँ पर पीताम्बर, पीला है अंबर जिसका मिस की भगवान कृष्ण या भगवान विष्णु जी, इनका पीला है वस्त्र होता है जिसे उन्हें पीताम्बर बोला जाता है। लंबोदर, ठीक, लंबा है उदर जिसका पेट जैसे, ठीक, गणेश जी जिनका पेट लंबा है उदर है, ठीक, तो ये लंबोदर इन्हें बोला जाता है। दुरात्मा, बुरी है आत्मा वाला, जैसे दुष्ट उसको जिसको बोला जाता है, ठीक। तो ये जो होता है ये आपको हो जाता है कौन सा समास हो जाता है, ऊपर देखिए फिर से ये जो हो जाता है बहुव्रीहि समास हो जाता है, जो कि अलग ही एक मीनिंग निकल कर आ जाता है, ठीक। तो ऐसे आप याद कर सकते हैं जो भी समास है, मैंने बताने की कोशिश किया बहुत ही साधारण तरीके से, ध्यान।
चलिए अब हम देखते हैं कि आप कितने ध्यान से सारा थ्योरी देखे हैं। अब आपका समय आ गया है टेस्ट लगाने का। तो
सबसे पहला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा अव्ययीभाव समास है। तो देखिए समास किसे कहते हैं, समास मैंने आपको बताया था कि दो या दो से अधिक शब्द मिलकर एक सार्थक अलग शब्द बनाते हैं उसे ही समास कहते हैं। अब अव्ययीभाव समास किसे कहते हैं, सबसे पहला आता है अव्ययीभाव समास। तो जिस समास का पहला पद अवयव हो और वो वही पद प्रधान भी हो, ठीक। इसमें ट्रिकली मैं आपको बताया था कि कभी भी देखिएगा तो पहला पद छोटा होगा मिलाइएगा तो, और कभी भी देखिएगा तो पहला पद ज़्यादातर उपसर्ग मिलेगा आपको, उपसर्ग मिलेगा, ठीक। और एक ही शब्द अगर दो बार आ जा रहे हैं, एक ही शब्द दो बार आ रहे हैं, तब पर भी वो क्या हो जाएगा, अव्ययीभाव समास ही होगा, ठीक। तो ये बताया था। इसमें देखिए प्रतिदिन में देखिए प्रति क्या है, प्रति एक का है आपको उपसर्ग है और वो आया है शुरू में दिन में लगा हुआ है, तो ये क्या हो जाएगा, अव्ययीभाव समास हो जाएगा। तो पहले के आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, ठीक। क्वेश्चन नंबर दूसरा है कि जिस समास के दोनों पद अप्रधान होते हैं, मीन्स कि इसके दोनों पद अप्रधान होंगे, दोनों पद प्रधान नहीं होंगे, जिसे अप्रधान यहाँ लिखा हुआ है, वो कौन सा समास होगा, इसका दोनों पद अप्रधान होता है और कोई तीसरा इसका मीनिंग निकलता है, ठीक। मीन्स कि इसका दोनों पद तो प्रधान होता है लेकिन कोई और मीनिंग निकलता है, वो बहुव्रीहि समास कहलाते हैं, ठीक। जैसे कि लंबोदर, लंबा है उदर, जैसे गणेश जी, ठीक। तो इसके लंबोदर का दोनों पद अप्रधान है, दोनों में कोई का मतलब नहीं निकल रहा है, लेकिन गणेश इसका मतलब बन रहा है इसकी
जिसका पेट लंबा है, लंबा है उधर, जैसे गणेश भगवान जी, ठीक, तो ये आपको हो जाएगा बहुव्रीहि समास। जैसे पीताम्बर, पीला है अंबर, जैसे विष्णु भगवान, कृष्ण भगवान, ठीक, तो ये आपको बनता है। तो दूसरे के आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, यहाँ पर बहुव्रीहि हो जाएगा। देवासुर में कौन सा समास है, देवासुर देखिए, देवासुर में कौन सा समास है ये आपको बताना है। देवासुर, देव और असुर, देव और असुर, तो इसमें क्या हो रहा है, मैंने बोला था कि कभी भी द्वंद्व की बात आए, कभी भी कंपटीशन की बात आए, होता है ना कि तुम पास हो जाओगे हम फेल हो जाएंगे, सीधे अपोजिट की बात आए तो उसमें द्वंद्व होता है, द्वंद्वात्मक विचार होता है, ठीक। तो ये क्या हो जाएगा, द्वंद्व मिस समास हो जाएगा, ठीक, ये याद रखिएगा। थ्री के आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर है कि चौराहा में कौन सा समास है, चौराहा में कौन सा समास है, सबसे पहले ऑप्शन देख लीजिए। यहाँ पर डी में बहुव्रीहि दिया है, ए में द्विगु दिया है, अव्ययीभाव दिया है, तत्पुरुष दिया है। मैंने बोला था कि समास को पहले ध्यान से देखना है और उसके दोनों पद जो होते हैं, इसकी पूर्व पद और उत्तर पद, पूर्व पद में इसकी पहले वाला पद, उत्तर पद में इसकी उसके बाद वाला पद, उसको पहले ध्यान से देखना है, तभी आप समास को समझ पाएंगे, ठीक। तो यहाँ पर देखिए चौराहा, यहाँ पर चार जो संख्यावाचक शुरू में विशेषण आ जाता है पद, ठीक, कोई भी शब्द के संख्यावाचक विशेषण शुरू में आएगा वो जो समास कहलाएगा, ये कौन का समास कहलाएगा, तो द्विगु समास कहलाएगा। कौन सा, द्विगु समास कहलाएगा, ये याद रखिएगा। तो फोर के आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, ठीक। ये आपको द्विगु समास का सबसे अच्छा है जानना कि उसका संख्यावाचक आएगा, ठीक। और द्विगु और बहुव्रीहि में कंफ्यूजन होता है, क्योंकि बहुव्रीहि में कभी कभी संख्यावाचक आ जाता है, लेकिन बहुव्रीहि में यह है अंतर कि संख्यावाचक आने के बाद भी उसका अलग मीनिंग निकलता है। जैसे कि मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ पर दशानन में कौन सा समास है। अब दशानन हम देखेंगे तो दशानन देखेंगे तो ये दस आ रहा है शुरू में, तो सबसे पहले हम द्विगु समास आएगा दिमाग में। लेकिन मैंने क्या बोला था कि कभी भी अव्ययीभाव समास हुआ या द्विगु समास हुआ या कर्मधारय समास हुआ या बहुव्रीहि समास हुआ, कभी भी कोई समास आए अगर चारों ऑप्शन में दिया हुआ है और लग रहा है कि ये चारों ऑप्शन होगा तो उसमें से आपको बहुव्रीहि ही आंसर लगाना है, कभी भी इसको ध्यान में आपको रखना है, ठीक। इसको कभी भी ध्यान में रखना है कि अगर चारों रहे तब पर भी आपको बहुव्रीहि ही लगाना है। अगर पता लगे कि आपको कर्मधारय होगा कि द्विगु होगा कि बहुव्रीहि, तो उसमें बहुव्रीहि ही लगाना है। जैसे इसमें दशानन है तो इस एक तरह से देखा जाए तो एक द्विगु समास भी है, लेकिन इसका दशानन दस सिरों वाला, इसका यही नहीं होता है दस सिरों वाले के लिए दशानन हम बोलते हैं। जैसे रावण, जैसे रावण मीन्स कि इसको दोनों पद यहाँ पर कोई प्रधानता नहीं है दोनों पद का, एक तीसरा ही पद निकल रहा है, ठीक। तो आप देखिएगा दशानन आपको क्या हो जाएगा, बहुव्रीहि समास हो जाएगा। तो ऐसे ही कंफ्यूजन जो होता है, ये कंफ्यूजन दूर करना है आपको, ठीक। फाइव के आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, विशेषण और विशेष्य के योग के योग से कौन सा समास बनता है। विशेषण और विशेषण और विशेष से, एक पद विशेषण होगा तो दूसरा पद विशेष होगा, इससे कौन सा समास बनता है ये आपको बताना है। तो मैंने आपको बताया था कर्मधारय समास के बारे में, ठीक। कर्मधारय समास क्या होता है कि इसका पहला पद विशेषण होता है और दूसरा पद विशेष होता है, या दूसरा पद से तुलना किया जाता है पहला पद का, तो विशेष हो जाता है।
विग्रह करने पर इसमें जब भी, भी देखिएगा विग्रह करने पर हे जो या के समान आएगा। जैसे मैं यहाँ पर कुछ बता दूं, जैसे कि ठीक यहाँ पर देखिएगा महापुरुष, महापुरुष क्या है, एक प्रकार का आपका क्या है, महापुरुष एक प्रकार का आपका कर्मधारय समास है, ठीक। तो सिक्स का आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। महान है जो है आ रहा है ना, महान है जो पुरुष, महापुरुष उसे हम बोलते हैं, तो ये कर्मधारय समास हो जाएगा। सिक्स का आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन है कि साग पात में कौन सा समास है, साग पात में कौन सा समास है, ये आपके सामने क्वेश्चन है कि साग पात में कौन सा समास है। देखिए बीच में हाइफन का उपयोग होता है, तो मैं इस बारे में बताया था कि साग पात, पाप पुण्य, ये सभी में क्या आ जाता है, द्वंद्व समास आ जाता है, ठीक। तो सेवन के आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। माता पिता, ये सभी में द्वंद्व आ जाता है। एट का देखिए कि पीताम्बर में कौन सा समास है, पीताम्बर पीला है आंबर जिसका, जैसे भगवान विष्णु या भगवान कृष्ण को बोला जाता है पीताम्बर, ठीक। तो ये आपको अलग ही, इसका दोनों पद में कोई पद प्रधान नहीं है, ठीक, और ये अलग ही कोई आपको मीनिंग निकल रहा है। ये क्या हो जाएगा, बहुत ही आसान है और यही सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आता है, ठीक। ये हो जाएगा आपको बहुव्रीहि समास। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है, अजन्म शब्द का उदाहरण है। अजन्म जो शब्द है ये किसका उदाहरण है, अजन्म। तो सबसे पहले इसको हम पकड़ते हैं और इसको आ अजन्म दो भागों में डिवाइड कर दिए। अब ये आ क्या है, आ उपसर्ग है, उपसर्ग वही जो शब्द के पहले लगता है और प्रत्यय जो शब्द के बाद में लगता है। तो ये कौन सा, मैंने बताया अ से अव्ययभाव भी होता है, अवयव अवयव के रूप में आ है, और अ से आपको उससे मतलब उपसर्ग भी होता है। तो ऐसे आप मिला सकते हैं कि जो सबसे पहले ये आता है अव्ययीभाव समास में ही होता है कि जिस शब्द का पहला पद प्रधान हो, ये आ रहा है, ठीक। और ये प्रधान के साथ साथ क्या होता है कि एक अवयव भी होता है पहला पद, और तथा ये भी याद रखिएगा इसको पहचानने का कि पहला पद ज़्यादातर उपसर्ग ही होता है, या एक से एक से दो बार अगर एक ही पद आए वो भी अव्ययीभाव समास होता है। तो ये क्या हो जाएगा, अजन्म क्या हो जाएगा, अव्ययीभाव समास हो जाएगा। नौ के आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दस देखिए, क्वेश्चन नंबर दस है कि पाप पुण्य में कौन सा समास है, पाप और पुण्य, पाप पुण्य जैसे एक दूसरे के सीधे उल्टा है पाप और पुण्य, ठीक। तो ये क्या हो जाएगा, ये आपको द्वंद्व समास हो जाएगा, ठीक, द्वंद्व, पाप पुण्य, माता पिता भाई बहन, ये सभी आपको द्वंद्व समास में आ जाते हैं।
पर्यायवाची, आखिर पर्यायवाची कहते किसे हैं? सबसे पहले हम देखते हैं पर्याय का अर्थ क्या होता है। तो पर्याय का अर्थ होता है समान, जो समान अर्थ व्यक्त करता है किसी शब्द का उसे हम लोग पर्यायवाची शब्द कहते हैं। अतः समान अर्थ व्यक्त करने वाले शब्दों को समानार्थक, समानार्थी या पर्यायवाची शब्द कहा जाता है, ठीक। जैसे कुछ पर्यायवाची शब्द मैं आपको बताता हूँ और वीडियो के लास्ट में मैं क्वेश्चन भी रखा हूँ, उसे भी ध्यानपूर्वक देखिएगा। अमृत, अमृत का आपको पर्यायवाची क्या होता है, पीयूष होता है, सुधा होता है, अमीय होता है, जुनोदक होता है और अमित होता है, ये अमृत का, ठीक। फिर आपको होता है धनुष, धनुष का क्या क्या होता है, धनु होता है, चाप होता है, कमान होता है, सरासन होता है, पिनाक होता है, कोदंड होता है, ठीक।
फिर होता है बाग। बाग का आपका क्या क्या पर्यायवाची होता है? वाटिका होगा, कुसुमकार होगा, उद्यान होगा, उपवन होगा, बगीचा होगा, ठीक। वैसे ही शिक्षक, शिक्षक का क्या क्या पर्यायवाची शब्द हो सकता है? गुरु हो सकते हैं, अध्यापक, आचार्य, उपाध्याय, ठीक। वैसे पांचवें में आएगा प्रकाश। प्रकाश का पर्यायवाची क्या क्या होता है? प्रभा हो जाएगा, क्रांति हो जाएगा, ज्योति हो जाएगा और उजाला, ये प्रकाश का पर्यायवाची शब्द होता है। फिर वैसे सीता, सीता का बार बार पूछता है तो इसका हो जाता है विदेही, जानकी, भूमिजा, जनक तन्या, जनक नंदनी, रामप्रिया, ये सब क्या हो जाएगा? ये सीता जी का पर्यायवाची शब्द हो जाएगा। वैसे मित्र, मित्र का क्या क्या पर्यायवाची होता है? सखा होता है, मित होता है, दोस्त होता है, सहचर होता है, ठीक। एट में है महेश। महेश का क्या पर्यायवाची होता है? शिव हो जाएगा, शंकर हो जाएगा, भूतनाथ, चंद्रशेखर, चंद्रमौली, भोले, रुद्र, त्रिलोचन, त्रिनेत्र, आशुतोष, पशुपति और शंभु। ये जरूर याद रखिएगा, महेश जी भगवान शिव जी का नाम ही महेश है और इनका अलग अलग पर्यायवाची शब्द पूछ सकता है। वैसे आंख का लोचन हो जाएगा, नयन हो जाएगा, नेत्र हो जाएगा, चज्जू हो जाएगा, त्रिग हो जाएगा, विलोचन हो जाएगा, दृष्टि हो जाएगा, अच्छी हो जाएगा, ये आंख का आपको पर्यायवाची होता है। वैसे दसवें नंबर में देखिए आकाश का, आकाश का क्या क्या होगा? अंबर होगा, गगन होगा, नभ होगा, वयोम होगा, शून्य होगा, अनंत होगा, आसमान होगा, अंतरिक्ष, ये आपको आकाश का पर्यायवाची शब्द होता है। ग्यारह में देखिए असुर, असुर का क्या क्या पर्यायवाची शब्द हो सकता है? दनुज, निशाचर, राक्षस, दैत्य, दानव, रजनीचर, यातुधान, ये आपको क्या हो जाएगा? ये आपको असुर का पर्यायवाची शब्द। वैसे अमृत बार बार क्वेश्चन पूछा जाता है, यहाँ से बीबीआई एकदम पीयूष हो जाएगा, सुधा हो जाएगा, अमीय हो जाएगा, सोम हो जाएगा, सुरभोग हो जाएगा और मधु, ये आपको अमृत का होता है पर्यायवाची। अरण्य, अरण्य मीन्स क्या होता है? जंगल होता है, वन होता है, कलांतर हो, कांतर होता है, कानन होता है, विपिन, ये आपको अरण्य मीन्स के जंगल के लिए पर्यायवाची शब्द है। कृष्ण, कृष्ण के लिए क्या क्या होगा? गोविंद, गोपाल, माधव, कंस, कंसारी, यशोदानंदन, देवकी पुत्र, ये आप भगवान कृष्ण के लिए उपयोग कर सकते हैं पर्यायवाची शब्द में। पंद्रह है कि इंद्र, इंद्र जी के लिए सुरेश, सुरेंद्र, सुरपति, सचिपति, देवेंद्र, देवेश, वासो, पुरंदर, ये आपको इंद्र के लिए पर्यायवाची शब्द होता है। वैसे कमल का, कमल का क्या होगा? पदम होगा, पंकज होगा, नीरज होगा, सरोज होगा, जलज होगा, कंज होगा, राजीव होगा, अरविंद, शतदल, अंबुज, नलीन, पुष्कर, ये आपको कमल के पर्यायवाची शब्द होते हैं। वैसे ही भगवान गणेश के लिए लंबोदर, जिसका लंबा पेट हो लंबोदर, गण, गजपति, गणपति, एक, एक दंत, विनायक, गजवंदन, मोदक प्रिय, मोदक मीन्स की आपको लड्डू होता है तो मोदक प्रिय, गजानन, ये आपको गणेश जी का होता है। गंगा, गंगा का होगा भागीरथी, मंदाकिनी, विष्णुपदी, देवप्रज्ञा, देवनंदी, सुर सरिता, सुरसरी, ये आपको क्या होगा गंगा के लिए। वैसे ही चंद्रमा के लिए पर्यायवाची शब्द चंद्र, रा, राकापति, राकेश, मयंक, सोम, ससु, इंदु, ये चंद्रमा के लिए पर्यायवाची शब्द होता है। द्रव्य, द्रव्य के लिए तो धन, दौलत, वित्त, संपत्ति, संपदा, विभूति, ये द्रव्य का क्या होता है पर्यायवाची शब्द होता है। इक्कीस नंबर में देखिए पृथ्वी, पृथ्वी का क्या होगा? भू हो जाएगा, भूमि हो जाएगा, इला हो जाएगा, धरती, धरती, एक धरती ऐसे ऐसे भी धरती, मेदिनी, अचल, वसुधा, वसुंधरा, उर्वी, ये सब आपको पृथ्वी का पर्यायवाची शब्द हो जाता है। वैसे बाईस नंबर में देखिए पंडित, पंडित का क्या होगा? प्राज्ञ होगा, कोविद होगा, मनीषी होगा, विद्वान, शुद्धि, ये सब आपको पंडित के पर्यायवाची शब्द होते हैं। वैसे तेईस नंबर में पुष्प का देखिए पर्यायवाची शब्द फूल हो जाएगा, कुसुम हो जाएगा, सुमन हो जाएंगे, प्रसन्न हो जाएगा, पिहुल, फूल, ये आपको पुष्प का पर्यायवाची शब्द होता है। वैसे सोना के लिए क्या क्या होता है? स्वर्ण हो जाएगा, कंचन हो जाएगा, कनक हो जाएगा, हेम हो जाएगा, कुंदन हो जाएगा, ये सोना का क्या होता है? पर्यायवाची शब्द होता है। और आज का लास्ट देखिए सूर्य, सूर्य का पर्यायवाची शब्द रवि, सूरज, दिनकर, प्रभाकर, आदित्य, दिनेश, भास्कर, दिनकर, दिवाकर, भानु, आदित्य, ये सभी क्या होते हैं? सूर्य के पर्यायवाची शब्द होते हैं। तो आपको 25 मैंने पर्यायवाची शब्द कराया। अब चलिए मैं क्वेश्चन कराता हूँ, इसी से आपको पर्यायवाची शब्द निकाल कर बनाया जाता है। मुख्यतः जो भी मैं कराया यहीं से क्वेश्चन आपको आता है। तो चलिए मैं आपको टेस्ट लेता हूँ। सबसे पहला क्वेश्चन है अश्व का पर्यायवाची शब्द है। अश्व, अश्वमिस क्या होता है आप सभी लोग जानते हैं। तो अश्व का पर्यायवाची शब्द घोड़ा या घोटक होगा, ठीक। तो इसके आंसर क्या हो जाएगा? पहले के आंसर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दूसरा है निम्नलिखित में कौन समुद्र का पर्यायवाची शब्द नहीं है? समुद्र का पर्यायवाची शब्द इसमें से कौन नहीं है ये आपको बताना है। तो ये सागर तो होगा पर्यायवाची शब्द, रत्नाकर भी होगा और जलधि भी होगा। ये नीरद जो होगा ये आपको समुद्र का पर्यायवाची शब्द नहीं है। तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ पर सी हो जाएगा, ठीक। वैसे तीसरा नंबर क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में कौन सा शब्द गणेश का पर्यायवाची शब्द नहीं है? मैंने गणेश का आपको बताया था, तो गणेश का कौन सा इसमें से पर्यायवाची शब्द नहीं है ये आपको बताना है, नहीं पूछ रहा है, ठीक। जल्दीबाजी में ये मत लगा दीजिएगा कि कौन है, तो ये नहीं है। यहाँ पर कौन हो जाएगा? गणपति तो होगा, करियवर्धन भी होगा, विनायक भी होगा, ये चंद्रचूड़ नहीं होगा, चंद्रचूड़ नहीं होगा, ये आपको गणेश का आपको पर्यायवाची शब्द चंद्रचूड़ नहीं होगा। थ्री के आंसर क्या हो जाएगा? सी। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, निम्न में से कौन सा शब्द सूर्य का पर्यायवाची शब्द नहीं है? ये आपको बताना है कौन से इसमें से सूर्य का पर्यायवाची शब्द नहीं है। ये तो इसमें से आपको दिवाकर तो होता है सूर्य का पर्यायवाची, तरणी भी होता है, विश्वानस भी होता है, शार्दुल, शार्दुल जो होगा ये आपको सूर्य का पर्यायवाची शब्द नहीं होगा। फोर के आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ पर डी हो जाएगा, ठीक। वैसे क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, निम्नलिखित शब्द में कौन सा शब्द लक्ष्मी का पर्यायवाची नहीं है? ये आपको बताना है कि कौन सा शब्द लक्ष्मी का पर्यायवाची नहीं है। अगर लक्ष्मी का पर्यायवाची आपको याद है तो ये आप नहीं है कौन, ये बता सकते हैं, ठीक। तो इसमें से कौन सा नहीं हो जाएगा? ये महाश्वेता नहीं होगा। बाकी कमला, इंदिरा, पद्मा, ये आपको लक्ष्मी का पर्यायवाची शब्द होता है, ये इसके आंसर हो जाएगा सी, महाश्वेता। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कह रहा है, ये आपके सामने है कि बादल का पर्यायवाची शब्द नहीं है। इसमें से कौन सा है जो बादल का पर्यायवाची शब्द नहीं है, ठीक। तो ये देखिए अमृत दिया, अब्र, जिमूत, वारिद, मरकट, तो यहाँ पर जो ये डी वाला हो जाएगा ये आपको बादल का नहीं होगा। सिक्स के आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। बाकी ये जिमूत, अब्र, वारिद, ये सब आपको बादल का पर्यायवाची शब्द है। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, निम्नलिखित में कौन सा स्त्री का पर्यायवाची शब्द नहीं है? ये बताना है इसमें से कौन सा स्त्री का पर्यायवाची शब्द नहीं है, ठीक।
कौन सा इसमें से स्त्री का पर्यायवाची शब्द नहीं है, सेवन का बताइए। तो वामा, कामिनी, महिला, ये सभी स्त्री का पर्यायवाची शब्द है। बाकी इंदिरा जो है ये आपको स्त्री का पर्यायवाची शब्द नहीं है, ठीक, इंदिरा। सेवन के आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट देखिए, निम्नलिखित में कौन सा आकाश का पर्यायवाची शब्द नहीं है, ये आपको बताना है कौन से इसमें से आकाश का पर्यायवाची शब्द नहीं है, ठीक, नहीं पूछ रहा है तो ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर एट है, तो इसमें से कौन सा आकाश का, शून्य, अंबर, अंतरिक्ष, ये आकाश का आपको है। नीलाभ जो हो जाएगा ये आपको आकाश का पर्यायवाची शब्द नहीं है, ठीक, तो इसके आंसर हो जाएगा डी। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ देखिए, निम्नलिखित में कौन सा सरस्वती का पर्यायवाची शब्द नहीं है, ये आपको बताना है कि कौन से इसमें सरस्वती का पर्यायवाची शब्द नहीं है। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है, ठीक, तो ये हो जाएगा आपको कौन सा नहीं है पूछ रहा है, तो यहाँ पर हो जाएगा सिंहस्था। बाकी महाश्वेता, वीणापाणी, हंसवाहिनी, ये सब माँ सरस्वती जी का पर्यायवाची शब्द है, लेकिन ये आपको सिंहस्था नहीं है। क्वेश्चन नंबर दस देखिए, निम्नलिखित में कौन सा गंगा का पर्यायवाची शब्द नहीं है, इसमें से बताना है कौन सा गंगा का पर्यायवाची शब्द नहीं है। क्वेश्चन नंबर दस है, तो क्वेश्चन नंबर दस के आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, भागीरथी, मंदाकिनी, सुरसरिता, ये मैंने आपको बताया गंगा के पर्यायवाची शब्द है, लेकिन त्रिवेणी जो हो जाएगा ये गंगा के पर्यायवाची शब्द नहीं होगा, ठीक, दस के आंसर भी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखिए, शंधो किसका पर्यायवाची शब्द है, शंधो किसका पर्यायवाची शब्द है ये आपको बताना है, शंधो किसका पर्यायवाची शब्द है, क्वेश्चन नंबर ग्यारह है। तो ये शंधो आपको सभ्यता भी आपको मिलता होगा, सिंधु घाटी सभ्यता, सिंधु सभ्यता, ये घोड़ा का पर्यायवाची शब्द है, ठीक। तो ग्यारह के आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, ये आपको याद रखिएगा। आगे चलते क्वेश्चन नंबर बारह, निम्न में से कौन सा दिन का पर्यायवाची शब्द नहीं है, ये बताना है कौन सा दिन का पर्यायवाची शब्द नहीं है, ये आपको बताना है, ठीक। तो यहाँ पर हो जाएगा दिन का पर्यायवाची शब्द कौन सा नहीं है, बारह का बताइए, तो ये हो जाएगा आपको विभाकरी, विभावरी, विभावरी नहीं है, बाकी दिवस, दीवा, वासर, ये आपको दिन का पर्यायवाची शब्द है। तो बारह के आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तेरह देखिए, निम्न में से कौन सा शब्द अंधकार का पर्यायवाची शब्द नहीं है, नहीं है पूछ रहा है कौन सा अंधकार का पर्यायवाची शब्द नहीं है, ये आपको बताना है। तो ये आपको अंधेरा, तम, तिमिर, ये सभी है। रुद्र जो है ये अंधकार का नहीं है, रुद्र, ठीक। तो तेरह के आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौदह देखिए, निम्न में से कौन सा शब्द ओस का पर्यायवाची शब्द नहीं है, ओस का पर्यायवाची शब्द नहीं है, ये आपको बताना है कौन से ओस का पर्यायवाची शब्द नहीं है। तो ये आपको जो ओस का पर्यायवाची शब्द नहीं है, रसाल, रसाल जो होगा ओस का पर्यायवाची शब्द नहीं है। बाकी तुषार, शेफाली, शबनम, ये सब आपको ओस का पर्यायवाची शब्द है, तो ये डी हो जाएगा चौदह का। क्वेश्चन नंबर पंद्रह और आज का लास्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन एक पर्वत का पर्यायवाची शब्द है, ये बताना है कि इसमें से कौन पर्वत का पर्यायवाची शब्द है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखिए ध्यानपूर्वक, तो ये आपको हो जाएगा अद्रि, सी हो जाएगा इसके आंसर, ये पर्वत का पर्यायवाची शब्द शब्द है अद्रि। तो पंद्रह के आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, ठीक, ये याद रखिएगा। तो टोटल मैंने पंद्रह क्वेश्चन का।
विलोम शब्द कहते किसे हैं, सबसे पहले ये देखिए, किसी शब्द के विपरीत, विलोम मीन्स क्या होता है, विपरीत या उल्टा अर्थ देने वाले शब्द को क्या कहा जाता है, विलोम शब्द। कोई भी शब्द के जब वो उल्टा अर्थ देता है या विपरीत अर्थ देता है तो उसे विलोम शब्द बोला जाता है। अतः विलोम का अर्थ उल्टा या विरोधी होता है, ठीक, विरोधी अर्थ देने वाला। अब देखिए कुछ कुछ महत्वपूर्ण विलोम शब्द है जो कि मैं आपको बता देता हूँ, और यहाँ से क्वेश्चन बनता है, टेस्ट भी लगाइएगा, वीडियो क्लास में है।
अग्र का क्या होता है? पश्च होता है, ठीक, अग्र का पश्च होता है। अमृत का विलोम शब्द विष होता है, ठीक। अघोष का सघोष होता है विलोम शब्द। अधम का उत्तम होता है, यहाँ पर देख लीजिएगा अधम का उत्तम, यहाँ पर देखिए ये बहुत महत्वपूर्ण है। अपकार का उपकार होता है, ये ध्यान में रखिएगा, यहाँ पर ये बहुत महत्वपूर्ण है। ये भी अपेक्षा के उपेक्षा होता है विलोम शब्द। अस्त का उदय होता है विलोम शब्द। अनुरुक्त का विरुक्त होता है विलोम शब्द। अनुराग का विराग होगा विलोम। अंतरंग का बहिरंग होगा विलोम शब्द। अवतल का उत्तल होता है, ठीक, अवतल का क्या हो जाएगा? उत्तल हो जाएगा। अवर का प्रवर हो जाएगा विलोम शब्द। अर्पर का ग्रहण हो जाएगा विलोम शब्द। अवनी का अंबर होगा, यहाँ पर देख सकते हैं कि अवनी का विलोम शब्द क्या होता है? अंबर होता है। अपमान का विलोम शब्द क्या होता है? सम्मान होता है। अतिवृष्टि का विलोम शब्द जो होता है ये अनावृष्टि होता है। अतिवृष्टि का क्या होगा? अनावृष्टि होगा, ठीक। अनुकूल का प्रतिकूल होता है, अनुकूल का क्या होता है? प्रतिकूल होता है विलोम शब्द, ये ध्यान में रखिएगा। फिर यहाँ पर देख लीजिए, अग्रज का अनुज होता है, ठीक, और अंतर्द्वंद्व का होता है बहिर्द्वंद्व, ठीक, ये भी याद रखिएगा, विलोम शब्द पूछता है। अकाल का सुकाल होगा विलोम शब्द, यहाँ पर ध्यान रखिएगा, अकाल का क्या होगा? सुकाल। अर्थ का विलोम शब्द अनर्थ होता है। अंधेरा का विलोम शब्द उजाला होता है। और अपेक्षित का अनपेक्षित होता है विलोम शब्द, क्या? अपेक्षित का अनपेक्षित होता है, और अनपेक्षित अगर देगा इसका विलोम पूछे तो अपेक्षित होगा, मीन्स की एक दूसरे के विलोम शब्द आपको सेम ही रहेंगे, ठीक। आदि का अंत होता है, ये याद रखिएगा, आदि का क्या होता है? अंत होता है। आस्तिक का नास्तिक होता है विलोम शब्द, आस्तिक का नास्तिक। आरंभ का समापन होता है। आहूत का अनाहुत होता है, यहाँ पर देख सकते हैं आहूत का अनाहुत होता है। आयात का निर्यात विलोम शब्द होता है। आवृत का अनावृत होता है, आवृत का विलोम शब्द अनावृत होता है। आशा का निराशा होगा विलोम शब्द। आरोहण का अवरोहण होगा, आरोहण का विलोम शब्द क्या होता है? अवरोहण होता है। आस्था का अनास्था होता है विलोम शब्द, आस्था का क्या होगा? अनास्था हो जाएगा विलोम शब्द। अर्ध का शुष्क हो जाएगा, अर्ध का विलोम शब्द क्या होता है? शुष्क हो जाता है। आकाश का पताल होगा, यहाँ पर देख लीजिएगा, आकाश का विलोम शब्द पताल होता है। और आवाहन का विसर्जन होता है, आवाहन का क्या होता है? विसर्जन होता है, ये ध्यान में रखिएगा विलोम शब्द। अविभाव का तिरोभाव होता है। अरोह का अवरोह होता है, ठीक, अरोह का विलोम शब्द अवरोह, और अरोह का अगर पूछे तो अरोह हो जाएगा, ये एक दूसरे के विलोम होते हैं। आदान का प्रदान हो जाएगा। और आगामी का, आगामी का क्या होगा? विगत होगा, ठीक। आदर का अनादर होता है विलोम शब्द। आकर्षण का विकर्षण, ये ध्यान में रखिए, आकर्षण का विकर्षण होता है। आर्य का अनार्य होता है। और आश्रित का अनाश्रित होता है, ठीक, आश्रित किसी पर हो या अनाश्रित, यहाँ पर आप देख सकते हैं। इष्ट का अनिष्ट होता है विलोम शब्द। इहलोक का परलोक होता है, बहुत महत्वपूर्ण है, यहाँ से पूछा जाएगा आपको। इहलोक का विलोम शब्द क्या होता है? परलोक होता है। उग्र का सभ्य होता है, उग्र का, का विलोम होता है सभ्य, सम्य होता है, सब नहीं सम्य होता है। उत्कृष्ट का निकृष्ट होता है, ये भी आपसे पूछता है बार बार। उपसर्ग का परसर्ग होता है, ठीक। उन्मुख का विमुख होता है, ठीक। अनंत का औनत विलोम शब्द होता है। अपमान का अपमय होता है विलोम शब्द, अपमान का अपमय।
उत्तरायण का दक्षिणायन होता है विलोम शब्द, उत्तरायण का दक्षिणायन, ठीक। उन्मूलन का रोपण होता है, उन्मूलन का विलोम शब्द क्या होता है? रोपण होता है। उष्ण का विलोम शब्द शीत होता है। उपयुक्त का विलोम शब्द अनुपयुक्त होता है। उच्च का आपको निम्न हो जाएगा विलोम शब्द, उच्च का क्या हो जाएगा? निम्न हो जाएगा। एड़ी का विलोम शब्द चोटी होता है। ऐहिक का परलौकिक होता है विलोम शब्द, ये याद रखिएगा। अचत्य का अनचत्य होता है विलोम शब्द, अचत्य का अनचत्य होता है विलोम शब्द। एक के अनेक होता है विलोम शब्द, एक के क्या होगा? अनेक हो जाएगा यहाँ पर। और एकत्र का विकीर्ण होता है विलोम शब्द, एकत्र का विकीर्ण होता है। एकता का विलोम शब्द क्या होगा? अनेकता होगा। एकता के क्या होगा? अनेकता होगा। एकाग्र का चंचल, एकाग्र के क्या होगा? विलोम शब्द चंचल होता है। ऐतिहासिक का अनैतिहासिक होता है और औपचारिक का अनौपचारिक होता है। देखिए मैं जल्दी जल्दी इसलिए बता रहा हूँ कि काफी विलोम शब्द जो महत्वपूर्ण है वो मैं जल्दी से कराकर आपको क्वेश्चन कराने वाला हूँ। रिजु का विलोम शब्द जो होता है ये वक्र होता है। रीत का आपको अनृत होता है। कटु का सरल होगा विलोम शब्द, ठीक। कनिष्ठ का ज्येष्ठ होता है, ये बहुत विव्याही है, यहाँ से याद रखिएगा, ये और ये दोनों, ठीक। कनिष्ठ का ज्येष्ठ होता है और कृष्ण का शुक्ल होता है विलोम शब्द। कुटिल का सरल हो जाएगा, यहाँ पर कुटिल का क्या हो जाएगा? सरल हो जाएगा। कृत्रिम का अकृत्रिम हो जाएगा विलोम शब्द, कृत्रिम का अकृत्रिम। करुण का निष्ठुर होता है, कायर का वीर होगा, ठीक। और कुलीन का अकुलीन होगा विलोम शब्द। क्रय का विक्रय होगा विलोम शब्द। कल्पित का यथार्थ, कल्पित का क्या होता है? यथार्थ होता है विलोम शब्द। और कृतज्ञ का कृतघ्न होता है, ये भी बहुत महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा। कोप का विलोम शब्द कृपा होता है, क्रोध का क्षमा होता है, कृष का स्थूल होगा विलोम शब्द, स्थूल। क्रिया का विलोम शब्द प्रतिक्रिया होता है, ठीक। खंडन का मंडन होता है और खारा का खोटा होता है विलोम शब्द। खाद्य का जो विलोम शब्द होता है अखाद्य होता है। गुप्त का विलोम शब्द प्रकट होता है, ठीक। गरल का विलोम शब्द जो होता है ये सुधा होता है। गंभीर का विलोम शब्द वाचल होता है। गोचर का विलोम शब्द अगोचर होता है। गुड़ का विलोम शब्द दोष होता है, याद रखिएगा, गुड़ का दोष होता है। ग्राम का आपको नागर होता है, ये याद रखिएगा। घृणा का विलोम शब्द प्रेम होता है। चिरतन का नस्वर होता है, चिरंतन का आपको चिरतन नहीं, चिरंतन का आपको नस्वर होता है। चल का अचल होगा आपको, ठीक। चल का आपको क्या होता है? अचल होता है। और चंचल का अचल अचंचल होता है। चीर का अचीर होता है। जीवन का आपको मरण होता है विलोम शब्द। जागृत का सुप्त होता है, जागृत जागृत का क्या होता है? सुप्त होता है। और जंगम का स्थावर होता है। जागरण का सुसुप्त होता है। तरुण का वृद्ध होगा आपको आपको विलोम शब्द। तृप्त का अतृप्त होगा विलोम शब्द। तृषा का तृप्ति होता है। चिष्ट का कुंठित होता है विलोम शब्द। दंड का पुरस्कार होगा विलोम शब्द। दुरात्मा का विलोम शब्द होता है महात्मा। देव का दानव होता है। दीन का रात होता है। निरर्थक, यहाँ पर बहुत महत्वपूर्ण है, निरर्थक का विलोम शब्द क्या होता है? सार्थक होता है। निर्दय का सदैव होता है आपको विलोम शब्द। निषिद्ध का अभिहित होता है। नैसर्गिक का कृत्रिम होता है। निष्काम का सकाम होता है विलोम शब्द। परतंत्र का विलोम शब्द स्वतंत्र होता है। प्राचीन का विलोम शब्द नवीन होता है। प्रसाद का विलोम शब्द अवसाद होता है। और पूर्ववर्ती का परवर्ती होता है, यहाँ पर बहुत महत्वपूर्ण है, पूर्ववर्ती का परवर्ती होगा, ठीक। भला का बुरा होता है विलोम शब्द, भला का बुरा होता है। भूत का भविष्य होता है।
मुख का वाचल होता है, बहुत महत्वपूर्ण है यहाँ पर, मुख का वाचल। मंद का तीव्र हो जाएगा विलोम शब्द। मौखिक का विलोम शब्द लिखित होता है, क्या? मौखिक का लिखित होता है, ठीक। अब यहाँ पर देखिए, योगी का भोगी होगा विलोम शब्द, योगी का क्या होता है? भोगी होता है। युद्ध का शांति होगा, योग्य का अयोग्य होगा। राजा का विलोम शब्द रंग, ये बहुत महत्वपूर्ण है, ये याद रखिएगा, राजा का रंग होता है। रक्षक का विलोम शब्द भक्षक होता है। रुग्ण का स्वस्थ होता है, रुदन का हास्य होता है, रिक्त का पूर्ण होगा आपको, और लौकिक का अलौकिक होता है। यहाँ पर ध्यान में रखिएगा विलोम शब्द। लंबा का चौड़ा होता है, व्यास का समास होता है, विख्यात का कुख्यात होता है विलोम शब्द, और विधि का विलोम शब्द निषेध होता है, ठीक। विपिन का संपन्न होता है, विपिन संपन्न यहाँ पर विपदा संपदा हो जाएगा, शासक का शासित हो जाएगा, वृष्टि का अनावृष्टि होता है, और शिष्ट का अशिष्ट होगा विलोम शब्द। श्याम का श्वेत होता है, शोक का हर्ष होता है, और शोषक का पोषक होता है। यहाँ पर देखिए शोक का हर्ष होता है, बहुत महत्वपूर्ण है, शोषक का पोषक हो जाएगा। सत्कार का तिरस्कार होता है, और संक्षेप का विस्तार बहुत महत्वपूर्ण है, संक्षेप का क्या होता है? विस्तार होता है। सूक्ष्म का स्थूल होता है, यहाँ पर देखिए संगठन का विघटन होता है, और संयोग का वियोग होता है। तो इतना मैंने आपको कराया विलोम शब्द, यहाँ से ही क्वेश्चन बार बार पूछे जाते हैं। अब मैं क्वेश्चन आपको कराऊंगा, यहाँ से देखिएगा, आराम से आप क्वेश्चन कर लीजिएगा। चलिए मैं आपको टेस्ट लेता हूँ कितने अच्छे तरीका से विलोम शब्द देखें और कितने आप क्वेश्चन कर पाते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है अवनी का विलोम शब्द। तो अवनी का मैंने विलोम शब्द आपको बताया है, अवनी का क्या हो जाएगा? अंबर हो जाएगा, अवनी का अंबर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दो देखिए, अंतर्द्वंद का विलोम शब्द क्या होगा, ये भी मैंने आपको बताया था, तो ये हो जाएगा बहिर्द्वंद, ठीक। विलोम शब्द पूछ रहा है। परवृत्ति, परवृत्ति का विलोम शब्द क्या होगा, तीसरा आपको बताना है, तो निवृत्ति हो जाएगा इसका विलोम शब्द, ठीक। तीसरे के आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर, राजतंत्र का विलोम शब्द क्या होगा, तो राजतंत्र का विलोम शब्द गणतंत्र होता है, ठीक। क्या होता है? गणतंत्र होता है, ठीक। क्वेश्चन नंबर फाइव देख सकते हैं आपके सामने है, उत्थान का विलोम शब्द क्या होता है, उत्थान का विलोम शब्द बताइए क्या होता है, तो ये पतन होता है। उत्थान का क्या होता है? पतन होता है विलोम शब्द। क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि संयोग का विलोम शब्द क्या होता है, क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि संयोग का विलोम शब्द क्या होता है, तो संयोग का वियोग होगा, क्या होगा? वियोग होगा, ठीक। सिक्स का आंसर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन है कि विशिष्ट का विलोम शब्द क्या होता है, विशिष्ट आप जानते हैं विशिष्ट का क्या हो जाएगा? साधारण हो जाएगा, क्या हो जाएगा? साधारण, ठीक। ये सभी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। अलगाव का आपको पूछ रहा है कि अलगाव का क्या होगा विपरीतार्थक शब्द, तो अलगाव का हो जाएगा बिलगाव, अलगाव का क्या होता है? बिलगाव होता है। ये बार बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। नौ देखिए क्वेश्चन नंबर नौ का है कि अर्जन का विलोम शब्द क्या होगा, अर्जन का जो विलोम शब्द हो जाएगा ये व्यंजन, व्ययन होगा, व्ययन होगा, ठीक। अर्जन का क्या होगा? व्ययन। अर्जन मीन्स की आप कमाना उमाना और व्ययन मीन्स की खर्चा करना, ठीक। तो नौ के आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दस देखिए, असीम का प्रवाची, माफ कीजिएगा, असीम का विलोम शब्द क्या होगा, असीम का हो जाएगा ससीम विलोम शब्द, ठीक। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखिए, औन्नत का विलोम शब्द क्या होगा, औन्नत का विलोम शब्द जो होता है ये होता है उन्नत, ठीक। ग्यारह के आंसर सी। क्वेश्चन नंबर बारह है कि अवार्चीन का विलोम शब्द क्या होता है, अवार्चीन क्वेश्चन नंबर बारह है तो इसका होता है प्राचीन, प्राचीन होगा अवार्चीन का विलोम शब्द। अनुग्रह का विलोम शब्द क्या होता है, क्वेश्चन नंबर तेरह है कि अनुग्रह का विलोम शब्द क्या होगा, तो अनुग्रह का विलोम शब्द होता है दंड।
विलोम या विपरीतार्थक आपको यहाँ पर दंड हो जाएगा। अवतल का क्या हो जाएगा? अवतल का विलोम शब्द आपको बताना है, तो अवतल का जो विलोम शब्द हो जाएगा ये आपको हो जाएगा उत्तल, ठीक, मैंने आपको बताया ऊपर ही। और आज का लास्ट क्वेश्चन है पंद्रह नंबर कि अभिजात्य का विलोम शब्द क्या होगा? तो अभिजात्य का विलोम शब्द क्या होगा? सामान्य होगा। तो पंद्रह के आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। इस बात को ध्यान में रखिएगा। तो टोटल मैंने आपको कितने क्वेश्चन कराया? पंद्रह क्वेश्चन कराया। यहाँ से हम शुरुआत करते हैं अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, न बहुत ठंडा हो और न बहुत गर्म हो, इसके लिए एक शब्द क्या होगा? समशीतोष्ण होगा। वैसे ही देखिए वर्तमान समय या ठीक समय पर होने वाले के लिए एक शब्द क्या उपयोग किया जाता है? सामयिक उपयोग किया जाता है। वैसे जस जो सबके मन की बात जानता हो उसके लिए एक शब्द का होगा? अंतर्यामी, जो सबके मन की बात जानता हो। वैसे ही जो कुछ नहीं जानता हो उसको क्या कहा जाता है? अज्ञानी, ठीक। अब देखिए जो मापा ना जा सके उसके लिए क्या होगा? अपरिमेय, अपरिमेय होता है। जो पीने योग्य ना हो उसके लिए क्या होगा? अपेय होता है, अपेय, ठीक। जिसको भेदा ना जा सके उसको क्या बोला जाता है? अभेद, जिसको भेदा ना जा सके, ठीक। जो कम जानता हो उसके लिए एक शब्द क्या होगा? अल्पज्ञ होगा, ठीक। जो कम बोलता हो उसे क्या बोला जाता है? अल्पभाषी बोला जाता है। जो विधान के अनुसार ना हो वो अवैधानिक होता है, ठीक। जो गुण दोष का विवेचन करता हो उसे क्या बोला जाता है? आलोचक, जो गुण और दोष का विवेचन करता हो। जो मृत्यु के समीप हो उसके लिए क्या होगा? आसान्य मृत्यु, ठीक। सिर से लेके पांव तक के लिए क्या इस्तेमाल किया जाता है? तो अपाद मस्तक। आरंभ से लेके अंत तक के लिए क्या आप बोलिएगा? तो अधोपाद। अपनी हानि स्वयं करने वाले के लिए क्या बोला जाता है? आत्मघाती, ठीक, अपनी हानि स्वयं करने वाले को। जो अतिथि का सत्कार करता हो उसको क्या बोला जाता है? मेजबान, जो अतिथि को सत्कार करता हो। जिसका संबंध आत्मा से हो उसको क्या कहा जाता है? जिसका संबंध आत्मा से हो उसे आध्यात्मिक। जिसकी दोन, दोनों में निष्ठा हो, जिसका दोनों में निष्ठा हो उसको उभयनिष्ठ बोला जाता है, ठीक। जो इंद्रियों से संबंधित हो उसके लिए क्या बोला जाता है? इंद्रिय बोला जाता है। जो व्यक्ति की इच्छा पर निर्भर करता हो उसके लिए ऐच्छिक, जो व्यक्ति की इच्छा पर निर्भर करता है उसके लिए ऐच्छिक होता है। जो दूसरे के मत का विरोध करता है उसे कहा जाता है खंडन। कहा जाता है ना कि दूसरे के मत का खंडन करें, इसके दूसरे के मत का विरोध करने वालों को खंडन बोला जाता है, खंडन बोल सकते हैं। जो क्षमा करने वाला हो उसे क्षमाशील कहा जाता है। जो छिपाने योग्य हो उसे बोला जाता है गोपनीय। जो घृणा के पात्र हो उसके लिए क्या इस्तेमाल कर सकते हैं? घृणित इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक। वैसे ही जो खाने के योग्य वस्तु हो उसे क्या बोला जाता है? खाद्य बोला जाता है, खाद्य। जो अशिष्ट व्यवहार करता हो उसे गवार बोला जाता है, जो अशिष्ट व्यवहार करता हो। जिसका अर्थ स्वयं ही सिद्ध है, जिसका अर्थ स्वयं ही सिद्ध है, ये सिद्धार्थ कहलाते हैं, ठीक।
जो बोल नहीं सकता उसे क्या बोला जाता है? गूंगा बोला जाता है, ठीक, जो बोल नहीं सकता। जिम्मेवारी पूरे न करने वाले को क्या बोला जाता है? जिम्मेदारी तो गैर जिम्मेदार बोला जाता है। चौथे दिन आने वाले ज्वार को क्या बोला जाता है? चौथिया बोला जाता है। जो पदार्थ घुलने योग्य हो उसे क्या बोला जाता है? घुलनशील बोला जाता है। जो लंबे समय तक जीने वाला उसे चिरंजीवी कहा जाता है। चिंता करने वाला, चिंता करने योग्य बात को चिंतनीय कहा जाता है, ठीक। आगे देखिए, जो भूख मिटाने के लिए बेचैन हो उसे क्या बोला जाता है? उसे क्षुधातुर बोला जाता है। भूख से पीड़ित व्यक्ति को क्षुधार्त बोला जाता है। दूसरे के मत का विरोध करने वाले को खंडन, ये तो मैंने बताया। जो पदार्थ घुलने योग्य हो उसे घुलनशील बोला जाता है। जो पहले कभी ना हुआ हो उसको क्या कहा जाता है? अभूतपूर्व। जो सदा से चलते आ रहा हो उसे क्या बोला जाता है? अनवरत बोला जाता है, ठीक। जो आगे की ना सोचता हो उसके लिए अदूरदर्शी, और जो दूर की सोचता है इसके आगे सोचता है दूरदर्शी बोला जाता है। जो समय पर ना हो उसे क्या कहा जाता है? असमा, असम, असामयिक बोला जाता है। जो दिया ना जा सके उसको क्या कहा जाता है? अदेय कहा जाता है। जो मानव के योग्य ना हो उसे क्या बोला जाता है? अमानुषिक। जो हिसाब किताब की जांच करता हो उसको क्या कहा जाता है? अंकिचक कहा जाता है। जो पहले कभी घटित ना हुआ हो उसको क्या कहा जाता है? अघटित। जो पहले कभी नहीं सुना गया हो उसे क्या कह सकते हैं एक शब्द में? अश्रुत पूर्व। जो जन्म लेते ही गिर या मर गया हो उसके क्या होगा? अदन, अदंडपात, अदंडपात हो इसे बोला जाता है। जो आलोचना के योग्य हो उसे आलोच्य बोला जाता है। जो इंद्रियों के ज्ञान के बाहर हो उसे बोला जाता है इंद्रियातीत। जो छाती के बल चलता हो उसे बोला जाता है उदर, उदग, उदग सर्प, ये भी आप बोल सकते हैं, ये छाती के बल आपको चलता है। जो धरती फोड़ कर जन्मता है उसे बोला जाता है उद्भिज। जो उदार करता है उसे उदारक बोला जाता है, जो उदार करता है। जो दिन में एक बार भोजन करता है उसे बोला जाता है एकाहारी, और जो शाकाहार करता है उसे शाकाहारी बोला जाता है, ठीक। जो अपनी इच्छा पर निर्भर हो उसे ऐच्छिक। जो कान के कटु लगे उसे कहा जाता है कर्ण कटु, जो कान के कटु लगे मतलब बात भी हो सकता है। जो कटु बोलता है देखिए उसे क्या बोला जाता है? कटुभाषी। जो कष्ट को सहन कर सके उसे कहा जाता है कष्ट सहिष्णु। जो काम से ही, काम से ही जी चुराता है, जो काम से जी चुराता है उसे कामचोर बोलते हैं। जो कर्तव्य से च्युत हो गया हो उसे कर्तव्य च्युत बोला जाता है। जो पुरुष कविता रचता है उसे बोला जाता है कवि, और जो स्त्री कविता रचती है उसे बोला जाता है कवित्री। ये देखिए कवित्री लिखा भी कैसे जाता है, ध्यान से देख लीजिएगा। जो कल्पना से परे हो उसे कल्पनातीत बोला जाता है। जो केंद्र की ओर उन्मुख हो उसे क्या बोला जाता है? केंद्राभिमुख। तो ये मैंने आपको कराया, और इससे रिलेटेड चलिए क्वेश्चन मैं करा देता हूँ, जहाँ से क्वेश्चन बार बार पूछे जाते हैं। छोटा चैप्टर है लेकिन एक से दो क्वेश्चन बार बार पूछे जाते हैं। चलिए मैं क्वेश्चन करा देता हूँ। पहला क्वेश्चन है, जिसके समान कोई दूसरा ना हो, वाक्यांश के लिए एक शब्द बताना है आपको। तो जिसके समान कोई दूसरा ना हो उसके लिए होता है अद्वितीय, ठीक। तो पहले के आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दूसरा देखिए, आवश्यकता से अधिक धन का त्याग कहलाता है। आवश्यकता से अधिक धन का त्याग क्या कहलाता है, एक शब्द में बताना है आपको। तो अपरिग्रह बोला जाता है इसे, तो बी हो जाएगा इसके आंसर, ये ध्यान में रखिएगा। क्वेश्चन नंबर तीन देखिए, जिसके पास कुछ भी ना हो उसको कहेंगे, जिसके पास कुछ भी ना हो उसके लिए, इसके लिए एक शब्द आपको बताना है, तो उसे कहा जाता है अकिंचन, अकिंचन बोला जाता है। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, जिसका ज्ञान इंद्रियों द्वारा ना हो उसे कहेंगे, जिसका ज्ञान इंद्रियों द्वारा ना हो, यहाँ पर देखिएगा, उसे क्या कहा जाएगा, तो उसे कहा जाएगा अगोचर। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, जिसे जीता ना जा सके हो, जिसे जीता ना जा सकता हो, ये देखिए जिसे जीता ना जा सकता हो उसको कहेंगे हम लोग, क्या कहेंगे, उसे कहा जाएगा अजय, मैंने आपको बताया था। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, सबसे प्रथम गिने जाने वाला कहलाता है, सबसे प्रथम गिने जाने वाला क्या कहलाता है, सबसे पहले में, प्रथम में, तो अग्रगण्य कहलाता है, ठीक। तो इसका आंसर हो जाएगा सिक्स का answer D. Question number seven देखिएगा कि वह कवि जो तत्काल कविता करने में कुशल हो, वह कवि जो तत्काल कविता करने में कुशल हो उसे क्या कहा जाता है, तो उसे कहा जाता है आशु कवि। क्वेश्चन नंबर एट देखिए, आरंभ से अंत तक के लिए एक शब्द क्या होगा, आरंभ से अंत तक लिए एक शब्द बताना है, आरंभ से अंत तक के लिए, तो ये होगा अधोपांत। क्वेश्चन नंबर नौ देखिए, जिसे मापा न, मापा ना जा सकता हो कहलाता है, जिसे मापा ना जा सकता हो उसे कहलाएगा अपरिमेय, मैंने आपको बताया था। इसके आंसर हो जाएगा नाइन्थ के आंसर डी। और क्वेश्चन नंबर दस और आज का लास्ट क्वेश्चन है, पराम परंपरागत उक्ति को कहते हैं, परंपरागत उक्ति को क्या कहा जाता है, तो अनुश्रुति कहा जाता है इसे, ठीक। तो दस के आंसर ए हो जाएगा। तो टोटल मैंने दस क्वेश्चन कराया आपको। पहले हम मुहावरा देखने वाले हैं, तो मुहावरा कहते किसे हैं ये हम सबसे पहले देखते हैं। तो मुहावरा जो शब्द है ये अरबी भाषा से लिया गया है, जिसका अर्थ होता है अभ्यास। मुहावरा अति संक्षिप्त रूप प्रकट करता है आपको, किसी भी वाक्य का ये अति संक्षिप्त रूप होता है, लेकिन इसका मतलब बहुत बड़ा होता है, भाव और विचार प्रकट बहुत बड़ा ये करता है, ठीक, ये ध्यान में रखिएगा। मुहावरा ये अति संक्षिप्त रूप होते हुए भी भाव और विचार बहुत बड़ा प्रकट करता है, जबकि लोकोक्तियों को हम लोग सामान्य भाषा में कहावत कहते हैं, ठीक। कुछ मुहावरे और उनके अर्थ देख लीजिए और टेस्ट भी लगाइएगा जरूर, ठीक। यहाँ पर देखिए, अक्ल का दुश्मन, अक्ल का दुश्मन होने का मतलब क्या होता है, मूर्ख होना, ठीक। आजकल तुम अक्ल के दुश्मन हो गए हो, मतलब कि आजकल तुम क्या हो गए हो, मूर्ख हो गए हो। आंखें खुलना, आंखें खुलना में सचेत होना, नहीं बोलते हैं कि अब मेरा आंख खुल गया, तो आंखें खुलना में सचेत होना। इसका देख लीजिए, ठोकर खाने के बाद बहुत से लोगों की आंखें खुलती है। अस, आसमान से बातें करना, आसमान से बातें करना मीन्स कि बहुत ऊंचा होना, बहुत ऊंचा होना। आजकल ऐसी इमारतें बनने लगी है जो आसमान से बातें करती है। मैं आपको सेंटेंस में इसका जो मुहावरा है इसका यूज भी कर दिया हूँ, जिससे आपको समझने में आसानी होगा। ईंट से ईंट बजाना, ये तो बहुत बीबीआई है, बार बार पूछता है, तो पूरी तरह से नष्ट कर देना, ईंट से ईंट बजाना मीन्स पूरी तरह से नष्ट कर देना, ठीक। अब यहाँ पर देखिए, अपने शत्रु के घर के ईंट से ईंट बजा दो, ठीक, ये आपको किसी को नहीं बोलते हैं कि तुम्हारा ईंट से ईंट बजा देंगे। आंख दिखाना, आंख दिखाना मतलब क्या होता है? गुस्से से देखना। आंख दिखाना मतलब जो हमें आंख दिखाएगा तो हम उसकी आंखें फोड़ देंगे, <laughs> मतलब ये आप यूज हो सकता है। आंखें खुलना मतलब क्या होता है? होश आना। आंखें खुलना मीन्स होश आना, सचेत होना, आंखें खुलना मतलब होता है। जो लोग, जो लोगों ने उसकी सारी संपत्ति हड़प ली तब उसकी आंखें खुली। जब लोगों ने उसकी सारी संपत्ति हड़प ली तब उसकी आंखें खुली, ये आपको है। जैसे आंखें खुली में सचेत होना भी हो सकता है। सेवन है कि आँख, आंखों का कांटा, आंखों का कांटा होना अप्रिय व्यक्ति को कहा जाता है, ठीक। आंखों का कांटा। अपनी कु कुप्रवृत्तियों के कारण सीता, सीता पिताजी के आंखों का कांटा बन गई, ठीक। या यहाँ पर कोई और भी नाम आप लिख सकते हैं। उड़ती चिड़िया पहचानना, लोग नहीं बोलते हैं कि हम उड़ती चिड़िया पहचान लेते हैं, तो रहस्य की बात जो है दूर से ही जान लेना, ये उड़ती चिड़िया पहचानना का अर्थ होता है, ठीक। अब देखिए इसका आप यूज देख सकते हैं। वह इतना अनुभवी है कि उससे उड़ती चिड़िया पहचानने में देर नहीं लगती, ठीक। उन्नीस बीस का अंतर होना, उन्नीस बीस का अंतर होना मतलब बहुत कम का अंतर होना, ठीक। यहाँ पर देखिए आगे दस है उल्टी गंगा बहना। उल्टी गंगा बहना मतलब अनहोनी हो जाना, अनहोनी हो जाना उल्टी गंगा मतलब। अब सेंटेंस में इसका यूज अपने तरीका से कर लीजिएगा, मैं नीचे सेंटेंस लिख दिया हूँ, ठीक। घर, घर करना, घर करना मीन्स कि कहीं बस जाना, नहीं लोग बोलते कि यहाँ पर घर कर गया, मतलब यहाँ पर कहीं पर बस जाना, ठीक। अंगूठा चूमना, अंगूठा चूमना मीन्स क्या होता है? खुशामद करना, खुशामद करना, ठीक। पीठ ठोकना, पीठ नहीं लोग ठोक कर बोलते हैं कि शाबाश बेटा शाबाश, मतलब पीठ ठोकना मीन्स शाबाशी देना, ठीक। चौदह देखिए अपने पांव पर कुल्हाड़ी मारना सबसे महत्वपूर्ण है। अपने पांव पर कुल्हाड़ी मारना मतलब अपनी हानि अप, अपने ही करना, ठीक। और बहुत से लोग तो पांव पर कुल्हाड़ी मारते हैं, और बहुत से ऐसे भी लोग होते हैं जो कि पांव ही ले जाकर कुल्हाड़ी पर मार देते हैं, मतलब कि साफा नाश्ता नाबूद कर देते हैं अपना पूरा मतलब कि कैरियर, ठीक। पंद्रह देखिए आवाज उठाना, आवाज उठाना मतलब कि विरोध करना। कमर कसना, कमर कसना मतलब तैयार होना, कमर कसना मतलब तैयार होना, किसी भी काम के लिए कमर कसना मीन्स कि तैयार होना। आंखें फेर लेना मतलब कि प्रतिकूल हो जाना, आंखें फेर लेना मतलब प्रतिकूल हो जाना, मतलब दुश्मनी के भाव से आप बोल सकते हैं इसे। प्रिया ने आजकल मेरे, मेरी ओर से आंखें फेर ली है, मतलब कि हमसे वो रुष्ट हो गई है। अठारहवां देखिए कि आंख बिछाना, आंख बिछाना मतलब क्या होता है? लोग नहीं बोलते आंख बिछाकर हम उसकी प्रतीक्षा कर रहे हैं, तो आंखें बिछाना मीन्स क्या होता है? प्रतीक्षा करना होता है, ठीक। आंखें सेकना, आंखें सेकना नहीं लोग बोलते हैं कि हम उस चीज पर आंख सेक रहे हैं, मतलब सुंदर वस्तु देखकर निहारना, ये देखते रहना, ठीक, आंखें सेकना। ओले पड़ना, ओले पड़ना मीन्स क्या होता है? विपत्ति आना। ओले पड़ना मीन्स क्या होता है? विपत्ति आना, ठीक। ये आपको यह रहा। अब लोकीतिया हम लोग देखते हैं, मुहावरा देख लीजिए मैंने आपको दिखाया, और लोकीतिया, और दोनों से मैं आपको टेस्ट भी वीडियो के अंत में ले लूंगा। तो लोकीतिया देखिए, लोकीतिया शब्द दो शब्द से मिलकर बना है, लोक धन उक्ति।
लोक धन उक्ति लोकोक्तियाँ आपको शब्द बनाए, ठीक। अर्थात ऐसे उक्ति जो किसी क्षेत्र विशेष में किसी विशेष अर्थ की ओर संकेत करती है, लोकोक्तियाँ कहलाती है। मीन्स किसी विशेष क्षेत्र में ये विशेष अर्थ की ओर आपको संकेत करती है। देखिएगा हर एक दो कोस पर ये बोला गया है कि भारत में बाड़ी बदलता है, तो हर एक दो कोस पर बाड़ी बदलेगा तो विशेष अर्थ वाला भी शब्द बदलेगा, ठीक। यहाँ पर देखिए इसे कहावत कहते हैं, सुक्ति आदि नामों से भी जाना जाता है कहावत को, ठीक। अब देखिए कुछ कहावतें मैं आपको बता देता हूँ जो एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। अंधों में काना राजा, अंधों में काना राजा मतलब मूर्ख के मध्य अल्पज्ञ ज्ञानी होना, मतलब मूर्ख के मध्य भी थोड़ा सा ज्ञानी होना, उसे बोला जाता है अंधों में काना राजा। चोर के दाढ़ी में तिनका, चोर के दाढ़ी में तिनका मतलब क्या होता है, अपराधी स्वयं संकित रहता है, अपराधी क्या होता है, स्वयं संकित रहता है। गरीबी में आटा गीला, गरीबी में आटा गीला हो गया मतलब कि विपत्ति पर विपत्ति आना, ठीक, ये आपको याद रखिएगा। पांचवा देखिए, दीवारों को भी कान होते हैं, दीवारों के भी कान होते हैं, यहाँ पर क्या हो जाएगा, गुप्त बात छिपी नहीं रहती। नहीं बोलते हैं कि धीरे धीरे बोलिए नहीं तो दीवारों को भी कान होता है, सुन लेगा लोग, मतलब कि गुप्त बातें छिपी नहीं रहती है। निर्बल के बलराम, बहुत भी आई, निर्बल के बलराम मतलब कि जिसका कोई सहारा नहीं होता इसका ईश्वर सहायता करता है, ठीक। एक एक ग्यारह होते हैं, एक एक ग्यारह होते हैं मतलब मिल से शक्ति में वृद्धि होती है, एकता की ओर प्रदर्शित करता है, एक से एक ग्यारह होते हैं, ठीक। अब एक एक जोड़ कर मत सोचिएगा, एक एक जोड़िएगा तो पता चलेगा वो हो गया दो, एक एक लिखिएगा तब समझ में आएगा ये ग्यारह है, एक एक लिखिएगा तो ठीक, मतलब कि ये आपको क्या बोल रहा है, यूनिटी के बारे में बता रहा है। डूबते तो डूब डूबते को तिनके का सहारा, ये हो जाएगा यहाँ पर डूबते को तिनके को हो, यहाँ पर होगा तिनके का सहारा। विपत्ति काल में थोड़ी सी मदद बहुत होती है, ठीक। बंदर क्या जाने अदरक का स्वाद, ये तो बार बार लोग बोलते होंगे सबको, मतलब वस्तु विशेष का महत्वपूर्ण मूर्ख नहीं समझता, बंदर क्या जाने अदरक का समा आपको सवाल। और एक होता है बंदर के हाथ में नारियल, ये भी एक आपको कहावत याद रखिएगा। सौ सुनार के एक लोहार की, सौ सुनार के एक लोहार के मतलब बलवान की चोट कमजोर के सैकड़ों चोट के बराबर होती है, ये याद रखिएगा। तो ऐसे में आपको दस ये कराया और आपको चलिए टेस्ट ले लेता हूँ, अभी देखता हूँ कि आप अच्छे से मुहावरा की तैयारी किए हैं कि नहीं किए हैं और लोकोक्तियाँ। सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने है, लोहे के चने चबाना, ये मुहावरे का अर्थ मैंने आपको बताया था कि लोहे के चने चबाना का अर्थ क्या होता है, कठिन संघर्ष में फंसना। ये देखिए चबाना है, लोहे के चने चबाना मीन्स कि कठिन संघर्ष में फंसना। पहले के आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दो देखिए, कान पर जू न रेंगना, कान पर जू न रेंगना, ये आपको बताना है इस मुहावरे का अर्थ क्या होता है। मीन्स की बातों को अनसुना करना, बातों को अनसुना करना, कोई नहीं बोलता है कि तुम्हारे कान पर तो जू भी नहीं रेंगा, मतलब तुम किसी मतलब जो मैंने बात बोला था उसे अनसुना कर दिए। तीसरा है बीड़ा उठाना, मुहावरे का अर्थ क्या है, बीड़ा उठाना।
ठीक, तो ये होता है किसी काम का भार लेना, किसी काम का भार लेना नहीं, लोग बोलते हैं कि इस काम का बीड़ा हमने उठाया है, तो किसी काम का भार लेना होता है। थ्री के आंसर हो जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर फोर है, कान भरना मुहावरे का अर्थ है। कान भरना मुहावरे का अर्थ क्या है ये आपको बताना है। तो बहकाना, किसी को बहकाना, ये कान भरना मुहावरे का अर्थ होता है। ठीक, क्वेश्चन नंबर फाइव है, हजामत बनाना मुहावरे का अर्थ है। हजामत बनाना मुहावरे का अर्थ क्या होता है ये आपको बताना है। तो बेवकूफ़ बनाना, बेवकूफ़ बनाना, ठीक, हजामत बनाना मुहावरे का अर्थ होता है। फाइव के आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, हौसला पस्त होना। हौसला पस्त होना के मतलब क्या होता है, मतलब लोग नहीं बोलते हैं कि हौसला पस्त नहीं होना चाहिए कोई भी काम करने में, ठीक, मतलब उत्साह न रह जाना। जब उत्साह रहबे ना करेगा तो आप समझ सकते हैं कि काम आपसे होगा नहीं, तो हौसला पस्त होना, सिक्स के आंसर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन है, हाँ में हाँ मिलाना। किसी के हाँ में हाँ मिलाना मतलब आप समझ सकते हैं ना, मतलब कि खुशामद करना। किसी का हाँ में हाँ मिलाना मीन्स कि खुशामद करना होता है, ठीक, ये याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर एट है कि सिर पर सवार होना। सिर पर सवार नहीं बोलते तुम हमारे सिर पर सवार हो गए हो। सिर पर सवार होना मतलब होता है पीछे पड़ना, किसी भी काम के लिए पीछे पड़ना मतलब वहां पर सिर पर सवार होना, आप मुहावरा का मतलब कि यूज कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है कि मुंह की खाना मुहावरे का अर्थ है। मुंह की खाना मुहावरे का अर्थ क्या है ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, तो इसका मतलब होता है बुरी तरह से हारना। मुंह की खाना नहीं बोला जाता है लोग, मतलब कि बुरी तरह से हराना, ये हारना नहीं हराना होगा, ठीक, मुंह की खाना, ठीक। जैसे पहलवानी हुआ या क्रिकेट फुटबॉल, ये सब में ये मुहावरा यूज किया जाता है कमेंट्री में। अब देखिएगा मुंह की खाना मतलब बुरी तरह हराना। क्वेश्चन नंबर दस है कि मिट्टी गर्म करना मुहावरे का अर्थ क्या है। मिट्टी गर्म करना मुहावरे का अर्थ क्या है ये आपको बताना है, ये आप बताइए। तो क्वेश्चन नंबर दस के आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, घूस लेना। मुट्ठी गर्म करना, आपको मिट्टी नहीं माफ कीजिएगा, यहाँ पर मुट्ठी लिखा हुआ है, यही तो मैं बोलूँ, मतलब मुट्ठी गर्म करना मतलब क्या होता है, घूस लेना, ठीक, टेबल के नीचे से घूस लेना। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर देखिए ग्यारह, ठीक, यहाँ पर देखिए पहाड़ टूट पड़ना मुहावरे का अर्थ है। पहाड़ टूट पड़ना मुहावरे का अर्थ क्या होता है, इसका अर्थ होता है भारी विपत्ति आना, भारी विपत्ति आना। क्वेश्चन नंबर बारह है, बांसों बांसों उछलना मुहावरे का क्या अर्थ है। बांसों उछलना मुहावरे का क्या अर्थ है ये आपको बताना है। ये होता है प्रसन्न होना। बारह के आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तेरह है कि फूक फूक कर पैर रखना। फूक फूक कर पैर रखना, इसका अर्थ क्या होता है, तो इसका हो जाएगा सोच विचार कर काम करना, सोच विचार कर। क्वेश्चन नंबर चौदह है कि नाक रगड़ना मुहावरे का सही अर्थ। नाक रगड़ना मुहावरे का सही अर्थ क्या है, तो ये बहुत खुशामद करना, बहुत खुशामद करना हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है कि अपना उल्लू सीधा करना मुहावरे का सही अर्थ। अपना उल्लू सीधा करना मुहावरे का सही अर्थ क्या होता है ये आपको बताना है। तो अपना काम निका, निकाल लाना, अपना काम निकालाना ये आपको हो जाएगा अपना उल्लू सीधा करना।
पंद्रह के आंसर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सोलह देखिए, गाल बजाना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? सही अर्थ बताना है गाल बजाना मुहावरे का। क्वेश्चन नंबर सोलह है, ठीक, तो ये बताइए इसका अर्थ होता है डींग हाँकना, डींग हाँकना। सोलह के आंसर क्या हो जाएगा? सी, मतलब फेंकना एक तरफ से बड़ा बड़ा। क्वेश्चन नंबर सत्रह है कि आसन डोलना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? आसन डोलना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? इसका अर्थ होता है एक स्थान से दूसरे स्थान पर परिवर्तन, आसन डोलना, ठीक। सत्रह के आंसर क्या हो जाएगा? डी। क्वेश्चन नंबर अठारह है कि लल्लो चप्पो करना मतलब क्या होगा? लल्लो चप्पो करना मतलब क्या होता है ये आपको बताना है। इसका मतलब होता है खुशामद करना, ठीक। क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखिए, घड़ों पानी पड़ जाना, घड़ों पानी पड़ जाना, ये राजस्थानी आप समझ सकते हैं। घड़ों पानी पड़ जाना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? इसका मतलब होता है अत्यंत लज्जित होना, घड़ों पानी पड़ जाना। क्वेश्चन नंबर बीस देखिए, पुरानी प्रथा पर चलना, पुरानी प्रथा पर चलना मुहावरे का अर्थ क्या होता है इसका बताइए। क्वेश्चन नंबर बीस का, तो इसका मतलब हो जाएगा लकीर का फकीर होना। पुरानी प्रथा पर चलना मतलब लकीर का फकीर होना। इसका आप किस मुहावरे का सही अर्थ है? पुरानी प्रथा पर चलना, तो लकीर का फकीर होना के लिए ही आपको ये इस मतलब एक प्रकार के लकीर का फकीर होना आपका मुहावरा है जिसका सही अर्थ होता है पुरानी प्रथा पर चलना, ठीक। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर इक्कीस देखिए, स्वार्थी होना किस मुहावरे का अर्थ है? जब यहाँ पर किस दे दिया मतलब कि मुहावरे का कौन सा इसमें से अर्थ होगा स्वार्थी होना, ठीक। तो इसके आंसर क्या हो जाएगा? अपनी खिचड़ी अलग पकाना, इसका मतलब क्या हो जाएगा? स्वार्थी होना हो जाएगा, ठीक। वैसे ही क्वेश्चन नंबर बाईस दिया हुआ है, बुद्धि भ्रमित होना किस मुहावरे का अर्थ है? तो इसमें से आपको मुहावरा बताना है जिसका मतलब बुद्धि भ्रमित होना होगा, ठीक। तो इसका आंसर हो जाएगा अकल पर पत्थर पड़ना, अकल पर पत्थर पड़ना मुहावरा है जिसका मतलब होता है बुद्धि भ्रमित होना। क्वेश्चन नंबर तेईस है, एकमात्र सहारा किस मुहावरे का सही अर्थ है? एकमात्र सहारा किस मुहावरे का सही अर्थ है? तो अंधे की लाठी होना, ये आपको याद रखिएगा, इसका अर्थ है। तेईस के आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौबीस देखिए, धोखा देना किस मुहावरे का सही अर्थ है? धोखा देना किस मुहावरे का सही अर्थ है? तो चूना लगाना, चूना लगाना ये आपको मुहावरा है जिसका मतलब होता है धोखा देना, ठीक। क्वेश्चन नंबर पच्चीस देखिए, खूब लाभ होना किस मुहावरे का सही अर्थ है? खूब लाभ होना किस मुहावरे का सही अर्थ है? तो पौ बारह होना, पौ बारह होना खूब लाभ होना होता है, ठीक। तो ये इसके आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। पच्चीस के आंसर क्या हो जाएगा? सी। क्वेश्चन नंबर छब्बीस देखिए, ठिकरा फोड़ना मुहावरे का सही अर्थ है। ठिकरा फोड़ना मुहावरे का सही अर्थ क्या हो जाएगा? दोष लगाना हो जाएगा, ठीक। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस की समूल नष्ट करना किस मुहावरे का अर्थ है जिसका मतलब होता है समूल नष्ट करना, वो मुहावरा आपको बताना है। तो जड़ खोदना, जड़ खोदना ये हो जाएगा, ठीक। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस के मुट्ठी में करना, मुट्ठी में करना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? देखिए मैं ये आपको कराया था, मुट्ठी में करना होता है वश में करना, वश में करना, ठीक। क्वेश्चन नंबर उनतीस की बरस पड़ना मुहावरे का सही अर्थ क्या होता है? बरस पड़ना मुहावरे का सही अर्थ क्या होता है? क्वेश्चन नंबर उनतीस है, तो अत्यधिक क्रोधित होना, अत्यधिक क्रोधित होना, ठीक। क्वेश्चन नंबर तीस है कि कान काटना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? कान काटना मुहावरे का सही अर्थ क्या होता है? मतलब होता है मात देना।
ठीक, क्वेश्चन नंबर इकतीस है कि कलेजा मुंह को आना मुहावरे का सही अर्थ है। कलेजा मुंह को आना आपको बताना है मुहावरे का सही अर्थ, मतलब व्यथा से बेचैन होना। ठीक, क्वेश्चन नंबर बत्तीस देखिए, कांटा दूर होना, कांटा दूर होना आपको मुहावरे का आपको सही अर्थ बताना है। क्वेश्चन नंबर बत्तीस से इसका मतलब हो जाएगा बाधा दूर होना। ठीक, क्वेश्चन नंबर तैंतीस है कि घुटने टेक लेना, घुटने टेक लेना ये आपको बताना है, तो इसका मतलब होता है आत्मसमर्पण करना। जैसे दुश्मन घुटने टेक लेते हैं ना, तो इसका मतलब क्या होता है, आत्मसमर्पण करना। तैंतीस के आंसर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, घोड़े बेचकर सोना मुहावरे का सही अर्थ, घोड़े बेचकर सोना मुहावरे का सही अर्थ क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा निश्चित होना। ठीक, निश्चित होना। क्वेश्चन नंबर आपको पैंतीस देखिए, छाती पर सांप लोटना मुहावरे का सही अर्थ क्या है, मतलब बहुत ये बोला जाता है, छाती पर सांप आपको लोटना मुहावरे का सही अर्थ आपको बताना है क्या होगा, इसका मतलब होगा ईर्ष्या होना। क्वेश्चन नंबर छत्तीस, तीन तेरह करना मुहावरे का सही अर्थ क्या है, तीन तेरह करना मुहावरे का सही अर्थ होगा बिखेर कर रख देना, बिखेर कर रख देना, तीन तेरह करना मतलब कि कोई भी काम को बिखेर कर रख देना। ठीक, तो छत्तीस का आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सैंतीस देखिए, जानबूझकर मुसीबत में पड़ना किस मुहावरे का सही अर्थ है, जानबूझकर मुसीबत में पड़ना कौन सी इसमें से मुहावरा है जिसका मतलब हो जाएगा जानबूझकर मुसीबत में पड़ना। ठीक, तो सैंतीस के आंसर क्या हो जाएगा, आग में कूदना। ठीक, मिस की जानबूझकर मुसीबत में करना। क्वेश्चन नंबर आप देखिए अगला कि क्वेश्चन नंबर अड़तीस है कि जी नहीं भरना, जी नहीं भरना मुहावरे का सही अर्थ क्या है, जी नहीं भरना मुहावरे का सही अर्थ होता है आपको संतोष ना होना, सी। क्वेश्चन नंबर उनतालीस देखिए, ऊंट के मुंह में जीरा का सही अर्थ क्या है। अब यहाँ पर लोकेतिया भी स्टार्ट हो चुका है। ऊंट के मुंह में जीरा का मतलब क्या होता है, तो इसका मतलब होता है बहुत थोड़ा, बहुत थोड़ा। क्वेश्चन नंबर चालीस कि चोर के दाढ़ी में तिनका, यहाँ पर भी आप देख सकते हैं लोकेतिया स्टार्ट हो चुका है। चोर के दाढ़ी में तिनका आपको क्या मतलब होता है इसका, दोषी हमेशा चौकन्ना रहता है। ठीक, ये याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर या संशय में रहता है, ये भी आप याद रख हो सकता है। क्वेश्चन नंबर इकतालीस देखिए, एक पंथ दो काज, एक पंथ दो काज का मतलब होता है एक साथ दो लाभ होना, एक पंथ दो काज मतलब कि लाठी भी ना टूटे और सांप भी मर जाए, सुने होंगे ना। क्वेश्चन नंबर बयालीस कि दाल भात में मुसल चंद का सही अर्थ क्या है, दाल भात में मुसल चंद का सही अर्थ क्या है ये आपको बताना है। तो ये होता है बेकार दखल देना, दाल भात में मुसल चंद मतलब इसका मतलब होता है बेकार दखल देना। क्वेश्चन नंबर तिरालीस देखिए दिया है क्या आगे, यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर तिरालीस देखिए, तन पर नहीं लता पान खाए अलबता, ये तो बार बार आता है, तन पर नहीं लता पान खाए अलबता, इसका शर्त सही अर्थ क्या होता है, ये होता है आपको झूठ दिखावा करना, झूठा दिखावा करना, ये बी हो जाएगा इसके आंसर बी। क्वेश्चन नंबर चौवालीस देखिए, धोबी का कुत्ता ना घर के ना घाट का, धोबी का कुत्ता ना घर के ना घाट का, बार बार ये एग्जाम में पूछा जाता है। इसका मतलब कहीं का भी ठिकाना ना होना, ना घर का रह जाना ना घाट का रह जाना, कहीं का ठिकाना ना होना। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, अकेला चना भाड़ नहीं फोड़ता, अकेला चना भाड़ नहीं फोड़ता मतलब एक एक ग्यारह होना, जिसका आपको हो सकता है अर्थ इसकी अकेला कोई बड़ा काम करने संभव नहीं है, इसलिए एकता की जरूरत होता है, जिसका मतलब आप बोल सकते हैं कि एक एक ग्यारह से बहुत बड़ा काम किया जा सकता है। ठीक, इसका अपोजिट हो सकता है ये आपको मुहावरा।
तो यहाँ पर देख लीजिए, अकेला चना भाड़ नहीं फोड़ता मतलब होता है अकेले कोई काम बड़ा नहीं किया जा सकता है या करना संभव नहीं है। पैंतालीस का आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छियालीस है कि आधा तीतर आधा बटेर का अर्थ क्या होता है? ये आप गांव में सुने होंगे, आधा तीतर आधा बटेर मीन्स की बेमेल बेढंगा होना, बेमेल बेढंगा होना, ये हो जाएगा इसके आंसर। छियालीस छियालीस का आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है, एक अनार सौ बीमार, ये गाना भी है, एक अनार पर सौ बीमार, तो ये आपको बताना है कि सैंतालीस का आंसर क्या हो जाएगा। इसके आंसर हो जाएगा एक वस्तु के लिए अनेक चाहने वाले, एक वस्तु और अनेक चाहने वाले, ठीक, बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस कि खोदा पहाड़ और निकली चूहिया, खोदा पहाड़ और निकली चूहिया, इसका मतलब क्या होता है? तो श्रम तो अधिक की है लेकिन फल उसका बहुत ही छोटा मिला, मीन्स कि न्यून मिला, ठीक, तो अड़तालीस का आंसर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उनचास कि जिसकी लाठी उसकी भैंस का अर्थ, जिसकी लाठी उसकी भैंस का अर्थ क्या होता है? तो शक्तिशाली का बोल बोला होता है, शक्तिशाली का क्या होता है? बोल बोला होता है। और आज का लास्ट क्वेश्चन, नाच न जाने अंगनवा टेढ़ा, मतलब नाचने नहीं जान रहे और बोल रहे हैं कि अंगना टेढ़ा है, तो इसका मतलब क्या होता है कि अपनी अयोग्यता छिपाने के लिए दूसरे पर दोष लगाना, ठीक। तो पचास के आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। टोटल मैंने आपको पचास क्वेश्चन कराया एमसीक्यू रिलेटेड, और यहाँ से जो जो क्वेश्चन अभी तक आया हुआ है या जो आता है वही मैंने आपको क्वेश्चन।